कि नौव सबसे अच्छे तरीके, जिससे आप पता कर सकते हैं कि आप स्मार्ट है या नہ है और तीसरा तरीका तो सबसे बेने इन है इन सब में एक कॉमन थीम है यह हमें ऐसा विश्वास दिलाते हैं कि जिंदगी में कुछ ऐसा है कोई ऐसा तरीका है कोई ऐसा रास्ता है, कोई ऐसा प्रोसेस है जिसके बारे में हमें अभी तक पता नहीं है और जिस दिन पता चल जाएगा न हमारी पूरी जिन्दगी सौक आउट हो जाएगी हमारी पूरी जिन्दगी में हम सब कुछ हासिल कर लेंगे जो हम हमेशा से करना चाते थे लेकिन पता है क्या? ये सच नहीं है अपनी जिंदगी में कोई तरीका या नुसका काम नहीं आने वादा जिंदगी जीने के बहुत सारे तरीके हैं हम सब अपनी जिंदगी के रास्ते, तरीके और सफर खोद बनाते हैं तो फिर मैं ये किताब क्यों लेखा? इस पिशले साल में आपने मुझसे कई सवाल पूछे जिनका जवाब मैंने अपने सालों के एक्स्पीडिन्स से तेने की कोशिश करूँ जैसे की मैं अपना टाइम कैसे मैनेज़ करूँ मैं फेलियर के साथ कैसे डील करूँ मैं नए दोस्त कैसे बनाओ, मैं अपने करियर का डिसिजन कैसे, मैं खुद से प्यार कैसे करूँ मेरी इस बुक को मैंने एक conversation की रूप में लिखा है जहां पर मैंने पूरी बुक को एक question और answer के format में आप सब लोगों के साथ present किया है सवाल student पूछता है और जवाब teacher देता है 36 जिन्दगी के बड़े सवाल और उन 36 सवालों के 36 जवाब ये जवाब आप शायद सोचेंगे सही है लेकिन ये जवाब शायद सही नहीं भी है क्योंकि ये मेरे जवाब है जिन्नोंने मुझे मेरी जिन्दगी में मेरी मदद करी है और शायद आपकी जिन्दगी में ये काम ना आए लेकिन मेरी उमीद ये है कि मेरे जवाबों के थूप आप अपने जवाबों से मिल पाएंगे आप अपने जवाब खुद धून पाएंगे मेरी जिन्दगी में मेरे काफी टीचर्स रहे हैं उन में से काफी सारे टीचर्स मुझे जानते भी नहीं है लेकिन उनके जवाबों से मेरी जिन्दगी में मुझे बहुत सारे सवालों के जवाब में ले हैं सीखने का न यही मज़ा है वो कभी भी हो सकता है किसी भी जगा हो सकता है और किसी के लिए भी हो सकता है मेरी पहली किताब Do Epic Shit को मैंने आपको उपसाने के लिए लिखी थी ताकि आप उसके बारे में सोचे आप अपनी जिन्दगी को समझने की कोशिश करें और खुद से सवाल पूछें मेरी नई किताब Get Epic Shit Done में मेरी एक नई कोशिश है कि इन सवालों के जवाब के तो आप अपनी जिन्दगी के खुद के सवाल दूण पाएं इसलिए कभी भी जब आप डाउट में हैं तो इस बुक को सुनिए और उस सवाल पे जाईए जिस सवाल से आप जूच रहें और उस सवाल के जवाब शायद आपको अपना खुद का अंसर मिल जाए Get Epic Shit Done का फर्स्ट एपिसोड आपने सुना अंकुर वारिकू की आवाज में बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ मेरे यानि आरजे सायम के साथ मैं खुद को दूसरों से कंपेर करना कैसे बंद करूँ Student ये दुनिया ऐसी क्यों बन रखी है कि हमें तब ही अच्छा लगता है जब हम दूसरों से बहतर हूँ Teacher हम हमेशा इन कंपारिसंस के चक्कर में पढ़ जाते हैं क्योंकि इस जिन्दगी के बेसिक फैक्स को समझने की जगा हमने दो गलत अजम्शन्स बना रखे हैं और इसलिए हम उसी नज़रिये से दुनिया को देखते हैं Student वो दो अजम्शन क्या है Teacher पहला गलत अजम्शन ये है कि ये दुनिया एक जीरो सम गेम है Student जीरो सम गेम से आपका क्या मतलब Teacher इसका मतलब ये है कि एक इंसान जीतेगा तो दूसरा हारेगा अगर मेरा स्कोर प्लस वन है तो तुम्हारा स्कोर माइनस वन होना चाहिए ताकि इन दोनों का सम जीरो हो Student तो क्या ये सच नहीं है Teacher ये सच से काफी दूर है सच ही है कि हम जितनी बार चाहें उतनी बार जीत सकते हैं बिना किसी और के हारने का इंतिजार किये दुनिया में बहुत सारी opportunities है तो मगर historically देखो तो भी तुम्हें इस चीज के बारे में अच्छे से समझा जाएगा तुम इंडिया के ही बारे में देखो हमारे parents की generation की life काफी मुश्किल थी और उनके parents की life और भी जादा मुश्किल आज के समय में हमारे पास बहुत सारी opportunities हैं जो उनके बास नहीं थी Student आपने बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया क्या इसका मतलब यह है कि मैं पीज़ा की बड़ी slice के लिए लड़ने की जगा पीज़ा की जितनी भी slice खाना चाहूं उतनी खा सकता हूँ Teacher Metaphorically हाँ Student यह तो काफी इंट्रेस्टिक था दूसरा गलत assumption क्या था जो आप मुझे बता रहे थे Teacher यह एक fact है कि हम सब की जिन्दकी अलग है और हम सब को अलग-अलग opportunity मिलती है इसका मतलब यह है कि हम सब की मनजिल अलग होगी क्योंकि हम सब अलग रास्तों से शुरू होते है तुम इसके बारे में इस तरीखे से सोचो के अर्त पर ऐसा कोई भी नहीं है जो बिलकुल तुम्हारी तरह हो तुम्हारी capability, तुम्हारी choices, तुम कहां पैदा हुए हो तुम्हारी family, तुमहें किस तरीखे से पाला गया तुम्हारी एक्तस्मत, तुम्हारा behavior ये सब अपने आप में बिलकुल युनीक है और तुम्हारे जैसा कोई और इस दुनिया में हो ही नहीं सकता इसलिए जब सब एक दूसरे से अलग हैं और सब अलग-अलग रास्तों से अपनी शुरुवात करते हैं तो फिर सब की मंजिल भी अलग होगी इससे तो मुझे ठेले स्विफ्ट का गाना याड़ आ गया जिसमें एक लाइन थी यूर दी ओनली वन अफ यू बेवी दास्ट फ़न अफ यू टीचर स्माइल करते हुए हां कहता है लेकिन अगर मैं सच बता हूँ तो इसे असलियत में प्रैक्टिस करना बहुत ही मुश्किल है जब मैं किसी और को उनकी जिन्दगी में अच्छा करते हुए देखता हूँ तब मुझे यह लगता है कि वो अपनी जिन्दगी में जीत रहे हैं और मैं हार रहा हूँ कोई बात नहीं ऐसा सब के साथ होता है जब भी मैं किसी और को जीतता हुआ देखता हूँ मैं खुद से यह सवाल करता हूँ अगर वो मुझे से जादा पैसे कमा रहे हैं तो क्या यह हमेशा के लिए ऐसा ही रहने वाला है अगर उनके पास जॉब है मेरे पास नहीं है तो इसका मतलब यह है कि मुझे कभी जॉब नहीं मिलने वाली अगर वो अभी एक प्यारी रिलेशन्शिप में है तो इसका मतलब ये है कि मैं पूरी जिन्दगी अकेला रहने वाला हूं। इन सब सवालों का जवाब ना है। Student, आपने बहुत अच्छे से समझाया है। लेकिन अभी भी मुझे ऐसा ही फील होता है कि मैं जीत नहीं रहा हूं। Teacher, इंसान की जो emotions होते हैं वो permanent नहीं होते हैं। हम जैसा आज फील कर रहे हैं वैसा कल फील नहीं करेंगे। लेकिन हम आज जो फील कर रहे हैं उसकी वज़े से हम या तो depressed हो सकते हैं या फिर हम action ले सकते हैं। तुम देखते हो कि तुम्हारे दोस्त के पास एक अच्छी जॉब है और तुम्हारे पास नहीं है। तो फिर उस emotion को इस तरह से use करो कि तुम्हें एक अच्छी जॉब ढूनने के लिए और ज़्यादा महनत करने लगो। सुनने में आसान लगता है। फिर भी हम ऐसा क्यों नहीं कर पाते हैं। क्योंकि हमने इन चीज़ों को अच्छे से नहीं समझा। तुम खुझ से इस अवाल करो। मैं बुरा क्यों फील करता हूँ। क्योंकि वो अच्छा कर रहे हैं और मैंने। मुझे ऐसा क्यों फील हो रहा है। क्योंकि उनके पास जॉब है और मेरे पास नहीं है। तो फिर ये बुरी चीज कैसे हुई। क्योंकि अगर मेरे पास जॉब नहीं है, तो मैं पैसा नहीं कमारा, जिससे मैं एक अच्छी जिन्दगी गुजार सकता हूँ, अगर अभी मेरे पास जॉब नहीं है, तो कैस का मतलब यह है कि मुझे कभी भी जॉब नहीं मिलेगी, नहीं, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, मैं बि एक बार जब मुझे मेरे success की definition समझ आ जाएगी, तो क्या मुझे ऐसा लगेगा कि मैंने पूरी मेहनत की वहां तक पहुँचने के लिए? नहीं, बिलकुल भी नहीं. मैं और ज़्यादा मेहनत कर सकता हूँ, और ज़्यादा बहतर बन सकता हूँ. तो फिर मुझे क्या रोक रहा है? मैं खुद? जब तुम खुद से ये सवाल करोगे, तब तुम्हें समझ में आएगा कि तुम्हें तुम्हारा success क्या है, वो clearly नहीं बता है. ये emotions और ये सवाल तुम्हें खुद को समझने में मड़द करेंगे, जिससे तुम अपने success की एक definition बना पाओगे. क्या इसका मतलब ये है कि तुम खुद को दूसरों से compare करना बंद कर दोगे? नहीं. इसका मतलब ये है कि जब तुम खुद को दूसरों से compare करोगे, तब तुम्हें पता होगा कि अब तुम्हें क्या करना है. अपने समय का सबसे गंदा use हम खुद को दूसरों से compare करके करते हैं. student, दूसरों के साथ imaginary बाते करके खुद को बुरा फील करवाने से अच्छा है कि हम खुद से real बाते करें, फिर खुद को समझें और मेहनत करें. teacher smile करते हुए कहता है, आखिर तुम्हें समझ आ गया. नौ सबसे अच्छे तरीके जिससे आप पता कर सकते हैं कि आप smart हैं या नहीं, और तीसरा तरीका तो सबसे best है. इन सब में एक common theme है, यह हमें ऐसा प्रुद करते हुए कि मैं अपनी communication skills कैसे अच्छी करूँ? student, मुझे अपनी idea और विचार दूसरों को बताने में दिक्कत होती है, मैं nervous हो जाता हूँ, मैं अपने communication skills कैसे अच्छी करूँ? teacher, पहले तुम्हें यह समझना होगा कि हमारी किसी से verbally communicate करने की capacity, directly हमारे thoughts को clearly structure करने की capacity से connected होती हैं, और उसे हम लिखकर सही कर अच्छा कर सकते हैं? student, writing, please, मैं एक writer नहीं हूँ, नहीं मुझे एक writer बढ़ने में कोई interest है, मुझे लिखना बिलकुल भी नहीं पसंद, teacher, पेरी बात सुनो, writing इंसानों का सबसे बड़ा slowest expression है, हम बहुत जल्दबाजी में सोचते हैं और हम कई बार बहुत जल्दबाजी में बोल भी देते हैं, writing कभी भी उस speed को match नहीं कर सकती, इस वज़े से writing इतनी ज़्यादा effective होती है, जब हम लिख रहे होते हैं, तब हम हमारे brain को track करते हैं, कि वो हमारे सारे thoughts में से सबसे important thoughts को चुने, इस process से हम हमारे thoughts को control कर पाते हैं, और उन्हें अच्छे से structure कर पाते हैं, इसलिए जब हम लि अब मुझे समझाया, क्या कुछ minimum amount है जितना मुझे लिखना चाहिए, जब भी मैं लिखूं, और मुझे किस बारे में लिखना चाहिए, teacher, तुम रोज लिखो, starting में तुम सिर्फ एक page लिखो, तुम्हें शुरुवात में ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, तुम मुझे ये समझ में आता है कि जब तुम conclusion निकालोगे, तब तुम्हें clearly सारी चीज़ें समझाएंगे, रोज लिखना सिर्फ writers के लिए ही नहीं होता, ये उन लोगों के लिए भी है जो खुद को एक अच्छा communicator बनाना चाहते हैं, जो अपने thoughts को अच्छे से express करना चाहते ह ऐसा क्या, teacher, जब तुम लिखना शुरू करोगे, तब तुम्हारे thoughts इधर उधर से बहुत सारे आ रहे होंगे, और अगर तुम वैसे ही लिखना खत्म करतोगे, तो उसका कोई मतलब नहीं बनेगा, ending का sentence तुम्हें conclusion बनाने के लिए train करेगा, तुम इस same process को verbal communication के तोर पर imagine क तुम बोलते वक्त एक conclusion निकाल लोगे, आखिर में तुम यही तो चाते हो ना, student, बिल्कुल, लेकिन सिर्फ लिखने से मैं एक अच्छा communicator नहीं बन सकता ना, teacher, यह एक जरूरी step है, लेकिन सिर्फ एक लौता step नहीं है, लिखने के बाद अगला step होगा, बोलना, लिखते स समय तुम्हारे thoughts से clear structure में बनना शुरू हो जाएंगे, लेकिन अभी उन thoughts में तुम्हारी आवाज और तुम्हारे emotions बचे हुए हैं, इसलिए मैं students को advice देता हूँ, कि वो बोलते हुए अपनी एक मिनिट की वीडियो 90 दिनों तक बनाए, इन वीडियो उसको बार-बार देख है, वैसे तो ये एक मुश्किल काम लगता है, पर दिन में सिर्फ एक मिनिट की वीडियो बनाना तो अच्छा है, क्या सही में इससे कुछ help हो पाएगी? टीचर, तुम अगर कोई भी चीज consistently खरोगे, तो तुम्हें जरूर result दिखाई देगा, मेरा एक student था, उसने मेरी एक advice को इतना अच्छे से follow किया, कि उसने 365 दिन के लिए रोज एक वीडियो बना, तुम अगर उसकी 365 में दिन पर बनाए गए वीडियो को देखोगे, और प प्राक्टिस करने की beauty है, student, मैं भी उसके जैसा बनना चाहता हूँ, लेकिन सिर्फ कुछी दिनों में, teacher, तुम भी जरूर बहतर बन जाओगे, लेकिन एक दिन में नहीं, मैं चाहता हूँ कि जब तुम प्राक्टिस करो, तब तुम उन speakers को observe करो, जो तुम्हें अच्छे ल कर रहे हैं, और उन्हें समझने की कोशिश करो, जब तुम ये कर लोगे, उसके बाद तुम खुछ से सवाल करो, कि मैं ये emotions खुद के conversation skills में कैसे ला सकता हूँ, student, तो फिर ये तो copy करना हुआ न, अच्छा, ये idea तो मुझे पसंद आया, मैंने बहुत सारे communicators को देख करें स क्या ये सारी चीज़े भी matter करती है, teacher? हाँ, बिल्कुल, जब लोग अपने हाथ फोल्ड करके बैठते हैं, तब उससे इस समझ में आता है कि वो सुनने के लिए राजी नहीं है, और सिर्फ अपनी ही बात बताना चाहते हैं, पैरों को बार-बार हिलाने से ये पता चलता है कि वो इंस्टान nervous है, हम जो भी करते हैं, वो सब चीज़ें हमारे बारे में बताती हैं, क्या तुम्हें पता है कि हमारी body language, हमारी non-verbal communication की 55 प्रतिशत है, और हम किस तरीके से बोल रहे हैं, वो 38 प्रतिशत और हमारे words सिर्फ 7%? student अच्छा, इसलिए जब कोई सेम चीज़ अलग लोग बोलते हैं, तब हमारे उपर उसका प्रभाव अलग पड़ता है teacher आँ, बिल्कुल और आज के जबाने में तो ये बहुत ही ज़ादा important है, क्योंकि हमारा ज़ादातर communication, electronic media के जरीए होता है, जहां पर हम एक दूसरे की body language को नहीं देख पाते हैं, इस वज़े से हम किन words का use लेते हैं, और उन्हें किस तरीके से अपनी बात में रखते हैं, वो बहुत ज़ाद important है, इस चीज में बहतर बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, और वो रास्ता है पढ़ना, तुम जितनी ज़्यादा reading करोगे, उत्रा ही तुम्हारा mind smart बनता जाएगा, और वो sentences और words को बहुत ही अच्छे तरीके से use करना सीख लेगा, student, तो फिर writing और reading दोनों एक effective communication के लिए important है, ये सुनकर तो लगता है, मुझे बहुत मेहनित करनी पड़ेगी, teacher, अभी तक तो तुमने सबसे मुश्किल पार्ट सुना ही नहीं, student, सॉरी मैं आपकी बात बीच में काट रहा हूँ, मैं ये पूछ रहा था कि मैं body language की skills कहां से सीखूं, teacher, communication का सबसे हाट पार्ट listening होता है, student, सॉरी मैं समझा नहीं, teacher, communication का सबसे मुश्किल पार्ट होता है सुनना, जो चीज तुम इस वक्त नहीं कर रहे हो, क्योंकि ये आसान नहीं, हम हमेशा वापस जवाब देने के लिए बात को सुनते हैं, ना कि उसको अच्छे से समझने के लिए, और इस वज़े से हम एक impatient communicator बनते हैं, क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है कि तुम किसी से बात कर रहे हो, और तुमने कोई बहुत ही important बात कही हो, लेकिन तुम्हें बदले में जवाब कुछ और ही बात से मिलाओ, और फिर तुम सोच रहे हो कि क्या अगला मेरी बात सुन भी रहा था या नहीं? स्टूरेंट, हाँ ऐसा तो बहुत बार हुआ है, तुम्हें अब समझ में आया कि ये कितना important है, स्टूरेंट, हाँ मुझे अब समझ में आया कि एक अच्छा communicator बनने के लिए हमें सिर्फ fluent English और confidence नहीं चाहिए, बलकि हमें सामने वाले के emotions को समझना होगा, जिससे हम communicate कर रहे हूँ, तुम बिलकुल सही बोल रहे हो, लेकिन ध्यान में रखना कि तुम knowledge और practice की power को नजर अंदाज ना कर दो, ये सारी चीज़ें एक verbal और written communication के लिए important है, ये सारी चीज़ें practice करने की बाद भी लोग एक अच्छे communicator नहीं बन पाते, क्योंकि वो सामने वाले की बात को अच्छे से समझते ही नहीं? Student, तैंक यू टीचर, अब मुझे सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई है, और मैं आपकी बात बीच में काटने के लिए आपसे sorry कहना चाहता हूँ, क्योंकि मैं उस वक्त आपकी बात सुनी नहीं रहा था, आपसे मैं इन चीज़ों का ध्यान रखोंगा. मैं एक growth mindset कैसे बनाओ? Student, आज कर लिए growth mindset versus fixed mindset के बारे में काफी बात चल रही है, क्या हम सब एक fixed mindset के साथ पैदा नहीं हुए? कि हम कौन हैं और हमारी capabilities क्या है? क्या ये possible हैं कि हम जिस mindset के साथ पैदा हुए हैं, उससे भी आगे बढ़ सके? Teacher, मुझे भी बहुत लंबे समय तक इस बात पर विश्वास था, मुझे भी हमेशा यहीं लगता था, कि लोग कुछ capabilities के साथ पैदा होते हैं, लेकिन हम मैं बिल्कुल अलग इंसान, हमारी capabilities fix नहीं हैं, और इस सच को मानना growth mindset का एक पाट है. Student, fix mindset के वज़े से लोग वो सब हासिल नहीं खर पाते हैं, जो वो हासिल करने के capable होते हैं. Teacher, हाँ, बिल्कुल, इसलिए हमें समझना पड़ेगा कि growth mindset होता क्या है, और उसे कैसे build किया जाता है. हमें इस चीज़ पर विश्वास करना पड़ेगा, कि हमारी capabilities fix नहीं हैं. Student, क्या ये possible है? क्या ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा? Teacher, Growth mindset बनाने के लिए तीन तरीके. पहला तरीका ये, कि तुम दूसरी लोगों के साथ समय बिताओ, जो बिल्कुल भी तुम्हारी तरह नहीं हो. जब तुम ऐसे लोगों के साथ समय बिताओगे, जो बिल्कुल भी तुम्हारी तरह नहीं है, Teacher, तुम्हें लगता है कि तुम सही हो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरा इंसान गलत है दूसरे लोगों के साथ समय बिताने का मतलब ये नहीं कि तुम खुद को साइड में रख दो इसका मतलब सिर्फ ये है कि तुम दूसरों के नजरिये से भी इस दुनिया को देखो एक्जेंपल के लिए मान लो कि अगर तुम एंजिनियर हो तो फिर तुम्हारा पूरा थौट प्रोसेस, तुम्हारी पढ़ाई और ट्रेनिंग से प्रभावित होगा तुम हर चीज़ को जीरो और वन, ब्लाक और वाइट, बिच्स और बाइट्स, क्या चीज़ काम करती है क्या नहीं इस नजरिये से देखोगी लेकिन जब तुम एक ऐसे इंसान के साथ टाइम बिताओगे जो सोशल साइंस या आर्ट्स की पढ़ाई कर रहा हो तो उसकी सोच तुम्हारी सोच से बहुत अलग होगी उसका इस दुनिया को देखने का नजरिया और चीज़ों को समझने का तरीका तुम्हारी सोच से बिलकुल अलग होगा वो जिस तरीके से दुनिया को देखते हैं वो बहुत अलग होगा और क्या मुझे उनके नजरिये से दुनिया देखने को मिलेगी? टीचर क्योंकि सच के बहुत सारे रूप होते हैं सारे लोग अलग-अलग तरीके से चीज़ों को समझते हैं तब तुम खुद से सवाल करोगे कि उनको ऐसी क्या चीज़ पता है जो मुझे नहीं पता तब तुम तुम्हारे लिए पॉसिबिलिटीज की एक नई दुनिया खोल दोगे स्टूडन्ट ये काफी काम की चीज़ आपने मुझे बताई ग्रोथ माइंडसेट बनाने का दूसरा तरीका क्या है टीचर दूसरा तरीका ये समझने का है कि रिस्क हमारी जिंदगी में क्या रोल प्ले करता है स्टूडन्ट लेकिन क्या रिस्क का मतलब हारना नहीं है? और हमें शायद रिस्क को अवाइड करना चाहिए है यह एक fixed mindset की निशानी है रिस्क को अवाइड करने से हमको stability मिल दिये लेकिन एक growth mindset वाला इंसान जिससे पता है कि रिस्क से भागा नहीं जा सकता उसके लिए रिस्क कोई खटरा नहीं है लेकिन एक opportunity है जब भी मैं रिस्क की बारे में सोचता हूँ तो मेरे दिमाग में stock market के investors आते हैं जो अपना पैसा खो देते हैं teacher मैं तुम्हारी बात समझ पा रहा हूँ मैं तुम्हें एक बात समझाता हूँ चाहे तो उससे तुम्हें मदद मिले stock market, investors market को अच्छे से समझते हैं और वो कैसे काम करता है इस चीज को समझते हैं उन्हें पता है कि कुछ समय के लिए जैसे 6-12 महिने या 1-2 साल के लिए market उपर नीचे होगा और कभी नुकसान तो कभी फायदा देगा लेकिन उन्हें एक चीज अच्छे से पता होती है कि 5-10 साल के लंबे समय में market जरूर उपर आएगा और उन्हें फायदा होगा ये सेम चीज हमारी जिंदगी में काफी सारी चीजों पर अपलाए होती है एक्जेंपल के लिए अपना करियर चेंज करते वक्त एक नई relationship में आते वक्त या अपने पैसे invest करते वक्त तुम्हें इस चीज को समझना होगा कि तुम risk को avoid नहीं कर सकते तुम सिर्फ उसे समझ सकते हो student अच्छा तो growth mindset वाले लोग अपने comfort zone से बाहर निकलते हैं और risk को समझते हैं teacher बिलकुल और risk को समझने के बाद उनकी growth शुरू होती है इस बाद से मैं अपने third और final point पर आता हूँ जिससे हम एक अच्छा growth mindset बना सकते हैं हक्दार वाले behavior से बाहर जाना student लेकिन मैंने बहुत महनत की है यहां तक पहुचने के लिए तो फिर मैं उस चीज का हकतार क्यों नहीं हूँ teacher ये एक mistake है जो हमें से ज़्यादा तर लोग करते हैं और ये चीज़ जो हमें एक fixed mindset में बाद लेती है क्योंकि हम ये मानते हैं हमें जिन्दगी में जो भी मिलाए वो हम deserve करते हैं और हमने उस चीज़ को पाने के लिए बहुत महनत की है लेकिन सच तो ये है कि ये हमारी अच्छी किस्मत है सिर्फ अच्छी किस्मत ही थी कि हम एक ऐसे घर में पैदा हुए जहां पर हमको रहने का अच्छा घर मिला अच्छा खाना मिला अच्छी पढ़ाई मिली और अच्छी परवरिश हुई काफी सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें ये सारी चीज़ें भी नहीं मिल पाते बहुत सारे लोग हमसे कहीं गुना जादा मैनत करते हैं लेकिन उनके पास वो नहीं होता जो हमारे पास पहले से होता है काफी सारे लोग हमसे ज़्यादा स्मार्ट भी होंगे फिर भी हम खुद को ये विश्वास दिला देते हैं कि हम जहां पर हैं ये हम डिजर्व करते हैं और इस वज़े से हम हकदार फील करते हैं। इस तरीके के लोगों की कभी ग्रोथ नहीं होती। वो सिर्फ फल का इंतिजार करते हैं। क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें जो भी चाहिए, वो मिल जाएगा। क्योंकि वो उसके हकदार है। तो फिर क्या मैं अपने हाड़ वर्ग को नजर अंदास कर दूँ। तुम इस चीज को समझो कि तुम जिन्दगी में जहां पर हो, वहां पर तुम अपनी किस्मत और अपनी मेहनत की वजह से हो। एक ग्रोथ माइंसेट वाला इंसान हमेशा ग्रोथ की बारे में सोचता है और वो अपनी जिन्दगी के लिए शुक्र गुजार होता है। इसलिए जब वो कोई चीज हासिल करते हैं तब उस चीज को लेकर हकदार फील नहीं करते हैं बलकि उस चीज के लिए grateful फील करते हैं। grateful फील करने से हमारी ग्रोथ और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। हम एक fixed mindset से बाहर निकल कर आगे बढ़ने लगते हैं। अच्छा तो मैं दूसरे लोगों के साथ वक्त बिता लूँगा तब मेरा नजरिया और ज्यादा बड़ा होगा और मुझे चीजें और अच्छे से समझ में आने लगेंगे अगर मैं रिस्क के बारे में कहूं तो मुझे रिस्क को अवॉइट करने की जरूरत नहीं है बलकि मुझे रिस्क को अच्छे से समझने की जरूरत है और अगर मैं हमेशा हक्तार वाली फील में नहीं रहूंगा और हर चीज के लिए शुक्र गुजार रहूंगा तो मुझे और भी ज्यादा ग्रोध मिलेगी इसका मतलब ये कि मैं बस अपनी सोच में ही गयत था कि मेरी capabilities सिर्फ यहीं है बलकि सच तो ये है कि जो मैं चाहूं वो हासिल कर सकता हूँ मैं मेरी जिंदगी के मुश्किल decisions कैसे लो student मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि कुछ लोग इतने बड़े decisions कैसे ले लेते हैं मैं सिर्फ बड़े decisions लेने से ही confused नहीं होता बलकि छोटे decisions जैसे online टीचर्ट order करने में भी confused हो जाता हूँ teacher अगर तुम गलत टीचर्ट भी order कर लेते हो तो जादा से जादा क्या होगा student मैं उसे return करके दूसरा order कर लूँगा teacher क्या हम अपनी जिंदगी के बड़े decisions के साथ भी ऐसा कर सकते हैं student क्या वो रिस्की नहीं होगा teacher आज़ा चलो मुझे एक बात बताओ क्या तुमने कभी वो टीचर्ट order किया है जो टीचर्ट तुम्हारे हिसाब से अच्छा था और तुम उसे पूरी जिंदगी पहन सकते थे लेकिन जब वो तुम्हारे पास आया तब वो तुम्हें अच्छा नहीं लगा क्या तुम्हारे साथ ऐसा कभी हुआ है student हाँ ऐसा तो काफी बार हुआ है teacher पिर तुमने क्या किया student मैंने उसे return कर दिया teacher इसने तुम्हें decision making के बारे में क्या समझ आता student मुझे शायद ये समझ में आ रहा है कि अगर हमने कोई decision लिया जो सही काम नहीं किया तो वापिस से हम पहले वाली जगह पर आ सकते हैं teacher यही सबसे अच्छी चीज़ है decision making के ज्यादतर decisions को हम वापिस ले सकते हैं इसका मतलब यह है कि अगर कोई decision सही काम नहीं करता तो हम वापिस वहां से शिरू कर सकते हैं पर हम पहले थे लेकिन यहां पर दिख्कत यह है कि ज्यादातर लोग यह सोचते हैं कि डिसिजन्स रिवर्सटिबल नहीं होते इसलिए वो एक परफेक्ट डिसिजन लेने में बहुत सारा टाइम बनबात कर देते स्टूदेंट क्या हमें ऐसा नहीं करना चाहिए एक परफेक्ट विजन लेना तो अच्छी बात है तुम्हें कभी भी यह पता नहीं चलेगा कि कोई डिसिजन सही है या घलत है जब तक तुम वो डिसिजन ले नहीं लोगे स्टूदेंट लेकिन आगर मैंने कोई घलत डिसिजन ले लिया तो उस वज़े से मेरा काफी टाइम वेस्ट हो जाएगा तुम एक सही डिसिजन ढूणने के चकर में काफी टाइम बरबाद कर ही रहे हो स्टूदेंट तो फिर मुझे क्या करना चाहिए तुम एक मुश्किल डिसिजन लो तब तुम्हें उसे अच्छे से समझना चाहिए कि तुम्हारे पास क्या क्या ओप्शन है मानलो तुम्हें कॉलिज A और कॉलिज B में से डिसाइड करना है कि तुम्हें कॉन सी कॉलिज में जाना है पहले हमें एक लिस्प बनाएंगे जो चीजें तुम्हारे लिए इंपॉर्टन है उन सारी चीज़ों को percentage में हम लिखेंगे कि कौन सी चीज तुम्हारे लिए कितनी important है। जैसे कि college reputation तुम्हारे लिए 40% important है। जो course तुम पढ़ रहे हो वो तुम्हारे लिए 20% important है। तुम्हारे लिए placement की opportunity 10% important है। तुम्हारे लिए college के बच्चे 15% important है। और तुम्हारे लिए उस college में पढ़ने का तरीका 15% important है। कब इन सबका total 100% हुआ। हमने इन सब चीज़ों को अलग-अलग percentage में इसलिए बाट दिया है क्योंकि सारी चीज़े तुम्हारे लिए बराबर important नहीं हो सकते। एक बार जब तुमने ये कर लिया फिर उसके बाद तुम college A और college B को एक दो तीन points दोगे। तीन points सबसे best और एक points सबसे कम। सारी calculation करने के बाद अगर college B को ज़ादा point मिलते हैं तो फिर हम college B को select करेंगे और इस तरीके से तुम सही decision ले पाऊगे। student क्या मेरी family वाले जो decide करेंगे मैं वो same college नहीं जा सकता। teacher वो करना मेरे हिसाब से ठीक नहीं होगा। family वालों की सोच अलग है। उनके लिए college में क्या चीज़े important हैं वो सारी चीज़े तुम्हारे हिसाब से अलग होंगी। उनकी जिंदगी तुम्हारी जिंदगी से या लग रही। इसलिए उनका decision तुम्हारे लिए शायद सही ना हो। उनके लिए जो चीज़े important हैं वो शायद तुम्हारे लिए ना हो। इसलिए तुम्हें खुड decide करना चाहिए कि तुम्हें क्या सही लग रहा है। स्टुडेंट लेकिन अगर मेरा decision घ्लत रहा। तुझ जैसे कि आपने कहा कि decision लेने के बाद ही पता चलता है कि वो घलत है ऐसा ही। और मुझे decision लेने के बाद पता चला कि मैंने घलत college चुन लिया है और वहां को पढ़ाई शुरू कर दिया। फिर मैं क्या घरूँगा। college में admission लेने का decision तो reversible नहीं है। teacher अब मैं तुम्हे decision making का एक बहुत ही important part समझाता हूँ। एक बार जब तुमने समझ लिया कि तुम्हें क्या decision लेना है। उसके बाद तुम ये imagine करो कि ये decision लेने के बाद बुरे से बुरा क्या हो सकता है। बुरे से बुरा क्या होगा। तुम इसी वक्त imagine करो कि जैसे तुम उस situation में हो। तुम्हें अच्छे से imagine करना होगा। कि बुरे से बुरा तुम्हारे साथ decision लेनी के बात क्या हो सकता है और फिर खुद से पूछो क्या तुम उस situation को समान लोगे इस सवाल का जवाब decide करने से पहले तुम्हें और भी काफी सारे सवाल खुद से करने होगे क्या तुम financially stable रहोगे कि कोई decision सही है या घलत ये exercise करने से तुमने अपने दिमाग को बुरी से बुरी situation के लिए तयार कर लिया उस decision को लेने में जिसे लेने में तुम्हें डर रोक रहा था डर अब खत्म हो चुका है और अब तुम शांती से decision ले सकते हो student मगर वो बुरी situation में मैं comfortable ना हूँ तो मुझे क्या करना चाहिए teacher उस situation में तुम decision लेने के लिए ready नहीं हो उस पक्तुमारे पास दो option हो या तो तुम वो decision लो ही ना जो शायद possible नहीं हो पाएगा या फिर तुम खुद को उस बुरी situation के लिए अच्छे से prepare कर लो और एक plan बना लो कि अगर चीज़ें सही नहीं जाती हैं तो तुम उन्हें कैसे face करोगे student एक सही दिशा ढूणने के चक्कर में मैं अपना वक्त खराब नहीं करना चाहता मेरे साब से मुझे जो सही लगे बोर decision ले लेना चाहिए और बाद में का चीज़ें सही नहीं होती तो मैं उन्हें face कर लूँगा मैं अपना time manage कैसे करूँ student मैंने time management के उपर बहुत सारी किताबे पढ़ी हैं मैंने काफी सारे time management के course भी लिये मैंने दुनिया की सबसे अची website पर भी time management के बारे में पढ़ा है लेकिन मैं हमेशा अपना दिन खराब कर देता हूँ और अपना time बर्बाद कर देता हूँ इस वज़े से मुझे बहुत demotivated feel होता है और ये cycle चलती ही रहती है teacher तुम्हें क्या लगता है कि ऐसा क्यों होता है student क्योंकि मुझे time manage कैसे करना है ये अच्छे से नहीं पता मुझे पता है कि मुझे क्या करना चाहिए लेकिन फिर भी मैं नहीं कर पाता teacher अगर तुम्हें लगता है कि books, courses और videos से तुमारी कोई help नहीं हो रही है तो अभी तुम उन्हें क्यों देख रहे हो क्या तुम्हें लगता है कि वो courses और motivational videos तुम्हें कुछ ऐसा सिखा रहे हैं जो तुम्हें already पता नहीं पता नहीं student मैं इस उमीद में होता हूं कि मुझे कुछ नया सीखने को मिलेगा teacher time management में कुछ भी नया सीखने को नहीं है तुम कोई भी बुक पढ़ो, course देखो या विडियो देखो सब में तुम्हें सेम ही चीज मिलेगी जब हम बहुत energetic होते हैं और बहुत productive होते हैं जब हमें पता होता है कि किस वक्त का क्या करना है तब हमारे पास बहुत सारा time होता है time management का पहला step time और हमारी relationship को समझना है student time के साथ हमारे relationship मुझे कोई समझ नहीं आया teacher अगर तुम कभी समझ नहीं पाए कि time कैसे काम करता है और तुम्हारा time के साथ क्या रिष्टा है तो तुम कभी उसे manage नहीं कर पाओगे तुम time को तभी manage कर सकते हो जब तुम तुम्हारे और time के रिष्टे को अच्छे से समझो मुझे बताओ क्यादों में पता है कि तुमने पिछले हफ़ते क्या किया तुमने तुम्हारा time कहां बिताया student मैंने हर दिन to-do list बनाई लेकिन मैं कभी वो सारे काम खत्मी नहीं कर पाया मैं अगर time को track करने की कोशिश करूं भी तो भी मैं नहीं कर पाता इसलिए मेरा जवाब है मुझे नहीं पता मैंने पिछले हफ़ते का समय क्या करने में बिताया teacher जब तुम इस सवाल के बारे में सोचते हो तो तुम उस समय पर focus करते हो जिस समय तुम काम कर रहे होते है और वो तुम्हारे दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 30% से 50% समय होता है student मुझे पता है लेकि मुझे ऐसा लगता है कि मेरा पूरा समय उसी में चला जाता है teacher तुमने अपना समय अपने काम के अलावा दूसरी चीजें करने में और time pass करने में बिताया होता वाला कि जब भी हम time के बारे में सोचते हैं तब हम सिर्फ उसी वक्त के बारे में सोचते हैं जिस वक्त हम काम कर रहे होते हैं हम बागी सारी चीज़ों को भूल जाते हैं student तो फिर हमें क्या करना चाहिए teacher इसी लिए तुम्हें time को track करना चाहिए ताकि तुम तुम्हारी और time की relationship को समझ सको तुम पूरे दिन में क्या कर रहे हो और कब कर रहे हो तुम्हें एक-एक चीज़ को track करना होगा कम से कम 10 दिन के लिए और अगर 30 दिन के लिए करते हो तो और भी अच्छी बात है सुबह उठने से लेकर रात को सुने तक का तुम्हारे पास टाइम का रेकॉर्ड होना चाहिए और फिर तुम्हारे पास इन दो सवालों का जवाब होना चाहिए तुमने जो भी किया वो क्यों किया आज दिन में जो भी किया उसके बाद तुम्हें अब कैसा फील हो रहा है तुम जब खुद से ये सवाल करोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि तुम्हें क्या चीज़ें बदलने की ज़रूरत है जब तुम इन दो सवालों का रोज जवाब देने लगोगे तब तुम्हें तुम्हें तुम्हारा टाइम के साथ रिष्टा समझ में आ जाएगा स्टूडेंट ये तो काफी मुश्किल खाम लग रहा है क्या सारे अच्छे टाइम मेनेजर यही करते हैं टीचर नहीं लेकिन सब इसी चीज़ से शुरुवात करते हैं अज एक बार उस वक्त के बारे में सूचो जब तुमने पहली बार बाइक या कार चला थे उसनमें तुम बहुत ही साधा ध्यान से चला रहे होंगे तुम अपने आस्पास की हर चीज का ध्यान रख रहे थे और तुम्हें सारी चीज़ें पता चल रही थे तुम ध्यान रखकर गियर बदल रहे थे, तुम आसपास के लोगों का और दूसरी गाड़ियों का ध्यान रख रहे थे, तुम उसने में बिलकुल प्रेजेंट थे और आसपास की चीजों को अब्जर्व कर रहे थे, आज तुम बहुत ही आसानी से ड्राइब कर लेते हो, मैं मेरे दिन के हर घंटे का रिकॉर्ड रखता था, जब मैं 13 साल का था, तब से लेकर 26 साल की उम्रता, 13 साल तक मैंने अपने टाइम का रिकॉर्ड रखा, इसलिए आज मुझे वो सब करने की जरूरत नहीं पड़ती, मुझे पता है मैं अपना समय कहां विता रहा हूँ, यह अब मेरी एक हैबिट बन चुकी है, स्टूडेंट, तो फिर आब यह कहना चाहते हो कि शुरुवात में अपने टाइम का ट्रैक रिकॉर्ड रखना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन वक्त के साथ यह मेरी आदत बन जाएगा, तीचर, आँ, बिलकुल, शुरुवात में तुम्हें काफी मेहनत करनी पड़ेगी, तुम्हें याद रखकर टाइम का रिकॉर्ड रखना पड़ेगा, लेकिन ये सारी चीज़ें तुम्हारी पूरी जिंदगी काम आएगे, स्टूडेंट, मेरे दिमाग में एक और सवाल चल रहा है, क्या इस सब का मतलब यह है कि मे तुम्हें टाइम रिकॉर्ड में वेस्टे टाइम नहीं होना चाहिए, मैं दिन में कुछ घंटे के लिए काम करता हूँ, फिर कुछ छोटे से ब्रेक लेता हूँ, लेकिन उसके साथ-साथ मैं नेट्फिक्स देखने में अपने दोस्तों से भात करने में भी काफी टाइम और मुझे वो सब करने में मसा आता है, यह जो टाइम में वेस्ट कर देता हूँ, इस सब का मैं क्या करूँ, टीचर, यह बहुत ही प्रैक्टिकल सवाल था, हिसाब से तो टाइम मेनेजमेंट के प्रिंसिपल तुम्हें यही बताएंगे, कि तुम्हें 100% दूसरा, important लेकिन urgent नहीं, तीसरा, urgent लेकिन इतना important नहीं, चौथा, urgent भी और important भी, उसके बाद खुद से सवाल करो कि तुम्हें इन टास्क के क्या combination बनाने चाहिए, जिससे तुम्हारा दिन पूरा productive कुजरे, एक्जैम्पल के लिए हर 30 मिनिट में 5 मिनिट का ब्रेक लेने से शायद तुम productive बन सको, उन 5 मिनिट के ब्रेक में तुम जो चाहे वो करो, थोड़ा सा घूम कर आओ, अपने दोस्तों से बात कर लो और कुछ भी, उस 5 मिनिट के ब्रेक में तुम बिल्कुल फ्रेश होकर वापस अपने काम करने के लिए तैयार हो जाओगे, अलकि अगर 5 मिनिट का ब्रेक, कुछ घंटे के ब्रेक में बदल गया, तो तुम्हें दिन के एंड में बहुत ही गंदा फील होगा, क्योंकि तुम काफी टाइम बेस्ट कर चुके होगे, जब हमें सही से समझ में आएगा, कि क्या चीज जादा इंपॉर्टन्ट है, और हमें अपने टा आएं कि ये मेट्रिक्स तुम्हें ये कहती है, कि जो चीज़े अरजन नहीं है, और इंपॉर्टन भी नहीं है, उन्हें तुम अपने टास्क में से हटा दो, लेकिन मैं तुम्हें ये सजेस्ट करूँगा, कि तुम एक बैलन्स बनाओ, तुम अपने समय का कुछ पार्ट उसे भी दो, मैंने अपने हिसाब से अपने कामों को इन चार हिसों में बाट रखा है, और मुझे किस चीज़ को सबसे ज़्यादा समय देना है, और कितना समय देना है, ये मैंने डिसाइड कर रखा है, तो इसका मतलब ये है कि मुझे आपकी मेट्रिक्स फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपनी खुद की एक मेट्रिक्स बना सकता हूँ, और जब मैं खुद को अच्छे से समझ लूँगा, तब मैं अपने आप अपना टाइम अच्छे से मैनेज कर पाऊँगा, पिर त एक बार जब मुझे ये सारी चीज़े समझ में आगे ही, तो मुझे पता होगा कि अब मुझे क्या करना है आगे, है ना, टीचर, आँ, मिलकुल, मैं फोकस कैसे करूँ, स्टूडेंट, मैं हसानी से फोकस नहीं कर पाता, मैं किसी चीज़ पर काम कर रहा होता हूँ, और जै तुम कह रहा हो, तुम फोकस नहीं कर पाते, क्या ये इसलिए है क्योंकि जो तुम काम कर रहा हो, वो इंट्रेस्टिंग नहीं है या फिर दूसरी चीज़ें ज्यादा इंट्रेस्टिंग है, स्टूडेंट, अगर मैं सच बता हूँ, तो दूसरी चीज़ें ज्यादा जब भी हम किसी important चीज़ पर काम कर रहे होते हैं तब हमारा ध्यान किसी और चीज़ पर चले जाता है मेरा सवाल तुम से ये है कि तुम इस चीज़ से fight करना क्यों चाहते है student मुझे क्यों नहीं करने चाहिए इस चीज़ से fight teacher teacher अगर मैं तुमको ये कहूँ कि time waste करना और तुम्हारे दिमाग को इधर उधर की चीज़ों पर सोचने देना तुम्हारे schedule का एक part है तो student क्या आप serious हो teacher हाँ मैं serious हूँ जैसे ही तुम time waste करना शुरू करोगे तुम्हारा दिमाग महनत करना बंक कर देगा अपना दिमाग पहले ही चीज़ें समझ जाता है दिमाग को पता होता है जैसे कि साड़े बारा बज़े तुम तीस मिनिट के लिए time based करते हो उसका मतलब यह है कि अभी तुम्हें कुछ ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है अभी तुम सिर्फ time pass करना चाहते हो student यह सुनने में तो काफी अच्छा लग रहा है लेकिन मैं अभी भी शूर नहीं हूं कि क्या ही मुझे focus करने में मदद कर पाएगा teacher मुझे एक example लेकर समझाने को तुम्हें पता है कि diet schedule में cheat day रखने से body fitness को और जल्दी hustle करती है जब कोई weight loss करने के लिए बहुत discipline होता है तब हमारी body reward का इंतजार कर रही होती है जब हमारी body को समझ में आ जाता है कि उस दिन उसे अच्छा खाने को मेलेगा तो वो और अच्छे से महनत करने में हमारा साथ देती है और body weight loss करने के लिए जो मेहनत करनी है उसके लिए ready हो जाती है इस वज़े से results और अच्छे से आते है student इसका मतलब यह है कि हमें खुद को reward देना चाहिए teacher आँ बिलकुल student तु क्या इसका मतलब यह है कि मैं सुबह उठते ही बिल्ली के डांस करने की वीडियोस देख सकता हूँ teacher तुम्हे time-based करने का reward पहले मेहनत करके कमाना होगा पहले तुम्हें focus से कुछ घंटे मेहनत करनी होगी तब जाकर तुम्हें time-based करने का यह reward मिलेगा नहीं तो तुम अपने mind को घलत तरीके से train करने लगोगे student तो फिर मुझे कैसे पता चलेगा कि अब मैंने इतनी मेहनत कर लिये कि मुझे time-based करने का reward मिल सकता है teacher इसको करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है उसे कहते है pomodoro technique यह एक scientific technique है जो हमें ये कहती है कि हमें 30 minute के समय को दो पार्ट में divide करना चाहिए पहले 25 minute focus के साथ काम करना और 5 minute का break इस 5 minute के break में जो तुम करना चाहे हो वो कर सकते हो अपने दोस्तों से बात करो अपना phone चलाओ या walk करो कुछ भी करो लेकिन 5 minute खत्म होते ही तुम्हें अगले 25 minute के लिए काम शुरू कर देना है इस तरीके से तुम चार या पांच cycle repeat करोंगे और फिर एक लंबा 30 minute का break लोगे इस technique से हम mind को 5 minute के break का reward दिखाते हैं जिससे वो 25 minute focus के साथ मेहनत कर पाता है इस break से mind को भी rest मिल जाता है ताकि वो अगले 25 minute वापस मेहनत कर सके ये technique बहुत ही ज़्यादा काम आती है एक बार जब तुम्हें से practice करने लगोगे तब तुम्हें समझाएगा है कि ये कितनी effective technique है student क्या मैं इस pomodoro technique को उस वक्त भी use कर सकता हूँ जिस वक्त मैं किसी मुश्किल चीज़ पर काम कर रहा हूँ teacher जब time based करने की reward को पाने की tension बहुत ज़्यादा हो क्योंकि तुम्हें बहुत ही मुश्किल काम कर रहे हो तब ये technique और भी अच्छे से काम करती है student क्या इससे ऐसा नहीं होगा कि मैं अपने काम में इतनी महनत नहीं करूँगा teacher सोचोगे तुम्हारे पास दो टास्क है एक टास्क ऐसा है जो बहुत difficult है और तुम वो टास्क नहीं करना चाहते और दूसरा टास्क आसान है जिसमें तुम्हें ज़्यादा महनत नहीं लगेगी अगर तुम पहला टास्क चुनोगे तो तुम्हारा माइन बस टाइम वेस करने के रिवार्ट के बारे में सोचेगा और तुम अपने काम में इतनी महनत नहीं कर पाऊगे यतने तुम कर सकते हो student आपको बताएं मैं हमेशा जब भी अपने काम को फोकस के साथ नहीं कर पाता तब मुझे बहुत लूजर जैसा फील होता है teacher जब ही हम time waste करते हैं तब हमें बुरा लगता है हम खुद को कोशते हैं उस वज़े से हम और भी ज़्यादा time waste कर लेते हैं क्योंकि हमारा mood खराब हो चुका होता है अगर किसी को कोशने से कुछ फर्क पढ़ता तो हमें किसी तरीके की जरुवत ही नहीं थी हम सिर्फ एक दूसरे को कोशते रहते और अपने जिन्दगी में आगे बढ़ते रहते लेकिन ऐसा नहीं होता है जब हम time waste करते हैं फिर हम खुद को कोशते हैं उस वज़े से हम और भी ज़्यादा time waste कर देते हैं इस तरीके से तो दुनिया में कोई फर्क नहीं पड़ेगा हम सब ज़्यादा तर खुद को और दूसरों को कोशते ही रहते हैं सक्सेस्फुल लोगों के बीच और खुद को कोशने वाले लोगों के बीच में सिर्व यही फर्क है कि सक्सेस्फुल लोग चीज़ों को अच्छे से मैनेज करते हैं और उनके बस में जो होता है वो करते हैं बजाए खुद को कोश कर बैठे रहने के स्टूडेंट खुद को कोश कर बुरा फील करने वाला गेम मैं खुद के साथ बहुत भार केट चुका हूँ और उससे मुझे कभी भी पॉजिटिव रिजल नहीं मिला इसलिए हम मुझे वो करना पड़ेगा जो सक्सेस्फुल लोग करते हैं खुद को कोसने से कुछ भी नहीं होगा हमें आक्शन लेना पड़ेगा टीचर आँ, बिल्कुल मैं क्रिटिसिजम के साथ कैसे डील करूँ स्टूडेंट मैं कितना भी बहतर बन जाऊं या स्ट्रॉंग बन जाऊं मैं क्रिटिसिजम के साथ दील नहीं कर पाता टीचर तुम्हें सबसे ज़्यादा क्रिटिसिजम कहां से मिलता है स्टूडेंट कभी ऑनलाइन तो कभी किसी भी इंसान से ज्यादे तर आफ्लाइन उन लोगों से जो अंजान नहीं है टीचर मेरा एक सिंपल सा लाइफ का रूल है अगर मैं किसी के अडवाइज को सीरियसली नहीं लेता तो किसी के क्रिटिसिजम को सीरियसली क्यों है स्टूडेंट वाह और ये आपने कैसे डिसाइड किया कि हमें किसकी अडवाइज सीरिसली लेनी चाहिए और किसकी नहीं? टीचर वो हमें अपने आप समझ में आ जाता है क्या तुम किसी ट्रोल से मिली गई अडवाइज को सीरिसली लोगे? स्टूडेंट नहीं, कभी भी नहीं क्योंकि मुझे नहीं पढ़ा कि वो सही बोल रहे हैं नहीं? टीचर बिलकुल मैं तुम्हें यही समझाना चाहता हूँ और इसी वज़े से उनका क्रिटेसिजम भी तुम्हारे लिए सही नहीं है उनका क्रिटेसिजम हमें उनकी लाइफ के बारे में बताता है टीचर आँ बिलकुल ऐसा ही है अब तुम्हें उनके लिए बुरा फील हो रहा हुए और तुम्हें घुस्ता आना बंद हो गया हुए क्योंकि तुम्हें पता है कि वो अपनी जिन्दगी में खुश नहीं है इसलिए वो ऐसी बाते कर रहे है अब तुम्हें असली चीज समझ में आई है हमें उनके क्रिटिसिजम और उनकी अड़्वाइस से कोई मतलब नहीं है क्योंकि उनके अड़्वाइस से हमारी जिन्दगी का कोई लेना देना नहीं है स्टूडेंट उनकी बातों को सीरियसली लेने पर अब मुझे खुद के उपर हसी हा रही है ठीचर अब हम उनके क्रिटिसिजम की बात करते हैं जिन्हें तुम जानते हो स्टूडेंट हाँ, फैमिली, फ्रेंज और कॉलीग्स ठीचर लेकिन वो तो तुम्हें फ्री में क्रिटिसाइज कर रहे है जिसकी वज़े से तुम और बहतर पन पाऊ तो फिर इस चीज़ से तुम्हें क्या तकलीफ है स्टूडेंट इन मेंसे कुछ लोगों को मैं बहुत प्यार करता हूँ और किसी को बिलकुल नहीं जिनसे मैं प्यार करता हूँ उनके लिए मेरे दिमाग में यही सवाल आता है कि वो मुझे क्रिटिसाइज क्यों कर रहे है और जिनसे मैं प्यार नहीं करता उनके लिए मेरे दिमाग में भी यही सवाल आता है तुम उन लोगों से दूर क्यों भाग रहे हो जो तुम्हारी चिंता करते हैं और तुम्हारे भले के लिए ही क्रिटिसाइज कर रहे हैं स्टूडेंट आपको ये चीज नहीं समझा सकता लेकिन मैं उनके पास में सेफ फील करना चाहता हूँ और क्रिटिसिजम की वज़े से बिलकुल उल्टा हो जाता है टीचर मैंने कभी इस तरीके से तो सूचा ही ने क्या आप मुझे इस बारे में थोड़ा और एक्स्प्लेइन करके समझा सकते हैं टीचर हम जिन से प्यार करते हैं उनसे ही जब हमें क्रिटिसिजम मिलता है तब हमें बहुत पुरा रगता है क्योंकि हम उनसे प्यार करते हैं हलाकि सच्चा प्यार वही है जो आपको सच्चा ही बता है जब हम उनके क्रिटिसिजम को अच्छे से समझेंगे तब हमें समझ में आएगा कि वो हमसे क्या क्याना चाहते रहे एंथनी डिमेलो ने एक लाइन कही थी वो कुछ ऐसी थी उस चीज़ पर ध्यान दो जो कही गई है ना कि उस चीज़ पर कि किसने कहा है स्टूडेंट आप मुझे आपकी बात समझ में आ रही है उस चीज़ पर ध्यान दो जो कही गई है ना कि उस चीज़ पर कि किसने कहा है टीचर हमें धीरे-धीरे सारी चीज़ें समझ में आने लगते हैं जब हम उन्हें समझने की कोशिश करते हैं student लेकिन वो हमें criticize क्यों करते हैं teacher तुम उस जगह पर हो जिस जगह पर तुम अपने ही लोगों की नजरों में बुरे नहीं बनना चाहते हैं और वो इस जगह पर हैं, जहां वो दुनिया के नजर में बुरे नहीं बनना चाहते हैं। स्टूडेंट, हाँ, क्या आप ये कहना चाहते हैं कि वो मेरी हेल्प कर रहे हैं। टीचर, ऐसा तब होगा जब तुम खुद से सवाल करोगे, कि वो तुम से क्या कहना चाहरे हैं, ना कि तुम उनसे चिड़ने लगो, अगर तुम क्रिटिसिजम को पॉजिटिवली लोगे और उन चीज़ों के उपर काम करोगे, तो तुम वक्त के साथ और जादा बहतर बन प होता है कि हमारे पास कोई जॉइस नहीं है, तब भी हमारे पास जॉइस होती है, स्टूडेंट, मुझे ये सारी चीज़े तभी अच्छे से समझ आएंगे, जह मैं इन चीज़ों को ट्राय करने लगोंगा, टीचर, हाँ, और वही सही तरीका रहेगा, जो भी मैं बोल रहा हूँ, उन चीज़ों पर तुम विश्वास मत कर, पहले खुद एक्सपेरिमेंट करो, और फिर तुम्हें खुद समझ में आ जाएगा, कि तुम्हारे लिए क्या सही है, और क्या गलित है, स्टूडेंट, हाँ, बिल्कुल, मैं आप से प्रॉमिस करता हूँ, कि मैं इसे जर क्यों लगता है, और हमारी life choices पर मिले गए criticism से तो हमें बहुत ज़्यादा बुरा फील होता है, teacher, क्योंकि हमारे parents हमारे सबसे close हैं, हम उन से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन यह हमारी गलती है, कि हम उनके criticism को negative ली ले लेते हैं, उनका criticism नहीं है, उनकी सोच है, वो तो बस उनकी समझ है, student, यह कहना आसान है पर करना मुश्किल, teacher, अगर यह आसान होता, तो मुझे कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, मैं सिर्फ कहना चाहता हूँ कि parents अपना opinion रखते हैं, जिसे हम criticism समझ लेते हैं, मेरे parents सोचते हैं कि मुझे engineer बनना चाहिए, मेरे parents नहीं चाहते हैं कि मैं अपना career change करूँ, यह सिर्फ उनका एक opinion है और वो तुम्हारी opinion से सहमत नहीं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वो तुम्हें criticize कर रहे हैं, इस case में तुम्हारी responsibility बनती है, कि तुम उनके opinion को समझो, वो तुमसे क्या कहना चाह रहे हैं, यह समझो, student, म मैं क्या समझू, मुझे ऐसा ही लगता है कि वो मुझे पर अपना opinion थो पर है, teacher, तुम्हारी parents एक बहुत ही अलग दुनिया में बढ़े हुए, जहाँ पर उनके पास ज्यादा choices नहीं थी, इसलिए उनकी सोच में और तुम्हारी सोच में काफी फर्क है और यह रहेगा, वो तुम्हारे उपर तबाव नहीं बना रहे, वो सिर्फ तुम्हारी चिंता करते है, तुम्हारे parents तुम्हारी सोच को accept नहीं कर पा रहे, क्योंकि उनको आज के समय के opportunities के बारे में नहीं पताए, student, तो फिर मैं उन्हें अपनी दुनिया के बारे में कैसे समझाओ, teacher, वैसे ही जैसे उन्होंने तुम्हें समझाया, एक एक स्टेप से, एक बार में एक चीज़ बता जा, एक बार में एक doubt clear करके, student, क्या ये सेम चीज़ वहाँ पर भी apply होती है, जब मेरे manager या मेरे colleagues मुझे criticize करे, teacher, वहाँ पर ये चीज़ क्यों अलग होगी, कोई भी सुबर उठकर ये कोशिश कर, ये तुम्हारी responsibility है, कि तुम उनकी बात को समझो, अगर तुम उस चीज़ को criticism के रूप मिलोगे और उसके बुरा फील करोगे, तो उससे कोई फायदा नहीं होने बार है, तुम वहीं पर रहोगे जहां पर तुम हो, तुम्हारी सिंदगी में कोई भी बदलाव नहीं आएगा, student, मुझे ऐसा लगता है कि हमारी सिंदगी में हमें खुद को अच्छे से समझने की बहुत जादा जरूमत है, और पूरा खेल यही है, एक बार मुझे समझ आ जाए कि मेरे emotions कैसे हैं, तो फिर मैं समझ जाऊंगा कि मुझे उन्हें manage कैसे करना है, teacher, अहां, बिलकुल, मैं reading की habit कैसे बनाओ, student, मैं reading की habit कैसे बनाओ, मैंने काफी बार try किया, लेकिन मैं हर बार fail हो गया, teacher, तुम्हें क्या दिख़ता दिये, student, मैं पढ़ने के लिए book उठाता हूँ, और फिर पढ़ना शुरू करता हूँ, लेकिन कुछी देर में book बंद करके अपना time waste करना शुरू कर देता हूँ, teacher, मैं तुम्हारी problem समझ भा रहा हूँ, अच्या मुझे एक बात बताओ, कि तुम book कैसे select करते हूँ, student, twitter पर कोई recommendation आता है, या कोई newsletter से, या फिर instagram पर, कहीं मैं कोई book देख लेता हूँ, teacher, अपनी reading की journey में सबसे बड़ी mistake लोग यही करते हैं, वो उस book को select करते हैं, जिसे पढ़कर वो दूसरों के सामने smart बन सके, student, हाँ, बिलकुल, पर इसमें गलती क्या है, teacher, क्योंकि वो books बहुत deep होती हैं, और इस तरीके से लेखी गई होती हैं, कि उन्हें पढ़ने वाला already एक अच्छा reader होगा है, अलकि हम सबको पढ़ने की आदत नहीं होती हैं, हमने हमारे school और college के books के अलावा कोई book नहीं पढ़ी होती है, इसलिए हमारा patience level काफी कम होता है, student, हम, आपकी बात तो बिलकुल सही है, मचे सबके सामने cool देखना है, लेकिन मैंने अपनी पढ़ाई scratch से शुरू करने का मतलब क्या है, मुझे already पढ़ना तो आता ही है, teacher, अँँ, तुम्हे पढ़ना आता है, लेकिन scratch से मेरा मतलब ये था कि तुम उन books को शुरू करो, जिन books को पढ़ने का तुम्हें मन हो, तुम्हारे इसाब से वो कौन से books है, जिने पढ़ने में तुम्हे comics बहुत पसंद थी, लेकिन अब मैं उन्हें नहीं पढ़ सकता, क्योंकि उन्हें पढ़कर मैं बेवकूफ लगूँगा, teacher, हम सब यही गलती करते हैं, कि हम सोचते हैं कि लोग क्या सोचेगे, जबकि लोग आपके बारे में नहीं सोच रहे है, student, अच्छा, teacher, और अगर त अच्छपन की comics पसंद थी, तो तुम्हें comics पढ़करी अपनी readings journey को शुरू करना चाहिए था, तुम comics पढ़ना शुरू करो, और फिर धीरे धीरे तुम्हारी reading की habit बन जाएगी, student, क्या आपने भी अपनी reading की habit ऐसे ही बनाई थी, teacher, आँ, बिलकुल ऐसे ही, मैं एक बच्च पढ़ना था, जब मैंने पढ़ना शुरू किया था, तब मैं चाचा चौधरी, पिंकी, बिल्लू, सुपर कमांडो दुरू, ऐसी comics पढ़ना करता था, उसके बाद वक्त के साथ-साथ मैं Asterix और Archie's comics पर शिफ्ट हो गया, मेरी पूरी स्कूल लाइफ ये comics पढ़कर मैंने रीडिंग की आदत बनाई, और उसके बाद मैं fiction और non-fiction बुक्स पढ़ने लगा, student, आपने तो कई टाइप की बुक पढ़ी है, मुझे लगा आपने सीधा ये intellectual टाइप की बुक से ही अपनी reading journey की शुरुवात की, teacher, Mercedes की sports car 0 से शुरू होती है, और फिर formula 1 की speed पर पहुँच दिया, student, लेकिन comic books पढ़ने से तो सिर्फ entertainment मिलेगा, उससे मेरा क्या फायता होगा, teacher, हर छूटी आदत के साथ साथ और भी कई चीज़े होती है, मालनों कि तुम वीकेंड पर बिल्कुल फ्री हो, तो इसलिए तुमने decide किया कि तुम आराम से सोफे पर बैठ कर 6-7 घंटे क से तुम्हारी body खराब हो सकती है, इतनी देर screen के सामने रहने की वज़े से तुम्हारी आखें कमजोर पढ़ सकती है, तुम वहाँ बैठे बैठे ज्यादा खाने लगोगे, और तुम्हारी body active नहीं रह पाएगी, और इसी तरीके से comics पढ़ने की case में entertainment के साथ साथ तुम्ह student मेरे पास एक और सवाल है, क्या ये सारे knowledge वीडियोज देखकर नहीं ले सकता है, हमें अच्छा content consume करने के लिए पढ़ना ज़रूरी क्यों है teacher मुझे तुम्हारा सवाल अच्छा लगा, reading से ये होता है कि जब तुम पढ़ते हो, तब तुम अपना visual sense यूज करते हो, और इस process के दौरान तुम कुछ और नहीं कर सकते, जैसे लिखना, बोलना या किसी और बात को सुनना, क्योंकि ये सारी चीज़ें तुम्हारे लिए distraction होती है, और जब तुम एक वीडियो देख रहे होंगे, तब तुम्हें दूसरी चीज़ों के suggestions मिलेंगे, तुम उस वीडियो को like करोगे, तुम्हारा ध्यान दूसरी वीडियो के तरफ जाएगा, वो पूरा सिस्टम ही इस तरीके से बना हुआ होता है कि तुम ज़्यादा फोकस करने की capacity भी बढ़ जाती है, इस process की वज़े से बाद में तुम चाहें वीडियो, podcast या audio book भी consume करो, तो भी तुम उन्हें अच्छे से समझ पाओगे, लेकिन अगर तुम्हारी reading की habit नहीं होगी, तो फिर तुम्हारे लिए focus करना काफी मुश्किल होगा, रीडिंग से हम फालतू के entertainment से हट कर learning पर focus करते हैं, जिस वज़े से हमारी growth होती है, student, तो फिर जो मैं वो book पढ़ना शुरू करूँ, जो मैं पढ़ना चाहता हूँ, तो मुझे अपनी reading कैसे शुरू करनी चाहिए, क्या मुझे कोई goal set करना चाहिए, teacher, वैसे तो तुम्हें कोई goal set नही करना चाहिए, लेकिन अगर तुम्हें एक goal set कर रहे हो, तो उससे ये goal मत बनाओ कि तुम कितनी books पढ़ रहे हैं, दुनिया में बहुत सारी books हैं, और उन्हें पढ़ना बहुत मुश्किल है, इसलिए हमें ज्यादा से ज्यादा books पढ़ने के पीछे नहीं दोड़ना जैसे कि मैं हर रोज 30 मिनिट के लिए book read करता हूँ, उससे फरक नहीं पढ़ता कि मैं 10 page पढ़ रहा हूँ या 30 page, मैं साल की 10 book पढ़ रहा हूँ या साल की 50, लेकिन मैं हर रोज 30 मिनिट के लिए book पढ़ रहा हूँ, और मुझे book पढ़ना अच्छा लगता है, अगर कोई deep book प्रृट कोईब यहानों कि मुझे वह आसानी सी समझ में आते हैं तुम अपने ओपर कोई टागेट सेट करके जल्दबाजी मत कर रहा हूं चूरल Tech मतलब हमें वह बुक्स पढ़ने में हमारा इंट्रेस्ट ना कि वो बुक्स जिने पढ़कर हम दुनिया के सामने स्मार्ट बन सके हमें रोज कुछ समय के लिए बुक पढ़ने चाहिए जिस वज़े से हमारी रीडिंग हैबिट बनेगी और रीडिंग हैबिट की वज़े से हम चीजों पर अच्छे से फोकस कर पाएंगे मैं सही क्या रहा हूँ ना ठीचर ठीचर आँ बिल्कुल सही मैं मेडिटेशन को अपनी लाइफ स्टाइल में कैसे शामिल करूँ स्टूडेंट मैं मेडिटेशन स्टार्ट करना चाहता हूँ मैं अपने emotions को control करने के तरीके ढूनना जाता हूँ Teacher Meditation से तुम अपने emotions control नहीं कर पाऊगे Meditation की मदद से तुम अपने emotions के बारे में समझ पाऊगे Student तो फिर meditation करने का क्या मतलब Teacher Imagine करो कि तुम road के side में खड़े हूँ तुम बहुत सारी कारों को वहां से जाते हुए देख रहे हो कोई white है, कोई red, कोई black, तो कोई blue लेकिन तुम कुछ नहीं कर सकते हैं तुम सिर्फ वहां पर खड़े होकर उन्हें observe कर सकते हो कार आती है, फिर चली जाती है लेकिन तुम वहीं पर खड़े उन्हें देख रहे होते हो वो कार्स एक तरीके से तुम्हारे thoughts है जो तुम्हारे दिमाग में आ रहा है और जा रहा है Meditation की मदद से तुम तुम्हारे emotions कंट्रोल नहीं कर सकते तुम उन्हें सिर्फ समझ सकते हो जब वो कार्स तुम्हारे सामने से गई तब तुम उन्हें बैठे नहीं तुमने उन्हें कंट्रोल नहीं किया और नहीं तुमने उन्हें रोका तुम कुछ नहीं करते तुम सिर्फ वहाँ पर खड़े होकर उन्हें अब्जर्व करते यही सेम चीज़ तुम मेडिटेशन में करोगे तुम तुम्हारे इमोशन के साथ जाओगे नहीं तुम सिर्फ उन्हें अब्जर्व करोगे स्टूडेंट अगर मैं सच बताऊं तो मेरे पास अभी इतना टाइम ही नहीं है मुझे बस कोई दवाई दे दो कि मैं अपने इमोशन को कंट्रोल कर सको टीचर क्या तुमने मेडिटेशन ट्राइ किया है स्टूडेंट मैंने एक दो दिन के लिए ट्राइ किया था जब मुझे कॉलेज में मेडिटेशन सिखाय गया था लेकिन मुझे जब रिजल्ट नहीं मिले तुम्हेंने मेडिटेट करना बंद कर दिया टीचर क्या तुम्हें सही में लगठा है कि तुम्हारे 20 साल में बनी हुई कंटिशन को तुम दो दिन में सही कर दो स्टूडेंट नहीं इसलिए मैंने मेडिटेट करना बंद कर दिया टीचर उसे तुम्हारी condition और खराब ही होगी student तो फिर क्या मैं रोज सुभे और शाम एक घंटे के लिए meditate करूँ मैं बोर हो जाओंगा teacher तुम्हें रोज एक घंटे के लिए meditate करने की ज़रूरत नहीं है तुम बहुत कम समय से start कर सकते हो तुम सिर्फ रोज दस मिनिट के लिए meditate करना शुरूरत और दो साल के बाद तुम्हारा हम से दिन के 30 से 40 मिनिट मेडिटेट कर पाऊगे student एरे वाई ये तो अच्छी बात है कि मैं सिर्फ 10 मिनिट से start कर सकता हूँ और मुझे इन 10 मिनिट में क्या करना होगा teacher तुम गाइडिड मेडिटेशन शुरू करो बहुत सारी वीडियो और आपसे आजकर जो इसमें तुम्हारी मदद कर सकती है तुम एक आवास सुनोगे जो तुम्हें पूरे समय गाइड करेगी कि तुम्हें क्या करना चाहिए तुम बस रोज उसे सुनो और मेडिटेट करो उसे इस तरीके से फॉलो करो कि वो सच है वो आवास कहेगी कि तुम अपनी सांस पर धियान लगाओ तुम खुद को समझो शुरूआत में शांती से बैठे रहना बहुत मुश्किल होगा लेकिन जैसे जैसे दिन बीटते जाएंगे तुम इसमें बहतर बनते जाओगे स्टूडेंट आखिर मुझे मेडिटेशन से क्या हेल्प मिलेगी मेडिटेशन हमारे साथ क्या क्या करता है टीचर मेडिटेशन तुम्हें शांत बना देगा Meditation की मदद से तुम अपने Emotions को और अच्छे से Experience कर पाओगे तुम ही पता होगा कि कब तुम उस्ता हो, कब तुम होश हो, कब तुम Nervous हो और कब तुम Surprised हो, क्योंकि तुमने खुद के Emotions को और खुद को Observe किया है Student आपने मुझे ये कहा कि मुझे अपने Emotions को सिर्फ Observe करना है पर उन पर रियाक नहीं करना है मैं सिर्फ अपने Emotions को Observe करूँ और उन्हें जाने दूँ लेकिन सच यह है कि मैं कुछ चीज़ों कुछ जाने नहीं देना चाहता अगर किसी ने मेरे साथ घलत किया है और मैं उन पर घुसा हूँ तो मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर सकता मैं उनसे जाकर उनके गंदे बेहिवियर के बारे में बात करना चाहूँगा मैं एक अच्छा इंसान रहूँगा मैं उनसे बदला नहीं लेना चाहूँगा लेकिन मैं अपने एमोशन्स को दबा नहीं सकता टीचर अपने एमोशन्स को दबा देना और अपने एमोशन्स को अब्जर्व करना ये दोनों काफी अलग चीज़ है अपने एमोशन्स को दबाना ये होता है कि तुम उन्हें अभी भी feel कर रहे हुँ लेकिन तुम उस पर react नहीं कर रहे हैं तुमने उन पर react कर लिया है और अब तुम उस बात को लेकर regret कर रहे है नेगाटिब emotions के साथ deal करने के ये दोनों ही तरीके सही नहीं है उनके साथ deal करने का सिर्फ एक ही तरीका है वो तरीका ये है कि हम उन emotions को बहुत ही अच्छे तरीके से समझे और ये चीज तुम्हें meditation सिखाता है एक बार जब तुम अपने emotions को observe करोगे उसके बार तुम्हारे पास दो रास्ते होगा तुम्हें समझ आएगा कि action या reaction से ही चीज़ें सही होना ज़रूरी नहीं बी तुम कोई भी action लेने से पहले बहुत अच्छे से उसके बारे में सोच बिचार करोगे और तुम्हारा action जल्दबाजी में नहीं लिया जाएगा स्टूडेंट अगर मैंने किसी emotion को अच्छे से observe कर लिया और फिर मुझे उसके बार अपनी जिंदगी में कहीं फायदे भी मिले उसके बार भी क्या वो emotion मेरे साथ रहेगा अगर हाँ तो फिर meditation से असली में मेरी help क्या हुई तुम्हारा सवाल बिल्कुल सही है तुम जब एक emotion को बहुत अच्छे तरीके से समझोगे तब तुम उस emotion से छुटकार अपा सकते हो क्योंकि emotion का purpose तुम जो feel कर रहे हो उससे solve करना नहीं है बलकि तुम्हें ये बताना है कि तुम कैसा feel कर रहे है अगर तुम जलन वाला emotion feel कर रहे हो तो उसका purpose ही है कि वो तुम्हें बताएं कि तुम्हारे ज़ंदेगी में कुछ चीज़ों की कमी है जिस वज़े से तुम्हें ऐसा feel हो रहा है अगर तुम्हें खुसे वाला emotion feel हो रहा है तो उसका purpose ही है कि वो तुम्हें बताएं कि तुम्हें किस बात का उस्सा है जब तुम किसी भी emotion को observe करोगे और उसके पीछे की वज़े को समझोगे तब तुम्हारा वो emotion चले जाएगा क्योंकि उसका purpose खत्म हो जाएगा यही है जादू meditation का student मुझे कैसे पता चलेगा कि meditation शुरू करने का सही समय क्या है सच बताओं तो मुझे हैसा लगता है कि जब मैं stress में हूँ तब ही मुझे सिर्फ meditation करने की जरूरत है teacher एक पेड को लगाने का best time बीता हुआ कल होता है और अगला best time आज होता है जब तुम meditation करना शुरू करोगे तब तुम्हे समझ में आएगा कि meditation से तुम्हें कितनी help हो रही है student मैं समझ गया आपकी बाद मैं इसी जवाब का इंतजार कर रहा था teacher चलो अच्छी बात है मैं trust कैसे build करो student मुझे उन लोगों से जलन होती है जो आसानी से दूसरों का भरोसा जीत लेती है और सब उनके उपर trust करते है teacher तुम्हें उनसे जलन क्यों होती है student क्योंकि मैं लोगों को मेरे उपर trust नहीं करवा पाता जितना वो करवा पाते है teacher तो फिर तुम्हें क्या चीज़ रोक रही है student मुझे इस चीज़ का जवाब पता है मैं खुद ही मुझे रोक रहा हूँ लेकिन मुझे पता नहीं कि मैं trust कैसे विल्ट करूँ teacher यह अच्छी बात है कि तुम्हें trust की importance समझाई बहुत सारे लोग सोचते हैं कि एक भरोसे मंद इंसान बनना जरूरी नहीं है मैं तुम्हें एक स्टोरी सुनाता हूँ तुम्हारी जैसे एक student की है मैं एक consulting firm है मैं उसमें एक top business school से graduate होका जॉब शुरू करने किया था वो science background से थी उसे सबसे ज़्यादा गंदा accounting लगता था सोचू वो consulting firm जॉइन करते ही उसका सबसे पहला assignment क्या था student oh no accounting teacher guess करोगे उसने अपनी जॉब पर कैसे काम किया था smart और hard working बनकर हम कभी trust की कमी पूरी नहीं कर सकते कभी भी नहीं student हाँ मुझे अब समझ आ गया teacher वो हर रोज अपने काम को थोड़ा बहुत धंक से कर पाती और फिर अपने manager को submit कर देती manager उसके काम में कई सारी कवलितिया निकालता और फिर उन गलतियों को वो सही करती लेकिन ये सब चीज़ बार बार होती रही student ये तो अच्छी बात है ना manager एक student के गलतियां सही कर रहा है teacher ऐसा नहीं है मैनेजर की जॉब यह नहीं है कि वो दूसरों के काम में गलतियों को सही करें मैनेजर की जॉब यह है कि वो दूसरों से अच्छे से काम करवाए अगर वो खुद तुम्हारी गलतियां सही करेगा तो फिर वो तुम्हारी जॉब कर रहा है या फिर ये कहना ठीक रहेगा कि अगर तुम बार-बार सीम गलतिया कर रहे हैं, तो तुम मैनेजर को अपना काम करने नहीं दे रहे हैं. स्टूडन्ट तो फिर आपके स्टूडन्ट के मैनेजर ने उसको कैसे हंडल किया? टीचर मैनेजर ने कुछ हफ़तों के लिए चीज़ों को वैसे ही चलने दिया फिर जब चीज़े नहीं बदली तो मैनेजर ने स्टूडन्ट के साथ एक मीटिंग रखी और तब मैनेजर ने ट्रस्ट के बारे में बहुत अच्छी बात की जब तुमने अपना पहला काम सब्मिट किया था तब मैने उसे अच्छे से चेक किया था क्योंकि वो तुम्हारा पहला काम था और उसमें कई सारी गलतियां भी थी मैने तुम्हें सारी गलतियां दिखाई और तुमने उन सारी गलतियों को अच्छे से सही किया लेकिन जब तुमने अपना दूसरा काम सब्मिट किया तब उसमें भी गलतियां थी तुमने फिर से अपनी गलतियों को सही किया लेकिन अब मुझे नहीं पता है कि तुम्हारे काम में गलतियां हैं या नहीं मुझे पता है कि लास में काम में कोई गलती नहीं रही लेकिन मुझे पहली बार तुम्हारा काम चेक करना ही पड़ता है तुम्हें समझ में आ रहा है कि इस वज़े से शायद मेरा टाइम बेस्ट हो रहा है मैं इस पॉइंट पर आ चुका हूँ जहां पर मुझे तुम पर भरोसा नहीं है अगर मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकता तो फिर तुम चाहें कितने भी स्मार्ट हो मैं तुम्हारे काम पर कभी भरोसा नहीं कर पाऊगा Student मैंने इस तरीके से तो सूचा ही नहीं तो फिर Trust Build करने का ये तरीका है कि हम अपने काम में गलतिया ना करें Teacher सेथ गौडन जी बहुत ही intelligent इंसान है उन्होंने Trust की एक बहुत ही अच्छी definition मनाई Trust का ये मतलब नहीं है कि कभी कुछ गलत नहीं होगा बलकि उसका मतलब ये है कि जब भी चीज़ें गलत जाएंगी तब जो भी उसे सही करने के लिए तुमें करना चाहिए वो तुमने किया होगे और अब जो उसे सही करने के लिए किया जाना चाहिए वो तुम करोगे Student ये बात तो काफी सही थी तो क्या इसका मतलब ये है कि भरोसा जीतने के कई तरीके है Teacher Trust build करने के लिए तीन चीज़ें माइने रख दिये पहला जब लोग बुरे वक्त में हो तब उनके साथ रहो तुम तुम तुमारे दोस्त के साथ हो जब उनका वक्त अच्छा ना चल रहा हो तुम तुमारे मैनेजर के साथ हो जब टीम बाले उनका साथ छोड़कर जा रहे हो तुम तुमारे चाहने वालों के पास हो, जब वो अच्छे हाल में ना हो, और उन्हें प्यार की जरूरत हो. उस वक्त लोगों के साथ हो, जब वहाँ से निकल जाना सबसे आसान हो. इस तरीके से तुम उनका भरोसा जीतोगे. स्टूडन्ट, क्या ये करना काफी मुश्किल नहीं होगा? टीचर, यही रीजन है कि हम हमारी सिंदिकी में सिर्फ कुछी लोगों पर भरोसा कर सकते हैं. जब चीज़ें अच्छी चल रही हो, तब तो सब हमारे साथ ही होते हैं. लेकिन जब चीज़ें खराब हो जाएं, और स्टूडन्ट, शायद मैं इस चीज़ को अच्छे से समझ नहीं पा रहा है. टीचर, बहुत समय पहले एक पहाड के उपर एक मूर्ती बनाने बाला शक्स रहता था. वो दुनिया के सबसे अच्छा स्टैश्यू बनाने का काम कर रहा था. वो चाहता था कि आसपास के गाउ स्टैश्यू के लोग उसे देखने आये. उसने स्टैश्यू पर काफी महीनों तक काम किया. पर फिर जब उसने स्टैश्यू बना लिया, तो उसने अपने दोस्त को उसे देखने के लिए बुलाया. उसके दोस्त को वो स्टैश्यू बहुत पसंद आया. लेकिन उस्टैश् मूर्ती बनाने वाले आदमी ने अपनी कुलहाडी उठाई और स्टैश्यू को तोड़ दिया स्टूडन्ट क्या वो पागल था उसने ऐसा क्यों किया टीचर इससे फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया देख सकती है यह नहीं अगर यह चीज मुझे नजर आ गई तो यह चीज यह बात उस मूर्ती बनाने वाले आदमी ने कहीं स्टूडन्ट वो आदमी तो कुछ ज्यादा ही जिम्मेदार था टीचर जब तुम सच में जिम्मेदार बनोगे और तुम तुम्हारे काम की रिस्पॉंसिबिलिटी खुद के उपर लोगे तब तुम लोगों का ट्रस्ट स्टूडन्ट मुझे अच्छे से समझ आ गया अब आप मुझे वो तीसरी चीज बताओ जिससे मैं ट्रस्ट बिल्ड कर सकूं टीचर ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए तीसरी इंपॉर्टन चीज है कि तुम अपने कमिट्मेंट पूरे करो तो वो चीज जरूर करो जो चीज तुम्हें करनी चाहिए बिना किसी को स्टेटस अपडेट दी स्टूडन्ट लेकिन लोग हमेशा स्टेटस अपडेट मांगते हैं डेडलाइन से पहले भी वो स्टेटस मांगते हैं टीचर तुम्हें क्या लगता है ऐसा क्यों होता है स्टूडन्ट मुझे नहीं पता शाय पाद उन्हें तुमसे खभी अच्छे से कम्यूनिकेट नहीं किया कोई भी बात हो सकती है लेकिन जब तुम खुद को उस इंसान की जगा पर रख कर देखोगे तब तुम्हें भी अपडेट्स चाहिए होगे तुम खुद उन्हें अपडेट्स दो बिना उनके कहे और अगर तुम कमिट किये गए टाइम पर अपना काम डिलेवर नहीं कर पा रहे हो तो उनसे और टाइम की रिक्वेस्ट करो स्टूडेंट मुझे चीज काफी अच्छे से समझ आ गई मुश्किल समय में लोगों के साथ रहो एक समिदार आदमी बनो और हमेशा अपने कमिट्मेंट को पूरा करो क्योंकि आखिर में हम कितने भी स्मार्ट हो अगर लोग हम पर भरोसा नहीं करते तो फिर कोई मतलब नहीं रहेगा तीचर अब तो मैं समझ ना गया मैं अपना पैशन कैसे ढूँँ स्टूडन ये चीज मुझे अकसर परिशान करती है मैं अडल्ट हूँ मेरे पास जॉब है मैं अपने बिल भरता हूँ पर ये मैं नहीं हूँ मुझे नहीं लगता मुझे अपना पैशन मिला है तीचर पैशन का सच ये है कि मेरे दोस्त कि वो कोई चीज नहीं है जो कहीं जाके किसे टाइम पर मिलेगी तुम्हारा पैशन कहीं तुम्हारा वेट नहीं कर रहा है तुम उसे ग्रो करते हैं वो चीज़ें करके जो तुम्हें पसंद है कुछ टाइम बाद ये सब चीज़ें मिलकर तुम्हारा पैशन बनती है स्टूडन्ट और मैं अभी तेज का हो गया हूँ अभी तक मुझे सेटल हो जाना चाहिए था टीचर सबको अपनी ट्वेंटीज में ऐसा ही लगता है कि वो बड़े हो गया है और वो उसी जल्दी में होते हैं कि जल्दी ही पैशन ढूनके सेटल हो जाए है क्योंकि सब ये ही करते हैं पढ़ाई खत्म करो, जॉब लो, शाधी करो और सेटल हो जाओ अपने पैशन को देखने का दूसरा तरीका अपने 20s में अपने passion को explore करो, अपने 30s में अपने passion को और अच्छा करो, और बाकिस जिंदगी उसके फायदे उठाओ. किसी को settle नहीं होना चाहिए, वो आग जलती रहनी चाहिए, वो सुई चलती रहनी चाहिए, तुम settle होने के लिए पैदा नहीं हुए थे. सुना सुना सा लगता है, क्या ये एक famous किताब का नाम है? Teacher वो बुक बहुत ही famous concept पे लेकी गई है, जिसका नाम है एकगाई. जिपैन में एक कोकी नावा नाम का आयलेड है, उस आयलेड पर बहुत अजीब percentage के बुढ़े लोग, जो सौ के भी उपर के उम्र में उनका secret एकगाई बताती है. Student और उसका मतलब क्या है? Teacher एकगाई एक Japanese शब्द है, इसका कोई direct मतलब नहीं है, पर इसका मतलब है जीने का reason, जिन्दगी का purpose. Student Passion Teacher या फिर passion ये बहुत ही simple पर powerful concept है. मुझे तो एकगाई पढ़ने और समझने के बाद ही पता चला, कि मैं बिना जाने उसके principle अपनी जिंदगी में अपलाई कर रहा था. मेरे सारे random decisions एकदम सही लगने लगे एकगाई पढ़ने के बाद. Student थोड़ा और बताए प्लीज. Teacher एकगाई एक basic सवाल से start होता है. तुम्हें क्या करना पसंद है? सबको कुछ ना कुछ करना पसंद होता है. किसे के लिए वो singing हो सकता है, किसे के लिए वो number के साथ काम करना हो सकता है, किसे के लिए लोगों से मिलना हो सकता है, और किसी के लिए खाना हो सकता है Unfortunately, बहुतों के लिए जो उन्हें पसंद होता है और जो लोग चाहते है उसके बीच रिपलेस हो जाता है तब ही तो हम इंजिनियर्स बनते हैं सीए बनते हैं, लॉयर्स बनते हैं डॉक्टर्स बनते हैं इसलिए नहीं क्योंकि वो हमें पसंद है पर इसलिए क्योंकि हमें कहा जाता है कि ये करना चाहिए स्टूडेंट अब आप मेरी स्टोरी सुना रहे हैं टीचर ये सब की स्टोरी है स्टार्ट इस सवाल से करो कि मुझे क्या करना पसंद है और एकलिस बनाओ इन चीज़ों की, सिर्फ खुद से मत पूछो, जाकर अपने परिवार से पूछो, क्या चीज़े थी जो मैं बच्पन में पसंद करता था, अपने दोस्तों से पूछो, क्या चीज़े थी जो मैं करता था, तो खुश लगता था, अपने कलीक से पूछो कि क तुम्हें मिलेगी नहीं, तुम्हें बता चलेगी. Student मुझे तो अभी से पसंद आ रहा है, महलो मेरे पास लिस्ट है, अब आगी क्या? Teacher इतनी भी चीज़ें तुम्हें पसंद है जरूरी नहीं तुम सब में अच्छ हो जैसे मुझे गाना पसंद है लेकिन सबकी बलाई के लिए मैं बंद कमरों में ये गाता हूँ तो ढूनो उन चीज़ों को के तुम किस चीज में अच्छ हो स्टूडेंट हाँ इंट्रेस्टिंग पर यहाँ पर घुट की डेफिनेशन क्या है तीचर ये तो एक बहुत ही अच्छा सवाल है इसका जवाब इसी में है हो सकता है कि तुम अभी खुद को किसी चीज में अच्छा मानते हो या वर तुम्हें लगता है कि तुम इस चीज में अच्छे बन सकते हो स्टूडेंट मैं अगर खुदी सोचूगा तो क्या वो गलत नहीं हो सकता टीचर बिल्कुल इसी लिए मैं कहूँगा कि तुम जाके उन्हीं लोगों से पूछो जिन्होंने तुम्हारी ये लिस्स बनाने में हेल्प की दि अपने परिवार से पूछो दोस्तों से पूछो साथ काम करने वालों से पूछो कि यसी कौन सी चीज़े हैं जिनमें तुम अच्छे हो स्टूडेंट तो वो चीजें जो मुझे पसंद हैं, जिन में मैं अच्छा हूँ, क्या वो मेरा एकगाई है? Teacher क्या तुम सच में जानना चाहते हैं, तो ये तुम्हारा एकगाई नहीं, तुम्हारा पैशन है Student क्या? सॉरी, मुझे लगा कि एकगाई ही मेरा पैशन है Teacher तु याद करो, एकगाई का मतलब, जिन्दगी जीने का रीजन, तुम्हारा असली रीजन पैदा होने का इस एकगाई की अकॉर्टिंग जो चीजें तुम्हें पसंद हैं और जिस चीज में तुम अच्छे हो, ये अभी भी अधूरी है तुम्हारी जिन्दगी का असली पैदा है, अभी भी दो एलिमेंट मिसिंग है Student और वो क्या है? Teacher नमबर तीन है, कुछ ऐसा है जिसकी जरूरत दुनिया को हो उन चीजों मेंसे जो तुम पसंद करते हो, और जिसमें तुम अच्छे भी हो सारी चीज़े नहीं होंगी, पर कुछ तो होंगी जिसकी दुनिया को जरूरत है Student पर मुझी कैसे पता चलेगा कि दुनिया को इसकी जरूरत है के नहीं Teacher जैसे बाकी elements के लिए, ऐसे ही इसके लिए भी definition personal है तुम जरूरत और जरूरी define करो, सोचो तुमें एक job में काम करते हूँ, जो तुमें पसंद ही है और तुम वो अच्छे से भी कर पा रहे हो पर तुमें लगता है कि दुनिया को इस job की जरूरत नहीं है और तुमें meaning और sense of purpose की कमी लग रही हो वो तुमें डराती है पर तो मुझसे समझ नहीं पाते हो student मैं जानता हूँ, इस feeling को बहुत अच्छे से जानता हूँ पर मैं कभी समझ नहीं पाता teacher तुम सब को बता है कुछ comedian है, कोई singer है, कोई color car है जो की बहुत अच्छे है उन चीजों में जो वो करते हैं और उन्हें वो पसंद भी है और उन्हें लगता भी है, कि वो अपनी art share करके दुनिया की help कर रहे है जैसा कि मैंने पहले कहा था ये एक personal choice है सब की अपनी definition और मतलब होता है जो वो उन चीजों से जोड़ते हैं जो वो पसंद करते हैं और जिनमें वो अच्छे होते है student ये तो बहुत गहरी बात है जैसे जैसे हम बात कर रहे थे तो मैं दिमाग में एक list बना रहा था और इस तीसरे element ने तो इस surprise को और भी अच्छा कर दिया teacher बहुत चीज़े हैं जो हमें खुश करती हैं और हम उनमें अच्छे भी है पर दुनिया को वो directly नहीं चाहिए जैसे कि तुम्हें books पढ़ना बहुत पसंद है और तुमनें अच्छे भी हो दुनिया को book पढ़ने वाले नहीं चाहिए पर दुनिया को book review करने वाले चाहिए या फिर वो लोग जो book पढ़के उसका subject बना दे या फिर वो लोग जो उन books के notes बनाते हो मतलब तुम्हें थोड़ा और काम करना पढ़ेगा उस चीज़ पर जो तुम्हें खुश करती है और तुम्हें अच्छे से आती है ताकि वो उस चीज़ में बदल सके जिसकी दुनिया को ज़रूरत है student हाँ मैं समझ गया क्या आपने किया था teacher मेरा इक अगाई आज teaching है यह वो चीज़ है जो मैं बच्पन से पसंद करता हूँ और इसी में मैं कई सालों के बाद आयो मैंने मेरे teaching के प्यार को बदला ताकि वो दुनिया के काम आ सके इसलिए मैं वहाँ time, patience और effort डालता हूँ student हाँ अब मुझे समझ आ गया thank you teacher यह हमें last element पर ले आता है जो कि सबसे आसान है अगर तुमने पहले तीन ढून लिये हैं तो क्या मुझे इसके पैसे मिलेंगे student हाँ हाँ सबसे easy है क्या यह सबसे मुश्किल नहीं teacher मैंने यह नहीं बोला किया असान है जब तुम पहले तीन ढून लोगे तब क्योंकि मेरे experience से पैसा एक natural by product है अगर तुमने बाकी तीनों को ढून लिया है तो पर वो time ले था student अच्छा तभी आपने बोला था कि 20 की उम्र में exploration किया और आपका मतलब था कि 20 की उम्र में हमें हमारा समय इकागाई ढूनने में लगाना चाहिए teacher बिल्कुल सही तुम्हें तुमारी 20 की उम्र के time अपना time इकागाई बिल्ड करने में लगाने चाहिए उसके लिए तुम कब start करो कोई फरक नहीं पड़ता तुम अपने 30 की उम्र में start करो या फिर 40 में पर कभी भी ये मत सोचो कि वो एक दिन में मिल जाएगा वो एक सफर है बलकि सबसे अच्छा सफर है student ये तो बहुत अच्छा था मुझे क्या चीज़ खुश करती है मैं किस चीज में अच्छा हूँ किस चीज की दुनिया को जरूरत है क्या उससे पैसा कमा सकता हूँ अगर ये चार चीज़े ढून ली तो जहां ये चार चीज़े मिलती है महीं मेरा इकागाई है, मुझे अभी तक मिला नहीं है, पर यह सब जानके यह मुझे में शक्ति से आ गई है Teacher मैं सही करियर कैसे चुनू Student मुझे पता है कि इकागाई का मतलब है पैशन को ढूना, क्या यह मेरे करियर के लिए अपलाई होता है Teacher तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा करियर और तुम्हारा पैशन अलग है Student नहीं पर मैं अपना आइडियल करियर कैसे ढूनू जब मैं पहले सही दूसरे करियर में हूँ Teacher पहले तुम पता करो कि तुम्हारी अभी की जॉब तुम्हारे बिल भर पाती है उसे छोड़ कर तुम्हें कुछ और स्टेबिलिटी देता है उसे अपने जीने के लिए यूज़ करो और बाकी टाइम अपने ड्रीम करियर को एक्स्प्रोर करो Student तुम्हें अपनी जॉब में बैस्ट क्यों दूँ अगर मुझे वो अपनी बाकी की जिन्दगी नहीं करने है Teacher इस नौकरी के लिए नहीं इसका मतलब यह नहीं कि तुम अपनी जॉब पर जाना ही छोड़ लो पर अपनी जॉब से जादा जाना भी अच्छा नहीं पर एक बाद ध्यान में रखना तुम खुद को किसी से कंपेर मत करना एक उनीस साल का लड़का जो लाखो रुपे कमारा है वो लोग जो टॉप कंपनी में हैं कॉलिज के बाद ही और वो जो तुम से दोगुना कमारे ये सारे डिस्ट्रैक्शन्स है कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कितने सची है वो तुम्हारी जिन्दगी नहीं है वो किसी और की जिन्दगी है अगर कंपेर करने से तुम्हें तुम्हारी मन्चाही चीज़ें मिल जाती है तो लोग कुछ नहीं करते सिर्फ कंपेर करते जो तुम्हें तुम्हारी जिंदगी से चाहिए, तुम उसके पीछे दोर देओ, वो सकता है वो बाकियों से सेम हो, पर वो भी ठीक है, अंत में तुम्हें जो चाहिए मिल जाएगा, जब तुम उसके लिए काम करो, तभी, तभी नहीं जब तुम खुद को दूसरों से कंपे मैं इसे कैसे हटा सकता हूं थीचर तुम्हें जलन हटाने के लिए उस चीज के लिए सिर्फ काम करना पड़ेगा और खुद को बार-बार याद दिलाना होगा कि तुम यहां पे अपनी जिने आएगो इससे परक नहीं पड़ता कि लोगों की तुमसे कितनी अलग जिनेगी है यही चीज तुम्हें खुश करेगी और जलन को मिठाएगी स्टूडेंट मेरे पास सर्फ मेरी लाइफ है जीने के लिए थैंक्यू याद दिलाने के लिए तीचर आँ बिल्कुल मैं अपना करियर कैसे बदलू स्टूडेंट मैं अपने करियर में एक ऐसी जगा पर पहुँच गया हूँ जहाँ पर मुझे अच्छा नहीं लगता मुझे हमेशा लगता था कि मुझे यही करियर चाहिए लेकिन अब मैं इसके साथ खुश नहीं हूँ तुम्हारी उम्र क्या थी जब तुमने यह करियर सेलेक्ट किया स्टूडेंट मैं उस वक्त 16 साल का था और मैंने अपनी 10th क्लास पूरी की थी तुम्हें तुम्हारा ड्राइविंग लाइसेंस कब मिला था स्टूडेंट जब मैं 18 साल का था तब क्योंकि आपको बड़े होने से पहले लाइसेंस नहीं मिल सकता ठीचर क्या तुम्हें यह बात हजीब नहीं लगी हम गाड़ी चलाने के लिए भी लायक नहीं होते उससे पहले ही हमें हमारा करियर डिस्पिट करना होता है स्टूडेंट मुझे उस वक्त पता ही नहीं था लेकिन आज मुझे पता है कि यह करियर मेरे लिए नहीं है लेकिन मुझे इससे बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं दिखा है मैं काफी सालों से इस करियर में हूँ ठीचर अपना करियर बदलने से पहले तुम्हें फानेंशली स्टेबिलिटी का भी ध्यान रखना होगा क्योंकि वो एक बहुत इंपॉर्टन चीज है स्टूडेंट मेरे परिवार वाले और दोस भी मुझे यही चीज कहते हैं कि मुझे करियर चेंज नहीं करना चाहिए ठीचर ये बात बिलकुल सही है कि फानेंशल स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टन है और अपना करियर चेंज करना असान नहीं उसमें समय लगेगा इसका मतलब ये है कि तुम्हें पहले दिन से ही पैसे कमाने की चिंता नहीं करने चाहिए स्टूडन्ट लेकिन मैं अपना करियर कैसे चेंज करूँगा ये सेम जॉब कंटिन्यू करते हुए ठीचर तुम अपना काम अच्छे से करो ताकि तुम्हें पैसों की कोई दिक्कत नहीं और बचे हुए टाइम में जैसे की रात को वीकेंड पर या चुट्टियों में तुम दूसरे करियर्स को एक्स्प्लोर करो जिन में तुम्हारा इंट्रेस्ट हो तुम्हें अभी Employee of the Month बनने की तुम्हें सिर्फ अच्छे से काम करना है और खुद के लिए समय बचाना है लेकिन जॉब के बाद दिन के एंड में मैं बहुत ठका हुआ सा महसूस करता हूँ मेरे पास कुछ और काम करने का बिल्कुल टाइम नहीं बचता है Teacher तो फिर तुम जो कर रहे हो वही करते रहा हूँ और तुम हमेशा इसी हाल में रहोगे Student Please मेरा मजाग मत बनाओ मैं सही में फसा हुआ हूँ Teacher अचा अगर तुम्हारे घर में आग लग जाए और तुम घर के अंदर हो तो क्या तुम उस वक भी घर के अंदर बैठ कर रोते रहोगे कि तुम फस्चुके और तुम्हें नहीं पता कि आप तुम्हें क्या करना है नहीं नहीं ऐसा नहीं तुम खुद को बचाने के लिए जो भी कर सकते हो वो करोगे हजीब बात है कि जब हमारे करियर या हमारी जिद्धिकी की बात होती है तब हम इस तरीके से आक्ट नहीं करते हैं स्टूदेंट मैं समाझ किया कि आक्चन लेना बहुत इंपॉर्टन है लेकिन कोई जोब ऐसी होती है जिनमें पूरा टाइम और एनेजी चली जाती है तीचर तो फिर तुम्हें यहां स्माट बनना होगा तुम्हें स्माट तरीके ढूंडने होंगे जिससे तुम अपने काम को और जल्दी कर सको और आसानी से कर सको तुम्हें अपने काम को इस तरीके से स्ट्रक्चर करना होगा कि तुम टाइम पर काम भी कर सको और बाद में तुम्हारे पास खुद के लिए टाइम भी बजे और ये करने के लिए तुम्हें काफी मेहनत करनी पड़ेगी तुम खुद की help कर रहे होगा और तुम्हारे अलावा तुम्हारी help कोई भी नहीं करेगा student मैं आपकी बात समझ गया अकर मैं मेरी वाली job में अच्छा नहीं कर रहा हूँ या मेरा manager अभी से मुझे बूल रहा है कि मुझे अच्छा करना चाहिए तो teacher तुम इन सब चीज़ों से भाग नहीं सकते जो तुम्हें करना चाहिए वो तुम्हें करना पड़ेगा और तुम्हें इस तरीके से काम करना होगा कि सब को ये लगे कि तुम अच्छे से काम कर रहो इन चीज़ों का कोई शॉर्टकट नहीं है इसके अलाबा मैं तुम्हें ये कहूँगा कि तुम अपने सर ज़्यादा काम ना लो याद रखो कि तुम्हारा ये करियर तुम्हारा फाइनल करियर नहीं है तुम यहाँ पर जितना भी टाइम बिताओगे तुम उसमें खुश नहीं रहोगे इसलिए यहाँ पर ज़्यादा टाइम लगाना सही सिलूशन नहीं है स्टूटेंट तो फिर जब मेरे पास खुद के लिए टाइम हो तब मुझे क्या करना चाहिए तुम दूसरे करियर से एक्सप्लोर करना शुरू करो एक ट्रावलर की तरह तुम एक स्टूटेंट की तरह दूसरे करियर को समझने की कोशिश करो एक्सप्ल के लिए मान लेते हैं कि तुमें सेल्स से डिजिटल मार्केटिंग में शिफ्ट होना है तो फिर तुम एक महिने के लिए एक student बन कर digital marketing के course लो, फिर तुम digital marketer से बात करो, उसके बाद तुम उन लोगों से बात करो, जो पहले digital marketer थे, पर अब उन्होंने वो field छोड़ दिये, फिर जब तुम digital marketing की दोनों side को अच्छे से समझ चुके होगे, तब महिने के end में तुम हुद से सवाल करोगे, कि क्या मैं इस काम को enjoy कर रहा हूँ, क्या मुझे ये काम करना चाहिए, अगर जवाब हाँ है, तो तुम उस काम में और अच्छे से कुछ जाओ, अगर जवाब ना है, तो फिर तुम दूसरा career explore करो, और इसी तरीके से repeat करते चलो, student, अगर मेरा जवाब आखिर में हान इकला, तो फिर म अच्छे से समझ सको, online communities join करो, और अपने जैसे लोगों के साथ बात करो, दूसरे महीने के end में खुझ से फिर से सवाल करो, क्या मैं इसे enjoy कर रहा हूँ, और फिर तुम्हारे हाँ या ना जवाब के हिसाब से तुम अपने आगे के process करो, student, तो फिर मैं आखिर में एक ऐसे point पर आजाओंगा, जहाँ पर या तो मुझे पता होगा कि मुझे कौन सा career लेना या फिर मुझे 10-12 ऐसे career पता होँगे, जिसमें मुझे interest नहीं है, teacher, तुम्हें क्या नहीं करना है, इस बात का पता होना भी बराबर important है, student, क्या अब इस सब में बहुत जादा time नहीं लग ज समय लेकर अच्छे से decision लेना चाहिए, student, अगर आखिर में मुझे मेरा ये career मिल जाए, जिसमें मुझे interest है, तो क्या मुझे अभी वाले career को छोड़ देना चाहिए, teacher, डिपेंड करता है कि तुम कौन सा career select करते हो, अगर वो कोई और job है, तो तुम उस job के लिए apply करना शुर करो, और अगर वो कोई ऐसी चीज है जो तुम खुद करना चाहते हो, तो फिर तुम धीरे धीरे उसकी शुरुवात करो, और वहां से income बनाना शुरू करो, और एक बार जब तुम्हारे इस नए career के income तुम्हारे महिने के खर्चों के बरावर पहुँच जाए, तब जाकर तुम अपनी जॉब छोड़ने का decision ले सकते हो, बहुत तीज बदलती हुई उस दुनिया में, जब जाहो तब student बनने की ability, किसी super power से कम नहीं है, student, क्या आपको पता है कि जब मैंने इस process को समझा, तब मुझे realize हुआ, कि मुझे जिंदिगी में कहीं बार इस process से गुजरना होगा, ये दुनिया बहुत जल्दी बतल रही है, और मैं यह नहीं कह सकता कि मैं जो career select करूँगा, वही मेरा last career होगा, शाद मैं बहुत सारे careers change करता रहूं, और इस process से कई बार गुजरता रहूं, teacher, हाँ, बिल्कुल, मैं अपने career में grow कैसे करूँ, student, क्या अपने career में grow होने का मतलब सिर्फ यही है, कि हम job change करें या सालाना मिलने वाले appraisal का इंतजार करें, teacher, अपने career में grow करना सबकी एक personal जैन नहीं होती है, मेरे लिए जो career growth होगी, वो शायद तुम्हारे लिए सेम नहीं होगी, और जो तुम्हारे लिए career growth होगी, वो शायद मेरे लिए नहीं हो, इसलिए हमें सबसे पहले ये समझना होगा कि हम हमारे career में क्या चाहते है, student, अच्छा, मुझे तो सब कुछ चाहिए, मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए, मुझे एक अच्छा manager चाहिए, मुझे work-life balance चाहिए, मुझे growth opportunity चाहिए, मुझे एक अच्छी team चाहिए, मुझे इस corporate के दुनिया में आगे बढ़ना है, और बहुत कुछ हासिल करना है, मुझे सब कुछ चाहिए. Teacher, अपने career में fail होने का तरीका यही है, कि तुम सारी चीजे पाने की उमीद करो, क्यूंकि वो लोग बूलते हैं, जिने ये नहीं पता होता कि उन्हें career में चाहिए क्या. तुम्हें अभी तुम्हारे career से क्या चाहिए, वो अगले 5-7 साल में बदा जाएगा. उसमें कोई दिक्कत नहीं है. हाले कि अगर तुम्हें अभी क्या चाहिए, वोई चीज तुम्हें नहीं पता होगी, तो तुम हमेशा उसके पीछे भागते रहोगे, और तुम कभी satisfaction तक नहीं पहुँच पाओगे. Student अपने career में कौन satisfy होना चाहता है? क्यास अब career की CD नहीं चाहते? Teacher Satisfaction का ये मतलब नहीं है कि तुम रुख जाओ, और success के लिए मेहनत ना करो. Satisfaction का मतलब है कि टेंशन में रहने की बजाए, तुम टॉप तक की CD चटने के सफर में खोश रहो. Student क्या ये सब तभी होगा जब मुझे पता होगा कि मुझे मेरे career से वो एक चीज़ क्या चाहिए? Teacher तुम अपने parents की generation को एक बार देखो. वो हमेशा सिर्व एक ही चीज़ के पीछे बागते रहे. और वो एक चीज़ है stability. उनका पूरा career stability के पीछे ही था. और भी ज्यादा तर लोग अपने career से खुश नहीं है. Student मैं हमेशा शुक्र गुजार रहूँगा मेरे parents के लिए. जो भी उन्होंने मेरे लिए किया और मुझे बाल पोस्ट कर बढ़ा किया. लेकिन मैं उनके जैसा career बिल्कुल भी नहीं चाहता. Teacher उस समय जिन्दगी जीने के लिए stability बहुत important थी. उस समय stability ही सब कुछ था. पैसा सब कुछ चाहिए था. corporate की सीड़ियां भी चड़ने थी. इसलिए उन्होंने corporate के rules के साथ चलना शुरू कर दिया. जाए वो उन्होंने पसंद करें या ना करें. स्टेबिलिटी के लिए उन सब ने अपनी खुशियों को साइड में रख दिया. Student मैं समझ गया. तो फिर मुझे कैसे पता चलेगा कि वो एक चीज़ क्या है जो मुझे अभी अपने करियर से चाहिए? Teacher वही चीज़ तुम्हें खुच से बात करके समझनी होगे. जब तुम शुरू करोगे, तब तुम्हें ये लगेगा कि तुम्हें बहुत सारा पैसा चाहिए और उसमें कोई दिक्कत नहीं है. उसके लिए तुम एक ऐसे बास के साथ काम कर सकते हो, जो बिल्कुल भी अच्छा ना हो, और तुम्हारे पास वर्क लाइफ बैलन्स भी ना हो. क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हें अभी सिर्फ पैसा चाहिए. इसलिए तुम कैसी भी सिचुवेशन में काम कर लो, चाहें तुम इससे साटिस्फाइड हो या ना हो. स्टूडेंट फिर ये सारी परिशानियां भी मुझे खुश करेंगे, मुझे क्या पता कि मुझे मेरे करियर में क्या चाहिए? तीचर अगर कुछ साल काम करने के बाद मुझे पैसा इतना जरूरी ने लगी, जितना जरूरी मेरे लिए अच्छे लोगों के साथ काम करना हो और अपने करियर में ग्रो करना हो, तुमें क्या करूँगा? तीचर इसी लिए, करियर में ग्रो होने का सेकिंड स्टेप ये है, कि तुम्हें पता हो कि क्या करने से जो चीज तुम चाहते हो, वो हो. अगर तुम्हें ग्रोथ चाहिए, तो किसी चीज से ग्रोथ मिलेगी? अगर तुम्हें पैसा चाहिए तो किस चीज़ से पैसा मिलेगा और अगर तुम्हें एक अच्छा कल्चर चाहिए तो तुम्हारे इसाब से अच्छा कल्चर क्या है Student क्या ये साथ थोड़ा मुश्किल नहीं हो रहा है शायद जहां मैं अभी काम कर रहा हूँ वहां मुझे इतना पैसा नहीं मिल रहा है और अभी के लिए मुझे पैसा चाहिए वहां पर मुझे अच्छा work life balance मिलता है और अच्छे लोग भी हैं लेकिन अभी मुझे जादा पैसे के ज़रूरत है जो मुझे वहां पर नहीं मिल रहा है Teacher लाइफ तभी मुश्किल होती है जब तुम बार-बार उसे मुश्किल समझते है Student यही बात बिल्कुल सही है तो फिर मैं चीज़े कैसे बदलू जब मुझे पता है कि मेरी अभी वाली जॉब मेरी जरूरतें पूरी नहीं कर रही Teacher तुम्हें खुद से बात करनी होगी कि तुम्हारी जरूरते क्या है अगर तुम्हें एक अच्छा कल्चर चाहिए तो तुम अपने दोस्तों से बात करो उनसे पूछो कि उनकी जिंदगी में एक अच्छा कल्चर कैसे है अगर तुम्हें जादा पैसा चाहिए तो फिर उनसे बात करो जिन्हें अपनी जाओ में जादा पैसा मिल रहा है और अगर तुम्हें ग्रोथ चाहिए तो उन लोग उसे बात करो जिन्हें अपने करियर में ग्रोथ मिल रही है student और अगर मेरे दोस्त ना हूँ जिनके पास यह सब हो तो teacher तो तुम social network की power का use करो student लोगों की help करो और वो मेरी help करेंगे teacher आँ विल्कुल तुम उनके साथ connection बनाओ तुम उनकी journey को समझो और फिर मुनसे सवाल करो student क्या आप मुझे एक example दे सकते हो teacher मालो कि तुम्हें कैसे इनसान से बात करना चाहते हो जो एक ऐसे company में काम कर रहा है जहां पर बहुत अच्छी salary मिलती है और तुम भी उस company में या उसकी जैसी company में काम करना चाहते हो तो फिर तुम उनसे इस तरीके से बात चुरू करें हेलो उसका नाम मैंने देखा कि आप एकस वाई जी company में बहुत अच्छे से काम करें कंपणी के achievements और आपकी growth से यह साफ नजर आता है मैं अपनी जॉब कंपणी एबी सी से company एकस वाई जी में change करने का सोच रहा था और इसमें मुझे आपकी हेल्प की जरूरती ताकि मैं समझ सकूँ कि एक ऐसी company में काम करने का experience क्या होता है क्या आप मेरी इस चीज में help कर सकते हैं मिर बस तीन सवाल है जिसमें मैं आपका 10 मिनिट से जादा time नहीं लोंगा और आप चाहें तो इमेर पर ही मुझे जवाब दे सकते हैं या फिर हम call पर बात कर सकते हैं और last में तुम ये लिखोगे जो सिर्फ उन से related हो उनकी तारीफ करो इस चीज से उनका attention तुम्हारे message पर जाएगा और वो तुम्हारे message का जवाब देंगे अगर तुम पूछो के नहीं तो जवाब हमेशा नहीं होगा तुम्हें क्या लगता है कि क्या होगा जब तुम रोज ऐसे पांच लोगों को मेल करोगे student मैं आपकी इस template को copy कर लूँगा thank you teacher ठीक है उसमें कोई दिक्कत नहीं है मैंने भी ये template किसी और से ही ली थी हम सब एक दूसरे से मदद लेती है student मैं पूरी बात अच्छे से समझ गया हमें हमारी जिंदीगी में पता होना चाहिए कि हमें हमारे करियर से वो एक चीज क्या चाहिए वो चीज आने वाले सालों में बदल भी सकती है लेकिन हमें उस वक्त पता होना चाहिए कि हमें क्या चीज चाहिए और फिर हम हमारे decision उस आफिस पॉलिटिक्स से दील करना बहुत मुश्किल लगता है तीचर मुझे बताओ कि तुम कैसी आफिस पॉलिटिक्स की बात कर रहे हूं स्टूडन्ट आफिस पॉलिटिक्स का मतलब लोग जान बूज कर कुछ चीज़ें ऐसी करते हैं ताके तुम जीतना पाऊ टीचर दो तरीकी की आफिस पॉलिटिक्स होती है एक आफिस पॉलिटिक्स जिसको कमपनी के पूरे कल्चर में इंकरज किया जाता है जिसका मतलब यह कि कमपनी का टॉप लीडर भी दूसरे लोगों की तरह हैं वो प्रिंसिपल्स फॉलो करता है अगर तुम्हारा मैनेजर को कोई पॉलिटिक्स में उस कमपनी के काम करने का ड्गा जिसमें तुम कुछ नहीं कर सकते हैं तुम इस चीज से कोई फायदा नहीं होनेया हैं"- तुम यही कर सकते हों कि तुम दीद्वी जोब ढूंडू जिस कंपनी का लीडर कंपनी में अच्छा environment रखता है जहां पर लोगों को काम करना अच्छा लगता है student तो इसका मतलब यह है कि मैं अगलत जगह पर आएं तो फिर अब मुझे दूसरी जॉब ढूंडने की मेहनद करनी पड़ेगी अगर तुम्हारा मैनेजर उसी पॉलिटिक्स में है जो कंपनी के टॉप लीडर पॉलिटिक्स करते हैं तो फिर यह पॉलिटिक्स नहीं है वो इस कंपनी का कल्चर है टीचर तुम्हारे करियर के लिए कौन रिस्पॉंसिबल है तुम हो या कोई और है तुम्हारे पास दो चॉइस है कि तुम थोड़ा टाइम के लिए परिशान होकर एक नई जॉब ढूंडो या हमेशा इस टॉक्सिक इन्वाइन्मेंट में रहो चॉइस तुम्हारी है स्टूडन्ट ये बात तो आपने बिल्कुल सही गई यही सच है टीचर अब हम दूसरे तरीके के ऑफिस पॉलिटिक्स की बात करते हैं कॉपरेट कल्चर की रियालिटी अलग-अलग लेवल्स पर डिफाइन की गई है हर एक टीम डिपार्टमंट हर एक फ्लोर का अलग कल्चर होता है अगर तुम्हारी टीम ऑफिस पॉलिटिक्स कर रही है लेकिन वो टॉप लीडर्स की पॉलिटिक्स से अलग है तो फिर तु टीचर अगर वो एक अच्छी कंपनी है जो सब की बात सुनती है तो फिर दूसरे डिपार्टमंट भी तुम्हारी बात सुनेंगे और आवाज उठाने के लिए तुम्हें थैंक्यू कहा जाएगा स्टूडन मैं आपकी बात समझ गया अलग कि सचा यह है कि मुझे वो जॉब चाहिए अकर मुझे उस जॉब से निकाल दिया गया तो जो इंसान ऑफिस पॉलिटिक्स कर रहा है उसे ही कंपनी का लीडर पसंद करता हो तो फिर वो मेरी बात नहीं समझेंगे टीचर एक सीक्रिट बताओ एक लीडर सब कुछ देखता है और उसे सब कुछ पता होता है जब तुम्हें नहीं पता होता है तब भी वो देख रहे होते हैं और उन्हें सब पता होता है उन्हें पता होता है कि कंपनी में या डिपार्टमेंट में कौन टॉक्सिक है Student तो इसका मतलब यह है कि अगर मुझे नौकरी से निकाल दिया गया तो वो लीडर भी वैसा ही था तो आखिर में इस से मेरी मदद क्या हुई Teacher तुम वापस अपनी बात पर ध्यान दो तुमारे पास दो जोईस है कि तुम एक नई जॉब ढूनने के लिए थोड़े समय परेशान हो या इस टॉक्सिक इंबार्टमेंट में काम करो Student यह तो बहुत मुश्किल चॉइस है माले दें कि वो लीडर अच्छा है और उसने मेरे मैनेजर को नौकरी से निकाल दिया किसी को नौकरी से निकाल कर मैं वहां के टॉक्सिक कल्चर की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर पाऊंगा Teacher हमारा intention किसी को नौकरी से निकलवाना नहीं हमारा intention सिर्फ यही है कि लीडर हमारी प्रॉब्लम्स को समझे और उसे सॉल्व करे शायद तुम्हारी politics की definition गलत है तुम उसे बहुत बड़े नजरिये से देख रहे हो या फिर शायद तुम उस बात को लेकर ज़्यादा चिंता कर रहे हो अगर ऐसा है तो इस case में company तुमसे खुश होगी student और अगर मैं गलत हो गया तो फिर सब लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे teacher यही एक ट्राब है जिसमें हम सब फंस जाते हैं दूसरे क्या कहेंगे अगर तुम्हारी company का culture सब की बात सुनता है और तुम्हें बोलने का हक देता है तो फिर तुम यह क्यों सोचोगे कि दूसरे तुम्हारे बारे में क्या सोचेंगे student मैं इस बात समझ पा रहा हूँ लेकिन मुझे डर है कि अगर मैंने छूटी सी भी गलती कर दी तो लोग मेरे खिलाफ हो जाएंगे teacher कि तुम सबसे बड़ा सच जानना चाहते हो कोई भी नहीं कोई भी नहीं तुम्हारे बारे में सोच रहा होगा हम सोचते हैं कि कई लोग सुबह उटकर बस हमारी खुशियां खत्म करना चाहते लेकिन किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता सब अपनी जिन्दगी में बिजी है student लेकिन फिर भी लगता है कि लोग मेरे खिलाफ हो जाएंगे मैं इस चीज को कैसे solve करू क्योंकि आखिर में तो मुझे पूरा दिन उन्हीं के साथ बिताना है teacher तुम खुद ही से कुछ सवाल कर उन्हें ऐसा क्या पता है जो तुमें नहीं पता तुम जैसा उमीद कर रहे होगे उससे अलग वो क्यों बिहेव करेगे तुम किसे situation में रियाक्ट करोगे उससे बहुत ज़ादा अलग ड्रामा क्रियेट करके वो क्यों रियाक्ट करेगे student ये सवाल तो काफी मुश्किल है teacher ये सवाल अपनी नींद उड़ा कर जाकते रहने से तो असान ही है मुझे क्यों नहीं अच्छा ट्रीट कर रहे है student ये सवाल पूचने से मुझे क्या मदत मिलेगी teacher हम दुनिया को सिर्फ हमारे पहने हुए लेंस से देखते हैं दुनिया चाहें white हो पर अगर हमारी आखों पर red lens लगा हुआ है तो हमें दुनिया red ही दिखेगे जब हम हमारे चश्मे हटाएंगे और किसी और के चश्मे से देखेंगे तब हमें दुनिया का एक अलग ही रूप नजर आएगा student जब मैं वो अलग दुनिया देखता हूँ तब मुझे और idea आने लग जाते teacher आँ ऐसा हो सकता है कि तुम्हें जो पहले office politics लग रही थी वो तुम्हें किसी और के नजरिये से office politics ना लगे student तो फिर अगर मेरा manager जैसे leaders behave करते हैं वैसा करेगा तो situation में मैं कुछ नहीं कर सकता मैं सिर्फ एक गलत जगा फस चुका हूँ और अब मेरी choice है कि मैं वहाँ पर फसा रहा हूँ या दूसरी job ढूँँ और अगर मेरा manager अलग तरीके से behave करता है जैसे मेरे leaders नहीं करते तो फिर तब मेरी ये responsibility है कि मैं उस मुद्दे पर आवाज उठाओ और जो मुझे office politics लग रही है वो शायद किसी और के नजरिये से मुझे office politics ना लगे इतनी सारी चीजें हैं समझने को लेकिन मैं समझ गया कि अब मुझे क्या करना है चलो अच्छी बात है काम में indispensable कैसे बनो क्या अपने काम में indispensable बनना possible है इतना अच्छा बनना कि मैं टीम में ना हूँ तो मेरे manager को डर लगे teacher अज़ा मुझे एक बात बताओ अगर तुमसे कुछ करने को कहा जाता है और तुम उसे अच्छे से कर लेते हो तो फिर क्या इससे तुम indispensable बन जाओगे student शाधा अगर मैं दूसरों से ज़्यादा अच्छे से करूँ तो teacher तो इसका मतलब यह है कि जब दूसरे तुमसे बहतर बनने लग जाएंगे तब तुम dispensable बन जाओ student अरे यह तुम आने सोचा ही नहीं जाएधा teacher दूसरों से बहतर बनने का गेम चलता ही रहता है क्योंकि तुम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं कि दूसरे कितने अच्छे हैं student लेकिन अगर मैं मेरा काम अच्छे से करना हूं और दूसरी लोग इतना अच्छे से नहीं कर रहे हैं तो फिर क्या यह काफी नहीं है teacher यही सबसे बड़ी गलती है जिसमें हम सब विश्वास रहें कि हमारी जॉब सिर्फ काम करना है मेरे इसाब से यह काफी नहीं है student क्यों teacher क्योंकि अगर कोई और आया जो तुम से बहतर यह काम कर सके और तीस कर सके और कम पैसों में कर सके तो तुम्हें replace कर दिया जा सकता है student तो फिर मैं खुद को indispensable कैसे बनाओ अगर हम सिर्फ वही करते हैं जो हमें करना चाहिए तो हमें वही मिलेगा जो हमें मिलना चाहिए ना कि वो जो हम चाहते teacher हमें से ज्यादतर लोगों को जब एक टास्क दिया जाता है तब हम यही सोचते हैं कि अब क्या किया जाना चाहिए और क्या output ने करना है जिर्फ output पर focus करना तुम्हें replaceable बनाता है लेकिन कुछ लोग जो सही में indispensable होते हैं वो आउटपुट के अलावा भी चीज़ों को अचीव करने का सोचते हैं वो अपने काम में positive unpredictability लाते हैं student इसका क्या मतलब होता है teacher जादतर लोग आउटपुट पर focus करते हैं लेकिन indispensable लोग outcome पर focus करते हैं यह टास्क मुझे क्यों दिया गया क्या reason है जो सबसे पहले मुझे दिया गया वो इन सवालों के बारे में सोचते हैं और जिस वज़े से वो किसी भी possible output से और भी बहतर result निकालते हैं और यह result unpredictable होते हैं आउटपुट काम करवाता है outcome वो reason समझाता है कि यह चीज़ें क्यों करी जानी चाहिए जिस वज़े से result और अच्छा निकलता है student क्या मुझे एक example के साथ समझा सकते हैं teacher मान लेते हैं कि एक important client meeting से पहले तुम्हारे manager ने तुम्हें एक छोपी सी presentation बनाने के लिए गा presentation जिसमें client के business की बात हो रही हो उसके financial data की, news report की, और भी कई चीज़ों की जानकारी तुम्हें उस चीज़ को कैसे शुरू करूँगे student मुझे presentations बनाना तो बहुत पसंद है मैं company का नाम Google पर search करूँगा और फिर उनकी latest news reports देखूँगा फिर मैं उनकी quarterly presentations बढ़ूँगा और एक summary बनाऊँगा लगभग 10 slides की, मैं एक presentation बनाऊँगा जिसमें client के बारे में समझा जाएगा teacher तुमने यहाँ पर एक बहुत common mistake कर दी तुमने वो सवाल नहीं पूछा जो indispensable लोग पूछते मुझे एक काम क्यों दिया गया manager इस data की request क्यों कर रही है इस चीज से उसको क्या help मिलेगी तुम्हें क्या लगता है इन सवालों के क्या जबाब होगा student manager client को बताना चाहती है कि वो उनके business को अच्छे से समझती है teacher ठीक है यह important है क्यों student क्योंकि तभी वो client हमारी company पर भरोसा करेगा teacher तुम्हारी company पर कौन भरोसा करेगा student client teacher और client कोई है student आप उस इंसान का पूछ रहे है वो जिससे मेरी manager meeting करने वाली है teacher क्या तुम्हें पता है वो इंसान कोई है student नहीं teacher तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी manager को पता है कि वो कौन है student शायद हाँ teacher क्या तुम्हें लगता है कि अगर तुम company के साथ उस इंसान के बारे में भी information निकाल कर manager को दोगे तो उससे उसे काफी help मिलेगी student मैं समझ गया ये बात कहां जा रही है teacher तुम्हें खुद से सिर्फ ये fundamental सवाल पूछना था मुझे काम करने को क्यों कहा गया और मुझे क्या काम करने को कहा गया student नहीं बच्चे से समझ गया क्या ये चीज हर बार apply होती है teacher positively unpredictable बनने के chances endless है हम ये बार-बार कर सकते है मुझे इस बात से एक चीज जा दाए मेरे business school में professor ने अपना course खत्म करके एक सवाल पूछा था तीन ऐसी चीजों की लिस बनाओं जो तुमने इस course से सीखी 120 students में से सिर्फ 6 students ने तीन चीजों से ज़्यादा चीजों की लिस बनाई जो उन्होंने उस course में सीखी थी सबने सिर्फ तीन ही चीजों की लिस बनाई उन्होंने आउटपूट निकाला और आउटकम निकालने में फेल हो गया हम सब इस चीज से गुजरते हैं जहां पर हम ये सोचते हैं कि success का मतलब है हम minimum आउटपूट निकाले बलकि reality ये नहीं है तीचर अगर इतना असान है तो सब लोग आउटपूट निकालने के पीछे क्यों जाते हैं वो आउटकम के बारे में क्यों नहीं सोचते हैं तीचर क्योंकि उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है हमें अपना काम शुरू करने से पहले रुक कर सोचना होता है और सामने वाले इंसान की जगा खड़े होकर ये सोचना होता है कि उसने हमें ये काम क्यों दिया और वो हम से क्या उमीद कर रहा है स्टूडेंट इससे एक चीज समझाईए कि हमें हमेशा हाड़ वर्क का रास्ता चुनना चाहिए ना कि कमफर्ट का और उसी में हमारे सारे जवाब हमें मिल जाएंगे टीचर आँ विल्कुल सहीगा मुझे अपनी नई जॉब के पहले 90 दिन कैसे बिताने चाहिए स्टूडेंट मैं अपनी नई जॉब इंजॉई कर रहा हूँ लेकिन अभी मैं वहाँ पर इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा हूँ टीचर क्या तुम एक छोटे बच्चे से चलने की उमीद करते हो स्टूडेंट नहीं टीचर और वो चलने ही पाता तो क्या तुम उस बच्चे का मज़ाग बनाते हो स्टूडेंट नहीं क्योंकि छोटे बच्चे से चलने की उमीद कोई नहीं करता टीचर और अगर वो चलने की कोशिश करे तो क्या तुम उन्हें अप्रिशियेट करोगे स्टूडेंट हाँ बिलकुल टीचर क्या तुम्हें लगता है कि तुमने तुम्हें सवाल का जवाब दे दिया है स्टूडेंट लेकिन मैं कुछ बढ़ा करना चाहता हूँ टीचर मैं तुम्हें एक सच बताता हूँ जो तुम्हें कोई रेक्रूटर नहीं बताएगा जब तुम नई जॉब शुरू करते हो तब पहले ही दिन से तुमसे कोई बहुत ज़्यादा उमीद नहीं करता है बलकि वो सिर्फ तुमसे यहीं उमीद करते हैं कि तुम चीजों को अच्छे से अब्सेर्व करूँ स्टूडेंट सच मैं टीचर तुमें क्या लगता है कि तुम पहले ही दिन से बहुत अच्छा काम करोगे तो क्या होगा स्टूडेंट उससे मेरे मैनेजर और मेरे लीटर्स को मेरे उपर ठाफील होगा टीचर और क्या चांसेज है कि तुम पहले ही दिन से अच्छा काम कर पाऊगे Student, chances तो कम है, क्योंकि मुझे आभी उस job का इतना experience नहीं है Teacher, और तुम में क्या लगता है, कि अगर तुम नहीं कर पाओगे, तो तुम्हारे manager का क्या reaction होगा Student, कि मैं थारों को अपना aim बना रहा था, जबकि मैंने भी चलना भी नहीं सीखा था Teacher, और इसका practical मतलब क्या होगा Student, मेरा manager मेरी capabilities और मेरे execution पर भरोसा नहीं कर पाएगा और same चीज मेरी team के साथ भी होगी Teacher, और अगर तुम पर भरोसा नहीं होगा, तो क्या होगा Student, मुझे कोई task देने से पहले मेरा manager बहुत बार सोचेगा और अगर कोई task दे भी दिया जाए, तो उनकी दिमाग में यही सवाल चलता रहेगा कि मैं कर पाऊँगा Teacher, अब तुम बताओ, कि तुम्हें पहले ही दिन से कुछ बड़ा try करना चाहिए या नहीं अगर तुम्हारा manager तुम पर भरोसा नहीं करता, तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम कितने smart हो Student, लेकिन मैंने कोई अच्छा नहीं किया, तो फिर मेरे managers यह सोचेंगे ना, कि मैं इस job को लेकर serious और committed नहीं हूँ Teacher, यह बात बूरी सच नहीं है, seriousness और commitment के दो side होटे है, A, inputs जो तुम contribute कर रहे है, B, output जो तुम्हें मिल रहा है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा focus अभी कहाँ पर है, student, output पर, teacher, क्या तुम्हें लगता है कि seriousness और commitment को, तुम्हारे inputs को देखकर भी measure किया जा सकता है, student, शायद मुझे पता नहीं, teacher, एक नई job पर तुम्हारा input बहुत important होता है, तुम्हारी नई job पर input से मेरा मतलब जो तुम काम कर रहे हो और तुम कैसे अपने काम को अंजान दे रहे हैं, यह सारी चीज़े, तीन essential ingredients पर आ जाती है, culture को समझना, system कैसे काम करता है, उसे observe करना वो company कैसे काम करती है, वहाँ पर decisions कैसे लिये जाते है, ध्यान से सुनना, किसी को जवाब देने की intention से मत सुनो, उसे समझने की intention से सुनो, तुम्हें अपने पास हो रही सारी चीज़ों को अच्छे से समझ रहा होगा, लोगों से बात शुरू करो, अपने department के staff और बाहर के staff से बात करो, उन लोगों से मिलो, वो अपना काम कैसे करते हैं, वो अपना काम अच्छे से करते हैं, उन्हें क्या चीज अच्छी बनाते हैं, उन्हें क्या चीज अच्छा नहीं बनाते हैं, वो अपने काम के बारे में क्या चीज पसंद करते हैं, वो अपने काम के बारे में लिए जरूर करेंगे कि वक्त आने पर तुम अच्छा जो करूं स्टूडेंट क्या पेशिंट्स यहां पर एक इंपॉर्टन रोल प्ले करता हैं टीचर पेशिंज कहा Cul नहीं करता है नहीं तोह helps थोकी जब तुम एक नई जॉब करने का टाइम नहीं मिला तुम हर रोज अपनी कुलहाडी की धार को तेज करते हो पेशन्स और कंसिस्टंसी के साथ तुम अपना काम करते हो इसलिए जब तुम पीड काटना शुरू करते ओ तब तुम सबसे जल्दी कीड़्ड काटते हो पहले दो पॉइंट समझ गया लेकिन मुझे ये समझ नहीं आया कि दूसरों से बात करना कुलहडी की धार को तीज करने से कैसे रिलेटिड है मुझे तो वह चीज अपने काम से बाहर की लगती है टीचर लाइफ बहुत आसान है लाइफ की एक फिलासिफी है जो जादतर लोग इगनोर कर देते और वो ये कि तुम अगर लोगों के साथ अच्छा बनके रहोगे तो तुमारी लाइफ आसान हो जाए स्टूडन्ट क्या इसमें वो लोग भी इंक्लूड़िड है जो फेक बनकर हमारे साथ रहते हैं टीचर लोगों के साथ अच्छे जरूँ क्योंकि तुम सही में अच्छे है उनसे उनकी लाइफ के बारे में पूछो उनकी एक्स्पीरियंसे के बारे में पूछो उनसे पूछो कि वो क्या इंजोई करते हैं और क्या चीज इंजोई नहीं करते हैं वो कहां से आते हैं उनकी फैमिली कैसी है उन लोगों के साथ अच्छे रिलेशन्शिप बिल्ड करो जब तुम लोगों को अपनी प्रोफेशनल साइट से निकाल कर इनसान की तरहें अच्छे से ट्रीट करोगे तब वो भी तुम्हारे सामने खुलेगे अब जब तुम्हारा उनके साथ अच्छा रिलेशन बिल्ड हो गया है तब जब अगली बार तुम्हें हेल्प चाहिए होगी तब वो खुशी-खुशी तुम्हारी हल्प करेंगे और बदले में किसी चीज की उमीद नहीं करेंगे त्योंकि अब तुम दोनों अच्छे रिलेशन में हो ये बात सुनकर तो बहुत अच्छी लगी हालकि जब आपकी बताई हुई मैं सारी चीज़े करूँगा तो मुझे कैसे समझ में आएगा कि कुलाडी से पेड़ काटने का आप सही समयें तुम्हें नहीं पता चलेगा कब लेकिन तुम्हें सिचुएशन में समझा जाएगा student मैं अपनी कुलाडी की धार तेज करता रहूँगा और जब वक्त आएगा तब मुझे अपने आप समझा जाएगा क्या आप ये क्याना चाहते हैं कि मुझे शुरुआत की दिन में जरूरत नहीं पड़ेगी और कुछ महीनों के बाद इस चीज की जरूरत पड़ेगी teacher ये कभी भी हो सकता है जब तुम ready हो इसके बारे में तुम जिंदगी के दो modes की तरह सोचो पहला mode ये है कि तुम impatiently पहले दिन से ही कुछ बड़ा impact मनाने की कोशिश करो और अगर तुम सिर्फ उस impact के पीछे भागोगे तो फिर तुम उसके लिए सही में ready नहीं हो पाओ तुम हमेश्या जितना अचीव कर सकते हो उस से कम ही अचीव कर पाओ और दूसरा mode ये है कि तुम patiently एक बड़े impact के लिए सही opportunity का वेट करो पहले दिन तुम्हें ऐसी opportunity नहीं मिले लेकिन कुछ समय बाद तुम भी ready हो जाओगे और शायद तुम्हें वो opportunity भी मिल जाए student मैं समझ किया वहाँ के culture को समझने में और system को observe करने में हमें समय बिताना चाहिए लोगों की बात को अच्छे से सुनना चाहिए और आसपास हो रही चीजों का ध्यान रखना चाहिए हमें हमारे department या department के बाहर के लोगों से मिलना चाहिए उनसे बात करनी चाहिए हमें ये सारी चीजे patience के साथ करनी चाहिए और जब सही समय आएगा तब हम तयार होंगे कुछ बड़ा करने के लिए Teacher बिल्कुल सही Multiple income streams कैसे बिल्ड करो Student एक चीज़ जिसके बारे में मैं हमेशा से सोचता हूँ यह है कि मैं multiple income streams कैसे बिल्ड करो यह concept बहुत relatable लगता है जब कोई millionaire Instagram पर बात करता है लेकिन बहुत मुश्किल है टीचर Multiple income streams बिल्ड करना एक building को बिल्ड करने जैसा है फ्लोर तुम्हारी income stream है लेकिन हर एक चीज foundation से शुरू होती है और इस case में एक predictable stable income stream ये foundation है स्टूडन्ट क्या ये boring नहीं है टीचर सोचो इसके बना क्या होगा तुम अपनी नई income stream से पैसा बनाने का pressure पहले ही दिन लेना शुरू कर दोगे ये एक छोटे से बच्चे को लंपिक्स में compete करवाने जैसा है स्टूडन्ट मतलब मेरी एक stable income stream बहुत important है मेरे लिए टीचर आँ और तुम्हें उसी income stream को अपने साथ रखना है वो जाहें जॉब हो या कोई और चीज वो salary जिससे ज्यादे तर लोग drug कहते हैं वही तुम्हारा support बनेगी एक बार जब तुम्हारी ये income stream बन जाए तब तुम्हारा दूसरा task ये होगा कि तुम ज्यादा से ज्यादा अपने लिए time निकालो ताकि तुम अपनी अगली income stream को time दे सको student और ये मैं कैसे करू teacher process build करके तुम अपनी जिंदगी में administrative task को outsource करो तुम एक automation set करो ये सारी चीजें करने का मकसर यही है कि तुम अपने लिए ज़ादा से ज़ादा time निकाल सको ताकि तुम दूसरी income streams को explore करो तुम multiple income streams तभी बना सकते हो जब तुम पहले एक stable, predictable income stream बना लो student मझे इन income streams के बारे में पता कैसे चलेगा कि किसको मुझे करना चाहिए और क्यों teacher basic से शुरू कर और चीजों को complicate मत कर मेरे experience में ये income streams हमेशा तुम कौन हो इसका reflection होती है मतलब कि किसी के लिए investing तो किसी के लिए teaching या किसी के लिए consulting हो सकती है जो उसमें अच्छा हो या फिर परिवार वालों और दोस्तों के साथ एक business शुरू करना student क्या मुझे ये समझना चाहिए कि ये income stream को बनाने के process में आप ये कहना चाहते हैं कि income stream को select करना मेरी एक personal journey है teacher student मुझे इस process को लेकर एक सवाल है अगर मैं मेरी जौब पसंद करता हूँ तो फिर मैं उसे कम करना क्यों चाहता हूँ teacher ये एक बहुत इच्छा सवाल है मैं तुमसे ये नहीं कहा रहा हूँ कि तुम अपनी जौब कम करो मैं बस तुम्हें ये समझाना चाहता हूँ कि सिर्फ वो करने से तुम financially independent नहीं बन बाव कोई चीज जो 2012 में 100 की थी वो 2012 में 160 की है 100 की 2012 में income 2012 में सिर्फ 130 तक ही बड़ी है इसलिए income और expenditure के बीच का gap बढ़ चुका है अगर तुम्हारी जौब से तुम्हारे सारे खर्शे निकल रहे हैं और उसके बाद भी enjoy करने के लिए पैसा मच रहा है तो फिर तुम पूरा time अपनी जौब को दे सकते हैं लेकिन अगर तुम्हारी जौब तुम्हें अच्छा पैसा नहीं दे रही और तुम्हें वहाँ पर growth का कोई scope नहीं दिख रहा है तो फिर multiple income streams बिल्ड करना एक अच्छा idea Student एक और सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है अगर मैं मेरी जौब को पसंद करता हूँ और साथी में मैं multiple income streams भी बिल्ड करना चाहता हूँ तो क्या ये ठीक है कि मैं multiple income streams भी बिल्ड करूँ और साथी में अपनी जौब भी अच्छे से करूँ Teacher अगर तुम्हें तुम्हारी जौब पसंद है और वो तुम्हें अच्छा पैसा भी देती है तो भी तुम्हें दूसरी income streams एक्स्प्लोर करना ही चाहिए हमारे पर सिर्फ एक सिंद्गी है हम क्यों उसे एक identity के साथ चीए हमें दूसरी चीज़ों को भी एक्स्प्लोर करना चाहिए Student इस केस में जैसा कि सिर्फ पैसा बनाना ही मतलब नहीं है तो फिर आप मुझे अडवाइस करोगे कि मुझे अपनी जॉब से टाइम निकालना चाहिए Teacher नहीं बिल्कुल नहीं आइडिया ये नहीं है कि तुम जो चीज़ पसंद करते हो वो करना कम रहा आइडिया ये है कि तुम जो भी करो तुम उसमें खुश रहो Student अब मैं समझ गया मेरा अगला सवाल ये है कि मेरा काम बहुत डिमांडिंग है फिर मैं दूसरी इंकम स्ट्रीम्स बिल्ट करने के लिए टाइम कैसे निकालना हो Teacher तुम्हें ही अपने टाइम को अच्छे से गाड़ करना हो तुम जो भी टाइम मैनेज कर सकते हो वो करो जैसे कि सुबह जल्दी उटना, रात को काम करना, छुट्टी में काम करना तुम्हें वो साइड इंकम बिल्ट करने के लिए टाइम निकालना हो शायद तुम लिखना चाहते हो शायद तुम गाना चाहते हो शायद तुम्हारा मन पेंटिंग करने करो, तुम अच्छे से सारी चीज़ों को एक्स्प्लोर कर, उसमें डेडिकेशन के साथ मेहनत करो और कंसिस्टनसी लाओ, तीन चीज़ें तुम्हारे लिए साथ आएंगे, तुम बहुत सारा टाइम लगा चुके होगे अपने इंट्र जाया कि यह जर्नी कितनी अच्छी हो सकती है, स्टूडन्ट, क्या सही में मैं एक बड़ी इंकम स्ट्रीम बना सकता हूं, टीचर, कोई गैरंटी नहीं है, लेकिन अगर तुम ट्राइ ही नहीं करोगे, तो क्या ही होगा, और चमतकार तभी होगा जब तुम मेहनत करोगे, एक अच्छे फल के लिए भी पहले बीज लगाया जाता है, जो फिर पेड़ में बदलता है, और एक दिन उसके उपर फल लगता है, स्टूडन्ट, मैं आपका एक स्टेबल, प्रेडिक्टेबल, इंकम बनाने वाले आईडिया को अच्छे से समझ गया, जिससे मेरे उपर पैसा कमाने का फ्रेशर नहीं रहेगा, और मैं पहले दिन से अच्छे से दूसरी चीज़ें एक्स्प्लोर कर पाऊंगा, शायद यहीं फिलोसफी मैं अपनी लाइफ की दूसरी चीज़ों में भी अप्लाई कर सकता हूँ, क्या मैं सही बोल रहा हूँ, टीचर, हाँ, बिल समझना होगा कि एक gap year क्यों important है, हमारी generation से पहले opportunity limited थी, उनके पास सिर्फ पांचे रास्ते थे और वो पूरी जिंदगी same career में गुजार लेते थे, हलाकि अब दुनिया बदल रही है और हर पांच साल में नई opportunity निकल करा रही है, और उन नई opportunities के साथ चलने के लिए हमें उ तो शायद किसी exam के लिए clear करने के लिए drop year ले रहे हैं, बदलते वक्त के साथ समय लेकर चीज़ों को समझना कोई शौक नहीं है, वो एक जरूरत है, एक drop year gap year का opposite होता है, क्योंकि drop year में आप gap year की तरह कोई और चीज explore नहीं कर सकते हैं, student, आप सब कुछ must चीज लग रही है gap year के चलते हुए exploration कैसा लगता है, teacher, gap year के तीन aspects होते हैं, एक student बनना, community build करना, और खुद को समझना, क्या तुम इन तीनों चीज़ों को समझने के लिए ready हो, student, हाँ, teacher, पहली चीज़ है, student बनना, याद रखना कि एक gap year का objective होता है, अलग-अलग subject को explore करना, जिसमें तुम्ह तुम्हारा interest हो, और इस exploration के time, तुम्हें दू सवालों का जवाब ढूनना है, वो कौन सी चीज है जिन में मैं अच्छा हो से पर, वो कौन सी चीज है जिससे मुझे खुशी मिलती है, शुरुवात में तुम उन सारी चीज़ों के लिए बनाओ, जिनहें तुम explore करना चाहते teacher, गोल यह यह, कि हम life को सिर्फ एक ही चीज में न फसा दें, imagine करो कि जो चीज करना तुम personally enjoy करते हो, वही तुम professionally करना शुरू करते हो, इसे लिए मैं तुम्हें restrict होने से मना करूँगा, तुम जितनी भी चीज़ें explore करना चाहो, उन्हें अपनी list में राखो Student तुम ही बात करोगे जो पहले इस field में थे, लेकिन अब नहीं है, ताकि तुम उनका perspective भी समझ सको, फिर एक महिने के exploration के बाद तुमें समझा जाएगा, कि तुम इस चीज को enjoy कर रहे हो या नहीं, अगर तुम कर रहे हो, तो फिर हम इस field को और अच्छे से समझेंगे, और अ पिस से हमारे explore करने के process को शुरू कर देंगे, student, एक बार जब मुझे कोई field पसंद आ जाए, तो मैं उस field में और deep कैसे घुसूँ, teacher, तो मुझे चीज के ऊपर हुद काम करना शुरू करो, एक project उठाओ या फिर किसी के साथ एक intern जैसे काम करो, किसी के लिए free में काम करो, freelancing project उठाओ, अपनी learning को optimize करो, student, यह तो एक बिना exam के syllabus जैसा लग रहा है, teacher, तुमने बस life को describe कर दिया, और साल के end में तुम तकरीबन 6 से 18 के पीच opportunity explore कर चुके होगे, यही गजब बात है, एक year gap में हमारे पास कितना समय होता है, कि हम इतनी सारी opportunity explore कर सकते, student, हाँ बिलकुल, आपने community build करने के aspect की बात की थी, वो क्या है, teacher, school और college के तरहें हमें सबसे ज़्यादा हमारे आसपास के लोगों से सीखने को बनता है, हालकि एक gap year में तुम्हें अकेला feel हो सकता है, अगर तुम्हारे दोस्त ने gap year ना लिया हो तो, तुम शायद अपने इस decision पर doubt करोगे, यही समय होगा, जब लोग तुम्हारे काम आएंगे, इसलिए लोगों को ढूंडना शुरू करो और एक community बनाओ, जब तुम ideas और fields explore कर रहे होगे, तब online networks और लोगों की communities ढूंडो, और उनका part बनो, ताकि तुम वहाँ से चीज़ें समझ सको और नई चीज़ों को सीख सको student, और यह communities कहां पर है, teacher, पूरे internet पर, हर idea या field के internet पर एक community है, तुम्हें design community, enhanced मिल जाएगी, या software community, github पर, या web3 community, discard पर, यह तुम्हारा गाम है कि तुम अपनी community कैसे ढूँडो, student, और मैं in communities में क्या role play करूँगा, teacher, idea सिर्फ यह है कि तुम in communities में helpful रहो, observe करो, notice करो कि तुम्हारे आसपास की चीज़ें कैसे काम कर रहे हैं, लोग कैसे काम कर रहे हैं, और जो knowledge तुम्हारे पास है, वो तुम share करो, यह करते हुए तुम ऐसी जगह पर पहुँच जाओग जहां तुम्हें समझा जाएगा, कि क्या तुम उस चीज़ को enjoy कर रहे हूँ या नहीं, और याद रहे कि यही वो community है, जो तुम्हें तुम्हारी अगली opportunity देगी, student, ओ, यह तो काफी exciting लग रहा है, teacher, हाँ, और अब मैं अपने gap year के last aspect पर आताँ, और यही सबसे important है, मैं इस चीज़ में अच्छा हूँ या मैं इस चीज़ में और अच्छा बन सकता हूँ, क्या मैं ये करके खुश हूँ, student, यह तो बिल्कुल basic लग रहा है, तो फिर लोग इसमें क्या गलती करते हैं, teacher, लोग इन सवालों का जवाब देते हुए short term सोचते, वो 5 से 10 साल की ब जैसे कि पैसा, status और बागी चीज़ें, हम fundamental चीज़ें भूल जाते हैं, जैसे कि उस चीज़ से मिलने वाली खुशी और satisfaction, student, हम मैं आपकी पूरी बात समझ गया, हमें एक gap year लेकर खुद को अच्छे से समझना है, और चीज़ों को explore करना है, अगर हम पूरा एक साल सिर्फ अगले साल के लिए decision लेने में लगाएंगे, तो वो काफी waste हो जाएगा, इसलिए हमें एक साल का break लेकर long term के हिसाब से सोचना चाहिए, teacher, आँ, बिल्कुल, मैं ना बोलना कैसे सीखो, student, जब भी मैं किसी को ना बोलता हूँ, तो मुझे बुरा क्यों लगता है, जब भी मै मैं दिल से किसी को ना बोलने की कोशिश करता हूँ, एक guilt feeling मुझे ऐसा करने से रोग देती है, teacher, तो मैं ऐसा क्यों लगता है, student, पता नहीं, बस एक डर लगता है, teacher, तुम्हारी ये problem मुझे पूरी तरह से समझ में नहीं है, फिर भी मैं तुम्हें इसके बारे में कुछ ब एक ऐसे environment में बड़े हुए हैं, जहां हाँ बोलना हमारी capabilities को reflect करता है, और ना बोलना हमारी काम नहीं करने की इच्छा को, student, हाँ, आपकी ये बात काफी सही है, मुझे भी ऐसा लगता है कि ना बोलने से मैं selfish लगूँगा, सामने वाले को शायद ऐसा लगे कि मैं उसकी इज़त नहीं करना हूँ, teacher, देखो, वापस वही बात आगे, जैसे तुम सोचोगे, वैसे ही लोग तुम्हारे बारे में सोचेंगे, student, तो आप कैसे किसी को ना बोलते हो, teacher, मैं ना बोलने की permission ले लेता हूँ, student, जैसे, teacher, मानो तुम्हें एक gathering में invite करा गया है, और तुम जाने की इच्छा नहीं है, तुम्हें पता है कि तुम वहाँ बोल हो जाओगे, तुम मना नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि तुम्हें लगता है कि ऐसा करने से, तुम उसकी respect नहीं करते हो, ऐसी situation में तुम उसको पूछो, अगर मैं ना हूँ तो चलेगा, तुम्हें क्या लग होने वाला मेरी इस request को reject करते हैं, लेकिन असा बहुत कम situation में हो सकता है, आपकी अप्रोच काम आ सकती है, teacher, एक दम सही, जब तुम उससे वो question पूछोगे, तो तुम उसी से permission मांगोगे, ना कि उसकी disrespect करोगे, और बहुत कम लोग होंगे, जो तुम्हारी request reject कर देंगे, और बाकी जगर ना बोलते वक्त दर जाते हैं, मैं कैसे खुद को बदल सकता हूँ, जिससे मुझे में ये guilt feeling आनी बंद हो जाए, teacher, देखो, इस चीज के दो पार्ट है, पहला, standing up for yourself, और दूसरा, दुखी होना या खुद को घलत मानना, हम पहले पार्ट से start करते हैं, जो तो बताओ, अगर तुम्हारे लिए कोई चीज बहुत important है, तो तुम उसे उतनी importance क्यों नहीं दे सकते हैं, जितनी वो deserve करती हैं, तुमने पहले से ही ऐसा क्यों सोच रखाया है, कि तुम अपनी बात नहीं गया पाऊगे, वो जो चाहता है, क्या वो तुम चाहते हो, उससे भी important है, student, बता नहीं, बस मुझे खुद के लिए stand लेना और लड़ना अजीब लगता है, teacher, अपने लिए stand लेने में कोई दिक्कत नहीं है, इसमें अजीब लगने वाली कौन सी बात है, तुम्हें खुद से प्यार करना सीखना होगा, मैं तो जाता हूँ कि लोग अपने bathroom mirror पर एक signboard की तरहें ये लिखते हैं, कि खुद से प्यार करने में और अपने लिए stand लेने में कोई problem नहीं है, इसे जब भी वो सुबह उठेंगे, उसे देखेंगे, और उनहीं याद रहेगा, student, क्या ये selfish होना नहीं है, teacher, तुम खुद को importance ना देकर, सामने वाले को importance दो, क्या ये जई है, student, आपकी ये बात काफी सही है, लेकिन अभी भी मैं इसके बारे में सोच रहा हूँ, तो मुझे वही डर फील हो रहा है, teacher, इसमें तुम्हारी गलती नहीं, मैंने कहा था न, कि हम शुरुआत से ही ऐसे environment में बड़े हुए हैं, जहां हमें यहीं सिखाया ग होता है, कि तुम्हारी क्या situation है, कि तुम उन्हें ना केरे, पर अगर उन्हें problem पता भी हो, तो वो उसे तुम्हारी तरफ भी नहीं कर पाते, अगर तुम चाहते हो कि वो तुम्हारी बात समझें, तो तुम्हें उनसे इस बारे में बात करनी पड़ेगे, यही एक तरीका ह है, जिससे वो तुम्हारी situation समझ पाएंगे, student, तुम्हें उनसे बात करके उन्हें बताना चाहिए कि मैं क्यों ना बोल रहा हूं, teacher, exactly, तुम्हें अपनी situation समझाओगे, तब ही वो समझेंगे, student, क्या इसका मतलब अगर वो मुझे पार्टी में invite कर रहे हैं, तो क्या मैं ब मैं जाऊंगा, तो उनके साथ मैं अच्छे से enjoy नहीं कर पाऊंगा, और उन्हें भी बूर कर दूँगा, ऐसा नहीं है कि मजे उनकी company पसंद नहीं है, लेकिन आज मेरा मन नहीं है, teacher, तो तुम्हें ऐसा कहने से कौन रोग रहा है, student, शाहिद उनको ये बुरा लगे, और उ जैसे, भाई, आज मैं बहुत धगावा हूँ, अगर मैं आ भी जाऊंगा, तो enjoy नहीं कर पाऊंगा, और तुम लोगों का भी mood खराब कर दूँगा, तो अगर मैं ना बोलू तो चलेगा, अगर वो तुम्हारे अच्छे दोस्त हैं, तो वो तुम्हारी बात जरूर हैं, तो शायद तो तुम्हारे अच्छे दोस्त ही नहीं है, एक अच्छा दोस्त तुम्हारी situation को समझने की कोशिश जरूर करेगा, student, अब मैं अच्छी तरह समझ गया, यह कितना सही है कि मैं उन्हें समझा कर ना बोल सकता हूँ, इसमें कोई डरने वाली या गिल्ट फील करने वाली बात नहीं है, और इससे यह भी फायदा है, कि मुझे भी पता चलेगा कि कौन मेरा अच्छा दोस्त है और कौन नहीं, student, जब भी मैं किसी से मदद मांगता हूँ, तो मुझे शर्म सी आती है, teacher, जब हम छोटे थे, तो हमें intelligent होने पर और सभी question का सही answer देने पर reward मिलता था, शायद यही बज़ा है कि बड़े होने पर अगर हम किसी से help मांगते हैं, तो हमें शर्मिंद की महसूस होती है, और मैं तुम्हें बता दूँ, किसी से help मांगना ही कुछ नया सीखने का best तरीका है, student, वो कैसे? teacher, क्योंकि मदद मांगते वक्त तुम ये admit करते हो, कि तुम्हें उस बारे में नहीं पता है, और तुम्हें उस बारे में जानने की इच्छा है, ऐसा नहीं है कि help सिर्फ लोग ही कर सकते हैं, books, videos, podcasts और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो तुम्हें guide करती हैं और एक तरीके से तुम्हारी help कर सकती हैं, student, हाँ ठीक है, तो हम कैसे किसी से मदद मांग सकते हैं? teacher, इसके लिए पहले हमें knowledge और help में फर्ट समझना होगा, knowledge तो वो हो गई जो हमें Google बताता है, जैसे कि resume को कैसे बनाएं, एक business plan कैसे लिखें, किसी college में कैसे apply करें, etc., help हम उसे कह सकते हैं, जूकि चार conditions फुल्फिल करें, पहली, तुमने knowledge लेने की कोशिश कर लिया, दूसरी, तुम पूरे तरीके से समझ नहीं पा रहे हो, दूसरी, जितना भी knowledge available है, उससे तुम्हारी मदद नहीं हो रहे हैं, चौती, अभी तुम्हारे पास बस थोड़ा बहुत idea है कि तुम्हें आगे क्या करना है, student, हरे वा, आपकी ये बात काफी सही है, अब मैं समझ गया कि कैसे help मांगने से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, teacher, आँ, बिल्कुल, knowledge लेना एक first step है, और help हमें सिखाता है कि कैसे उस knowledge को practically apply करना है, student, लेकिन अगर हम knowledge एक्वाइर करने के लिए ही help मांगते हैं, तो क्या problem है? जब तुम्हारे पास कोई option ना बचा हो, तब help काम आती है, teacher, अगर तुम knowledge के लिए ही help मांगोगे, तब ऐसा लगएगा कि तुम्हें हर चीज easily चाहिए, help का मतलब है कि कैसे तुम practically जो तुम्हारे पास knowledge है, उसे apply करना सीखना चाहते हो, क्यूंकि आज़कल इंटरनेट पर सब available है, तो तुम्हारे पास इस चीज का कोई excuse नहीं है, कि तुम्हें नहीं पता कि start कैसे करना है, अगर कोई तुमसे कहता है कि उन्हें नहीं पता कि start कैसे करना है, तो simply वो एक excuse दे रहे हैं, और कोशिशी नहीं कर रहे हैं knowledge एक्वायर करने की, जो hard work है, वो तुम्हें ही करना पड़ेगा, अगर तुम किसी से help लेने के साथ साथ knowledge भी उनहीं से लोगे, तो ये एक करीके से उनकी disrespect होगी, एसा क्यों? उनके पास तो knowledge भी मुसे ज़्यादा ही होगी, एसा इसलिए क्योंकि लोग जब तुम्हारी help करेंगे, तब तुम पहले खुद की help कर चुके होगे, अच्छे से knowledge ले चुके होगे, तो कैसे मैं उनसे help मांगू, उन्हें कैसे बताऊं के मैंने knowledge ले ली है? टीचर, चलो मांते हैं कि तुम्हें अपना resume में बनाने में help चाहिए, तो start करते ही तुम किसी से help मत मांग, तुम पहले खुद उस बारे में knowledge एक्वाइर करो, जैसे कि format, common mistakes, do's and don'ts, etc. तुम खुद अपना resume में बनाओ, और job के लिए apply करो, माने कि तुम्हें job नहीं मिली, resume इस state पर ही तुम्हें बाहर कर दिया गया, अब तुम्हें अपनी तरफ से सब कर लिया, तुमने खुद जितनी knowledge थी, उसका use कर लिया, जो possible हो सकता था, वो किया, लेकिन उससे तुम्हारा काम नहीं हुआ, अब वो time है जब तुम किसी से help मांग सकते हो, तुम कह सकते हो कि मैंने apply किया, लेकिन मैं first stage पर ही reject हो गया, मैंने खुद से काफिर try कर लिया, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मेरा resume और बहतर कैसे बलाओ, आप please मेरी help करेंगे, इससे एकदम clear हो जाएगा कि तुम्हें क्या help जाएए, और साथ ही साथ, तुम जिससे help मांग रहे हो, उसके knowledge और time को भी respect कर लेँँ, student, मैं अभी भी knowledge, help और advice के बीच में confused हूँ, मैं पहले entrepreneur को letter लिखकर business ideas के लिए help मांगता था, जैसे मुझे आपकी fundraising, team building और marketing में मदद चाहिए, teacher, देखो, इसमें भी तुमने directly बस help मांग ली, इसमें कहीं भी तुम्हारा knowledge नजर नहीं आएगा, उन्हें ये disrespectful और time waste लगेगा, generic help से अच्छा है कि तुम उनसे किसी matter में specific help मांग, और advice का मतलब तो ये हुआ कि तुम किसी से पूछ रहे हो या जानना चाहते हो, कि किसी काम को करने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं, जैसे कि मैं बहुत confused हूँ, कि मुझे मेरे main subject में economics लेना चाहिए या फिर maths, कि आपके पास मेरे लिए कोई advice है, advice को हम knowledge और help के बीच का पार्ट समझ सकते हैं, तुम्हें पताए कि help मांगते वक्त सबसे बड़ी mistake क्या होती है, student, शायद वही बिना knowledge के help मांगना, teacher, तुम आंसर के काफी close हूँ, अगर बैं तुम्हें exact बताऊँ, तो लोग सबसे बड़ी गलती ये करते हैं, कि जब उन्हें advice चाहिए होती है, तब वो help मांगने लग जाते हैं, और जब उन्हें help चाहिए होती है, तब वो advice मांगते हैं, जब वो ऐसा करते हैं, तो उनकी जो need है, वो पूरी तरह कभी fulfill नहीं हो पाती, और वो confused ही रहते हैं, student, मतलब teacher, मानो तुम्हें economics और maths में क्या choose करना है, इसमें confusion हो रहा है, यहाँ पर तुम्हें जो चाहिए, उसे हम advice कहेंगे, मतलब तुम्हें एक अच्छा subject choose करने में advice चाहिए, लेकिन अगर तुम्हें एक economic expert के पास जाकर, उस particular subject में अपना interest बताओ, तब वो तुम्हें अच्छे तरीके से economics को समझने में help तरेगा, ना कि तुम्हें economics और maths में से क्या लेना चाहिए, उस पर advice देगा, तब अगर तुम्हें किसी से जाकर पूछोगे कि economics और maths में से क्या सही है, तो तुम्हें कभी भी proper answer नहीं मिलेगा, इसमें तुम्हें एक अच्छे economics expert के पास जाना चाहिए, जो कि तुम्हें आगे की opportunities के बारे में समझाए, तुम्हें और अच्छे से समझाने के लिए मैं तुम्हें एक अप्रोच देता हूँ, जिसका नाम है कार, context, action, results, जिस भी topic पर तुम्हें help चाहिए, उसका concept क्या है, तुम पहले एक actions ले चुके हो, और जो actions लिए हैं, उनके क्या results है, बुजली, तुम्हें success नहीं मिली होगी, तभी तुम help मांग रहे हो, अगर तुम्हें ये सब अच्छे से पता है, तो तुम्हें best books, videos और लोग, जो की तुम्हारी help कर सकते हैं, वो मिल जाएंगे, student, तो इसका मतलब मुझे हमेशा मेरी request को single line में रखना चाहिए, जिससे कि उन्हें ये ना लगे कि मैं उनके time की respect नहीं कर रहा हूँ, teacher, विजार हमेशा काम ना करे, इसे समझाने के लिए मैं तुम्हें दो example देता हूँ, ये मुझे कल मेरे email पर आये थे, मैं आपके time की respect करता हूँ, इसलिए मैं बहुत कम words में आपको मेरी problem समझा रहा हूँ, मुझे मेरे career को लेकर बहुत confusion है, और नहीं समझा रहा है कि मैं क्या करूँ, please help, मुझे आपकी help की ज़रूरत है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि investor से कैसे connect कर दो, नीचे मैंने मेरा business plan attach किया है, आपके feedback का इंतिजार रहेगा, अब तुम बदाओ कि इन दोनों में common क्या है, student, दोनों में ही उन्होंने single line में request की है, यह है तो छोटा लेकिन समझ नहीं आ पाएगा, कि इनकी help कैसे करें, क्योंकि एक तरीके से यह अपने आप में बहुत बड़ा topic है, teacher, exactly, किसी से help मांगने का सबसे अच्छा तरीका यही है, कि हम उसके लिए हमारी help करना आसान बनाए, जिसके लिए हमारी car approach को follow करना होगा, student, ठीक है, मेरा एक और question है, मैं जैसे किसी से help मांगने के लिए मेरा email या message की शुरुवात करता हूँ, sorry, मैं आपका time waste कर रहा हूँ, लेकिन मुझे teacher, कोई भी ऐसे जने की help नहीं करना चाहता, जो कि पहले से ही sorry फिल कर रहा हूँ, या खुद पर ही विश्वास ना कर रहा हूँ, इसका मतलब help मांगने का जो process है, वो अपनी self-respect को maintain रखना भी है, अगर तुम help मांगने के लिए पूछने में ही डरोगे या sorry फिल करोगे, तो उसका आंसार हमेशा नहीं होगा, help मांगना तो एक बहुत ही अच्छा learning process है, तुम सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज से सीख पाऊगे, तो वो help लेना ही है, student, मुझे एक doubt ये भी है कि जो मेरी help कर रही है, उन्हें return में मैं क्या offer करूँ, teacher, ये एक अच्छा short है, ज्यादा तो लोग help इसी लिए करते हैं, जिससे उन्हें अच्छा पील हो, इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता जब आप किसी की help करूँ, वो feeling ही बहुत अच्छी होती है, अगर तुम्हारी किसी ने help की, और तुमने उसे कुछ भी न कहा, तो ये गलत है, तुम्हें जरूर उससे message, इमेल करके बताना चाहिए, कि तुम्हें कितना अच्छा महसूस हुआ, कि तुम्हारी help हुई, इतना ही बहुत है उन्हें खुश करने के लिए, स्टूड़न्ट, हाँ, अब मेरे सारे doubts क्लियर है, मैं मेरे parents को, मेरे career choice के लिए कैसे convince करूँ, मैं अपने parents से बहुत प्यार करता हूँ, और वो भी मुझे उतना ही प्यार करते हैं, लेकिन जब भी मेरी life choices की बात आती है, तो हमारे बीच कोई ना कोई conflict होई जाता है, मैं कैसे उन्हें समझा कर उनके साथ अच्छा relationship मेंटेन रखूँ हूँ, अगर तुम्हें पता है कि तुम्हारे parents तुम्हें प्यार करते हैं, तो तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि argument होगा ही? Student, पता नहीं, teacher, पेरे खयाल से शायद ऐसा generation gap की वज़े से, हमने इस बारे में पहले भी बात की है, कि हमारे parents की generation में सबसे important यही था, कि वो दो टाइम हमें अच्छे से खाना खिला दें और स्कूल भेज़तें, आज के टाइम की तरहें यह life choices पर discuss करना उनकी generation में नहीं था, और parents सिर्फ stability के बारे में ही सोचते हैं, parents तुम्हारे career में stability देख रहे हैं, इसका यह मतलब नहीं है कि वो तुम्हें और कुछ नहीं करने देना चाहते, वो सिर्फ इस चीज़ से डर रहे हैं कि कहीं तुम अपने career में unstable ना हो जाओ, और उसी के साथ तुम्हारी life खराब ना हो जाए, तुम्हारा enjoyment और सब उनके लिए कोई माहिने नहीं रखता, उन्हें बस तुम्हारी life के दो ही साथ दिख रहे हैं, जिसमें वो एक stable option को चूज करना चाहते हैं, एक साथ तो वो है जिसमें तुम एक top college में जाओ और एक stable career बनाओ, जैसे कि doctor, engineer, CA या फिर कोई government job, painter या social worker बनने के लिए, लेकिन इसमें बहुत risk है, इसलिए ही तुम्हारे parents को चिंता रहती है कि तुम्हें एक stable career option चूज करो, student, मैंने तो कभी ऐसा सोचा ही नहीं, आपकी बात काफी सही है, teacher, तुम्हें ये समझना होगा, कि time बतल गया है, लेकिन हमारे parents की सोच वही है, इसलिए हमें balance बना कर रखना होगा, और उन्हें समझाना होगा अपनी career choices के बारे में, student, वो मैं कैसे कर सकता हूँ, अगर मुझे पता है कि मेरे parents time के साथ नहीं बदले हैं, तो ये कैसे possible है, teacher, तुम पहले खुद से शुरुवात करो, student, मतलब teacher, बेटर यही होगा कि तुम पहले खुद को convince करो कि तुम्हें लाइफ में क्या चाहिए, और तुम्हारे parents क्या चाहरे हैं, इसके अलग-अलग options हैं, जैसे कि पैसा, खुशी, बहुत ज़्यादा success, या stability, इन सब options के रास्ते अलग हैं, तो तुम्हें खुद को पहले clear होना पड़ेगा, कि तुम्हें क्या जाहिए और क्या नहीं, student, आँ, अब मैं समझा, teacher, parents को मानाना शायद इसलिए भी difficult होता है, क्योंकि ज़्यादा तर हमारे parents भी यही same stability वाला path follow कर रहें, और यह उनके लिए काफी सही काम भी कर रहा है, student, यही तो सबसे बड़ी problem है, teacher, तभी तो हमें इसे काफी patience के साथ solve करना होगा, student, और वो हम कैसे करेंगे, teacher, कैसा रहेगा अगर तुम उन्हें अपने दुनिया दिखाओ, तुम्हें जो career options पसंद आ रहा है, वो शायद तुम्हें online कहीं से दिखाओ, अगर तुम तुम्हारे parents को भी वही चीज़ें दिखाओगे, और उस career options के advantages दिखाओगे, तुशायद वो तुम्हारी बात को समझ जाएं, student, लेकिन शायद वो उसे देखे ही नहीं, ये कहकर के मैं उन्हें change करने की कोशिश कर रहा हूँ, teacher, हम ऐसा नहीं कर रहे हैं, हमारा idea ऐसा बिल्कुल नहीं, कि हम उन्हें change करें, अब तो बस इतना जा रहे हैं कि अभी के वक्त में क्या चल रहा है, वो उसे समझे, तुम उन्हें ऐसा शूमत करो, कि तुम जिद करके उन्हें मना रहे हैं, बलकि इस तरीके से अपनी बात को प्रेजेंट करो, कि तुम उन्हें aware कर रहे हैं, स्टुडेंट, कि अतना बहुत हैं, उन्हें बस aware करने से काम हो जाएगा, यह तो बहुत सिंपल लग रहा है, है ना, ठीच है, एक और बात, जो कि बहुत important है, मनुकी graduation के बात तुमने सूचा है, कि तुम master's नहीं करोगे, और different fields में, जो कि तुम्हें पसंद है, उनमें multiple internship करोगे, क्या लगता है तुम्हें कि तुम्हारे parents, जो अभी केस internship वाले pattern से वेर नहीं है, कैसे respond करेंगे? स्टूडेंट, वो तो साफ मना करतेंगे, टीचर, तुम्हें वो three idiots वाला सीन याद है, जिसमें फरहान campus interviews में आ जाकर, photographer के अंडर internship करना चाहता है, स्टूडेंट, उसे याद करके तो मेरी आँखों में आसू आ जाते हैं, तीचर, इसमें फरहान अपने parents से सिर्फ इतना कहना चाहता था, कि अगर वो पैसे कम भी कमाये, तो भी वो खुश रहे, वो अपने अपबा की permission मांग रहा था, कि वो उसे fail होने दे, उसे वो life जीने दे, जिसमें वो खुश रहेगा, लेकिन मुझे लगता है कि उस situation में भी मेरे parents मुझे मनाई करते, ये life चाहए मूवी से बहुत अलग है, तीचर, चाहिए तुम अपने parents को underestimate करें, लेकिन जुरों मान लेते हैं कि उन्होंने ना कह दिया, अगर तुम उनसे थोड़ा time मांगो तो, कैसे हम मान लें कि फरहान की अबबा भी movie में उससे मना कर देते, और अगर फरहान उन्हें दो साल का time मांगता तो, अगर वो इसके लिए मान जाते तो बहुत बढ़ी है, लेकिन अगर नहीं मानते, तो फरहान वापस job करने चला जाता, स्टूडेंट, शाहिद Will Smith में भी ऐसा ही किया था, जब उन्होंने अपनी mother के साथ agreement किया था, album release करने के लिए, अगर वो album हिट नहीं होता, तो वो वापस college चले जाते, teacher, और उसे कभी ऐसा करना नहीं पड़ा, student, आपने जो कहा, वो practical है, हमें समझना चाहिए, कि हमारे parents को भी हमारी life से वही चाहिए, जो हमें चाहिए, अगर हम उन्हें अच्छे से aware करें, और ensure करें कि अगर हम फेल हुए, तो हम stable life पर वापस focus करेंगे, तो वो हमें कुछ भी करने से शायद नहीं रोखे, इसके बाद जो hard work है, वो हमें ही करना हो, हमें बस अपने parents को proof करके दिखाना होगा, कि हम जो सोच रहे हैं, वो कर सकते, और इसके लिए हमें सिर्फ एक ही step उठाना है, जो कि है, उनसे अच्छे से इस बारे में बात करना, मैं अपने parents को माफ कैसे करूँ, student, जब मैं छोटा था, तब मुझे बस यही चाहिए था, कि मैं मेरे father के साथ बहुँट time spent करूँ, लेकिन जब वो सुबह जाते थे, तब वो ममी के साथ लड़ते हुए जाते थे, और जब वो रात को देर से घर आते थे, तब भी वो वही repeat होता था, वो कभी भी मेरे लिए emotionally available नहीं थे, teacher, कैदो वीकेंड पर या कभी और उनसे बैठ कर बात किया करते थे, बस मेरी performance को अच्छा रखने के लिए मेहनत करता था, ये सोच करके एक दिन वो मेरी life के बारे में, और मुझी क्या feel हो रहा है, इन सब के बारे में बात करेंगे, ऐसे बहुत दिन थे जब मेरी इच्छा होती थी, कि मैं उनसे request करूं, अब बस एक दिन मेरे साथ खर पर रहा हूँ, लेकिन ऐसा होता नहीं हुआ है। अब उनके साथ तुम्हारा relationship कैसा है। अब हर अफ़ते एक दिन वो छुट्टी लेते हैं, पुझा आते हैं कि मैं रूम से निकल कर उनसे बात करूं, उनने अब बहुत सारी बाते करना पसंद है। लेकिन पता नहीं कुछ ज़्यादा बात नहीं हो पाते कभी। टीचर, तुम ऐसा क्यों लगता है कि तुम्हारी बात नहीं हो पाते कभी। स्टूर, पता नहीं, अब मुझे फर्क महीं पड़ता। मैं उन्हें बहुत प्यार करता हूँ, उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन जो conversations उस time में चाहता था, कभी हो नहीं बात teacher, देखो, ये एक circle की तरह है, वो अपना time stability को पाने में spend कर चुके हैं, और अब जब उन्हें लाइफ में थोड़ी stability मिल गई है, तब वो realize कर रहे हैं कि उनसे क्या गलतियां हुई हैं, क्योंकि वो बड़े हैं, इस वज़े से उनका ego उन्हें कभी apologize नहीं करने देता, student, अब अब मैं उस relationship का क्या करूँ, जिसमें मुझे फर्क ही नहीं पढ़ रहा है किसी चीज़ का, teacher, ऐसा नहीं है, अगर तुम्हें फर्क नहीं पढ़ता है, तो तुम मुझसे इस बारे में बात नहीं करते, student, अजकल वो मुझसे बहुत ज़्यादा बात करना चाहते हैं, तो तुम उन्हें एक लेटर लिखो, जिसमें तुम उनसे माफी मांगो, उन बातों के लिए जिससे तुमने उन्हें हर्ट किया है, student, मैं माफी मांगू, मैं तो खुद विक्टिम हूँ, मैं क्यों माफी मांग लूँ, teacher, तुमने अभी एकदम सही का, जो हमसे सच्चा प्यार करता है, वो बिना माफी मांगे ही हमें माफ कर देता है, तो मैं पता है, माफी मांगने में सबसे अच्छा पाट क्या है, जब हम किसी से माफी मांगते हैं, तब हम सामने वाले के लिए भी ऐसा ही space create करते हैं, जिसमें वो भी हमें easily माफ कर सके, student, यह काफी मुश्किल है, नहीं पता कि मैं ऐसा कर पाऊंगा है नहीं, teacher, अगर तुम यह कर लो तो भी अच्छा है, और ना करो तो कोई problem भी नहीं, सवाल यहाँ पर यह है कि क्या तुम relationship को अच्छा करने के लिए ready हो, student, हाँ, मैं ready तो हूँ, लेकिन अगर मैं माफी मांगना ना चाहूं, तो इसका इसका मतलब यहाँ कि मैं relationship साहीं ना करना चाहता, teacher? नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है, student, तो फिर मैं क्या करूँ, लगर मैं माफी नहीं मांगना चाहता, तो और क्या तरीका है relationship को साहीं करने का, teacher, तुम उन्से ज्यादा से द्यादा बात कर सकते हो, तुम यह समझकर बात करो क कि तुमने उन्हें माफ कर दिया है और अब तुम्हारे मन में कोई भी प्राब्लम नहीं है इसका मतलब मैं उनके माफी मांगने का वेड नहीं करूँ टीचर हाँ बिलकुर तुम बस उनसे खूब बात करूँ मैं दोस्त कैसे बनाऊँ? स्टूडन्ट क्या है एजीब नहीं है कि जब मैं छोटा था तब मेरे बहुत सारे दोस्त है लेकिन अब मुझे दोस्त बनाना बहुत मुश्किल लगता है टीचर तुमने खुद ही अपने क्वेश्चन का अंसर दे दी दोस्त बनाने का सही तरीका यही है कि तुम्हें किसी से मिलते ही उन्हें दोस्त नहीं बनाना है स्टूडन्ट क्या मतलब? क्या ये पॉसिबल है? टीचर जब हम किसी को intentionally friend बनाते ही तो हम उसके सामने हमारे एक ऐसा side present करते हैं जो कि ये fake लगता है हमारी ये जो desperation है friend बनाने की वो हमें ठीक से सामने वाले की personality को judge भी नहीं करने देती और इसके बाद हम खुद पो ऐसी एक friendship में पाते हैं जिसमें हमारा कोई real version नहीं होता एंड हमें उसे continue रखना अजीब लगता है Student, क्या यही वज़े है कि हम ना चाहते हुए भी उस friendship को continue करते रहते हैं Teacher, यह possible है कि हम बदल गए हूँ यह भी possible है कि जैसा सामने वाले ने सोचा था वैसा हम कभी थे ही नहीं Student, तो हम अच्छे दोस्त कैसे बनाएं जिनके साथ hangout करने में हमें मज़ा भी आए अगर तुम्हें strong friendship रखनी है तो अपने आपको ऐसा present मत करो कि तुम friends बनाने के लिए desperate हो Teacher, तुम्हारे सबसे अच्छे दोस्त वो होते हैं जिनके साथ तुम जब पहली बार मिले थे तब बिना इस tension के मिले थे कि तुम है इन्हें दोस्त मना रहा है तुम जैसे हो वैसे ही उनके सामने थे वो भी तुम्हारे सामने रियल थे क्योंकि तुम दोनों ही बिल्कुल भी फेक नहीं थे इसलिए तुम्हारी दोस्ती अच्छी हो गई फिर एक ना होने की वज़े से जो authenticity थी उस वज़े से तुम दोनों एक दूसरे को अच्छे सा समझ बाए student तो अच्छे दोस्त बनाने का सही तरीका यही है कि आप जैसे हो वैसी ही रहो है ना teacher हर relationship के लिए यही तरीका सही है चाहें वो romantic relationship ही क्यों ना हमें real ही रहना चाहिए हमारा जो interest है वो हमारे उस friend में होना चाहिए हमें उनसे उनकी life के बारे में interest के बारे में और उनकी experiences के बारे में पूछना चाहिए be interested in people genuinely interested in people student पर अगर मेरी lifestyle काफी fix ही हो तो मैं बिस काम पर जाता हूँ और घर बापर सा जाता हूँ मैं office में बहुत कम लोग उसे मिलता हूँ बाहर भी मेरे कुछी दोस्त है और ये वो हैं जो constantly मेरे साथ है अगर मैं जादा बाहर नहीं जाता हूँ तो कैसे दोस बनाओ टीचर इस digital world में ऐसे भी बाहर जाना कम ही होता है हमारे पास ऐसे कई example हैं जो बताते हैं कि लोग Twitter, Instagram, etc. जैसे social media platform पर काफी अच्छे दोस बनें एक दूसरे से मिलने से पहले ही वो बहुत दोस बन चुके होते student तो आपका मतलब हमें ये expect नहीं करना चाहिए कि मिलते ही हम किसी से friendship कर सकते teacher एक दम सही जैसा कि मैंने तुम्हें बताया कि लोग बिना मिले ही social media पर बहुत अच्छे दोस बन जाते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि वो एक दूसरे से कोई expectation नहीं रखते हैं जब वो बात करना start करते हैं उनमें से कुछ शायद बहुत अच्छे दोस बने और शायद कुछ normal connection की तरह रहें student आपने काफी अच्छी तरह से मेरी problem को solve कर दिया लेकिन अभी भी मेरा question है कुछ हैसे लोग हैं जिनने लगता है कि उन्हें दोस्तों की ज़रूरत नहीं है उन्हें रखता है कि वो अकेले ही खुश है क्या ये नॉमल है टीचर अब मैं तुम्हें लाइफ का सबसे बड़ा truth बताता हूँ तुम्हारा सबसे अच्छा best friend तुम खुद ही हो सकते हो ऐसा इसे लिए क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम कौन तुम्हारे सबसे गहरे secrets क्या है कैसे तुम्हारी stories तुम्हें सबसे अलग बनाती है अगर तुम्हें अकेला ही अच्छा लगता है तो इसमें कोई problem नहीं है लेकिन ये भी हो सकता है कि शायद इससे तुम एक introvert बन जाओ तुम्हें किसी से मिलने में या बात करने में uncomfortable महसूस है student तो मैं कैसे इन दोनों चीजों के बीच में difference पता लगा हूँ teacher देखो अगर तुम खुद से इस सवाल पूछूँगे तो तुम्हें पता चल जाएगा तुम्हें बस खुद से honesty रखनी है अगर तुम सचे हो तो तुम्हें किसी की जरूवत नहीं पड़ेगी और अगर तुम खुद ही से जूट बोल रहे हो तो इसका मतलब ये है कि तुम खुद ही से भाग रहे हो student पर क्या life को देखने का नजरिया सबका अलग नहीं है कभी-कभी मुझे अकेला रहना ही अच्छा लगता है उस टाइम मुझे किसी की जरूवत नहीं होती लेकिन कभी-कभी मैं थोड़ा upset हो जाता हूँ और उस टाइम मुझे कोई मेरा साथ चाहिए होता है teacher अगर तुम अपनी life में एक ऐसे point पर हो जाओ जहां तुम्हें खुद की company ही पसंदा रही है तो यह अच्छा है तुम उसे enjoy करो अगर तुम्हें गैसे point पर life में हो जहां तुम्हें लगता है कि अब तुम्हें एक friend की जरूरत है तो वो भी अच्छा है जाकर लोगों से बात करो शायद वो तुम्हें फ्रेंड ना बने लेकिन लोगों के साथ hangout करने से तुम्हें समझा जाएगा कि तुम्हें किस की ज़्यादा जरूरत है और मैं तो यह कहूँगा कि friends का होना बहुत ही जरूरी है और बहुत अच्छा भी है वो हमें हमारे उस पार्ट से मिलते हैं जो शायद हमारा पार्ट नहीं है वो तुम्हारी success में तुम्हारे साथ खुश होंगे तुम्हारी loss में तुम्हारे साथ दोखी भी होंगे अगर तुम्हारे दोस्त तुमसे अलग हैं जो शायद हमारे सब के साथ हो रहा है उनका दुनिया को देखने का नजरिया शायद तुम्हें भी हेल्प करें खुद की सोच को डिवेलिप करना है स्टूडन्ट आपकी इस बात से मैं बहुत कुछ सीख पाया और मुझे काफी अच्छा लग रहा है यही तो माजिक है औथेंटिसिटी का बहुत कम लोग आजकल जैसे हैं वैसे ही दूसरों के सामने प्रेजेंट करते हैं अगर तुम यह कर पा रहे हो तो तुम खुद के सब से अच्छे दोस्त हो अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा कोई दोस्त ऐसा करे वो भी एकदम वैसा ही है जैसा तुम खुद से ओनेस्ट रिलेशन रखते हो स्टूडेंट अब मैं समझ किया कि ओनेस्टी ही फ्रेंशिप को स्ट्रॉंग बनाती है मैं लाइफ पार्टनर कैसे ढूण दो स्टूडेंट अपना लाइफ पार्टनर ढूणना तो काफी स्ट्रेस्फुल है अगर हमारी चॉइस मलत हो तो क्या होगा टीचर तुम्हें लाइफ पार्टनर तभी मिलेगा जब तुम उसे ढूणना रहे हो स्टूडेंट एक बार वापिस कहना आपने क्या कहा टीचर तुम्हें लाइफ पार्टनर तभी मिलेगा जब तुम उसे ना ढूणना तो स्टूडेंट इसका क्या मतलब हुआ ऐसा लग रहा है जैसे नबल अभी कांथ की कोई बात हो मेरे लिए टाइम बहुत जल्दी बीचता जा रहा है मुझे जल से जल्दे एक लाइफ पार्टनर ढूणना है टीचर तुम खुद को फोर्स कर रहे हो किसी को लाइफ करने के लिए डेडलाइन रखकर तुम खुद पर प्रेशर डाल रहे है और इस वज़े से शायद तुम अपनी कि लाइफ अच्छे से ना बिता पाऊ तुम्हें पार्टनर तब मिलेगा जब तुम इसे ढूंडना रहे हो तुम इस रूट को यूज कर सकते हो और यह शायद तुम्हारे लिए काम भी करें लेकिन मैं इसके लिए शोर नहीं हूँ स्टूर्ट तो मैं कैसे एक ऐसे परसन को ढूंड़ू जिसके साथ मैं लव और लाइफ लॉंग पार्टनर्शिप कर पाऊँ टीचर जब तुम जो वो हो वो रहो और खुश रहो और तुम अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए किसी का वेट ना करो यही वो टाइम होगा जब कोई अपने आप तुम्हारी सिंदगी में आ जाएगा एक मीटिंग में शायद तुम अच्छे दोस बन जाओ उसके बाद धीरे धीरे तुम अपनी खुशी और दुख एक दूसरे से शेयर करो और ऐसा ही एक दूसरे से बात करते करते कुछ सालों में शायद तुम यह डिसाइड करो कि अब तुम्हे अपनी लाइफ एक साथ स्पेंड करने है स्टूर्ट हाँ आप इतने साल क्यों कह रहे हैं? कुछ लोग तो वीक्स में ही डिसाइड कर लेते है टीचर मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक दूसरे को लाइक करना और एक दूसरे के साथ लाइफ स्पेंड करने में बहुत वर्ग है शुरुआत में तुम्हे अपने पार्टनर की जिससे तुम लाइक कर रहे हो उसकी सारी चीज़े पसंद आएगे पर जितना टाइम हम एक दूसरे के साथ स्पेंड करते हैं उतनी ही कमियां हमें दिखने लग जाती है और इसी तरह सामने वाले को भी हमारे अंदर कमियां दिखने लग जाती है इस टाइम पर तुम्हें ये डिसाइट करना होता है कि क्या ये कमिया तुम्हें acceptable है और क्या तुम्हारी कमिया उसे acceptable है क्या तुम दोनों उन कमियों के बाद भी खुश रह पा रहे हो और इन सब चीज़ों को realize करने में और decision लेने में वक्त लगता है Student तुम्हें कैसे पता लगाएं कि हमारी values similar हैं या नहीं Teacher इसके लिए तुम्हें दो तरह के convergence को समझना होगा है तुम्हें अपने partner के और खुद के career options goals, ambition और money के बारे में डिसकस करना चाहिए तुम दोनों को चाहिए life से अलग-अलग चीज़ें चाहिए हो मनोग एक को अपने career में बहुत ज़्यादा grow करना हो और वहीं दूसरे को सिर्फ stability चाहिए हो तो कुछ समय बात शायद तुम्हारे बीच problem आनी शुरू हो जाए Student तो हम किसी का point of view कैसे जान सकते Teacher सबसे पहले तुम्हें खुद का point of view समझना होगा तुम्हारे खुद के values का है तुम्हारे लिए क्या ज़्यादा important है और क्या negotiable है जब तुम खुद को अच्छे से समझ जाओगे तब जाकर कहीं तुम दूसरे person की life के बारे में बात कर पा होगे Student अगर मेरे goals जो मैं life से चाहता हूँ वो time के साथ change हो जाए तो हम हमारी सारी life तो एक बार plan नहीं कर सकते न Teacher अब मैं तुम्हें convergence का तूसरा point बताता हूँ वो point है कि तुम अपनी life के बारे में क्या सोचते हो और उसे कैसे जीना चाहते हो तुमारी life को जीने के principle क्या है तुम क्या करते हो और अगर कुछ changes होते हैं तो तुम कैसे रियाक करते हो तुम जैसे हो वैसे क्यों हो student यह तो hard लग रहा है teacher मुझे पता है hard लेकिं तुम खुद सोचो कि तुमारी life के सबसे बड़े questions आसानी से solve क्योंगे partnership में तीसरी और सबसे जरूरी चीज है कि तुम दोनों एक दूसरे को support करो और एक दूसरे का अच्छा जाओ जब ये तीनों चीज़ें तुम्हे clear हो जाएं तब ही समझ जाना कि अब तुम्हारा relation एक normal friendship से बढ़ करें student यह process है तो difficult लेकिन इससे भी difficult है ऐसे किसी को ढूँना जिसके साथ हम ये process स्टार्ट कर क्या हम life partner को dating या matrimonial app पर खोच सकते हैं teacher हाँ शायद लेकिन मैं फिर तुम्हें वही बात काऊंगा अगर तुम desperate होकर उसे ढूँनोगे तो शायद तुम्हारी choices गलत हो जाए जब तुम किसी app पर search करो और फिर उस process में मानो तुम्हें time लग जाए तो तुम जल्दबाजी में शायद अच्छे से किसी को जज़ना कर पब इसलिए इन apps को तुम सिर्फ लोगों के साथ hangout करने में इस्तमाल करो student मैंने ये भी सुनाय कि opposite हमेशा attract करते हैं अगर एक साइड खुद को अच्छे से express नहीं कर पा रहा है तो क्या दूसरा साइड उसे compliment देकर help करेगा या फिर उसका मज़ाक उड़ाएगा अगर एक साइड काफी extrovert है और दूसरा साइड उसके बिलकुल opposite है तो क्या वो दोनों बीच का रास्ता निकाल कर एक दूसरे को समझ पाएंगे student इससे मेरा एक और question है ऐसा important ही क्यो है कि हम एक relationship में होना चाहिए और अगर मैं relationship में नहीं हूँ तो क्या ठीच है human life पूरी relationship के बारे में ही है हम कोई island पतुम नहीं relationship का मतलब सिर्फ love नहीं तुम एक बहुत ही beautiful relationship में खुद के साथ रह सकते हो तुम्हारी family के साथ रख सकते हो और तुम तुम्हारे friends के साथ भी बहुत अच्छा relationship रख सकते हो और अगर तुम्हें love relationship में आना है तो ये पूरी तरीके से तुम्हारी personal choice है कभी भी तुम्हें ऐसा नहीं लगना चाहिए कि तुम incomplete हो और तुम्हें किसी की ज़रूरत है जब तुम खुद को पूरी तरह से complete महसूस कर पाऊ तब जाकर कहीं तुम किसी और की life को अच्छा बना पाऊ student पर अगर मुझे पर love relationship में आने का pressure हो तो मुझे भी love relationship की ज़रूरत नहीं है मैं खुद की company enjoy करना पसंद कर रहा हूँ और अभी मैं शायद ready भी नहीं हूँ love relationship के लिए अब मैं क्या करूँ teacher अगर society के pressure में आकर जल्दबाजी करके relationship में आओगे तब तो वो फक्का ही गलत होगा और अगर तुम किसी ऐसे के साथ हो जिसके साथ रहकर तुम्हें अपने आप ये महसूस होता है कि तुम्हें relationship में आना चाहिए तो समझ जाओ कि वो बिल्कुल सही choice है student हाँ हाँ अब मैं समझ किया कि कोई भी हम पर relationship force नहीं का सकता चाहें वो हम खुदी क्यों ना हो मैं break up से कैसे deal करूँ student मेरा break up हुआ है और मैं बहुत ही बुरे time से गुजरना हूँ मैंने अपनी girlfriend के साथ तीन साल पुराना रिष्टा खत्म कर दिया मैं उसे miss करता हूँ मैं कोया कोय से रहता हूँ किसी भी काम पर focus नहीं कर पाता और अब मैं इससे बहुत परेशान हो चुका हूँ teacher ब्रेक अप को लेकर तुम्हें सबसे बुरी चीज क्याना दिया student अकेला पन ये पता लगाना कि किसी ने तुम्हें कभी बहुत प्यार किया था लेकिन अब वो तुम्हें बिल्कुल भी प्यार नहीं करता इस तच्चाई का सामना करना कि जिस इनसान के साथ तुम कभी बहुत खुश थे अब उसके बिना तुम्हें खुश रहना सीखना होगा teacher मैं तुम्हें सजेस्ट करूँगा कि तुम इन इमोशन्स को रोकने के बजाए इनका सामना करो student लेकिन इमोशन्स मुझे और अकिला और बुरा फील कराते हैं teacher अगर तुम अपनी फीलिंग्स को एकसेप्ट नहीं करोगे और इन्हें अपने अंदर तबाऊगे तो तुम और भी ज्यादा उदास और सेल और अंडर कॉन्ट हो जाओगे तुम्हें उन फोटोस से, उन लेटर्स से, उन मैसेजिस से, उन यादों से गुजरना पड़ेगा वो छोटी-छोटी चीज़ें जो तुम्हें खुश करती थी अपने आपको इस खालीपन के फीलिंग से दूर मत करो student लेकिन मुझे ये खालीपन फील नहीं करना teacher तुम किसी चीज़ से बाहर कैसे निकलोगे जब तुम ये accept भी नहीं कर रहे हो कि वो सच में हो रही है student क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं ये करने के लिए अपने आपको थोड़ा वक्त तूँ teacher बहुत दिनों तक जब तुम उठोगे यही चीज तुम्हारे दिमाग में आएगी लेकिन एक दिन अपने आप चली आएगी तुमाज चाहें जो भी फील करेंगे एक दिन वो सब गायब होई ही जाएगा student सच कहूं भली ब्रेक अप ने मुझे हर्ट किया लेकिन उस इंसान की यादें अभी भी मुझे सुकून देती है जिससे मैं दूर नहीं होना चाहता teacher यही लाइफ का सच है जो दुख और खुशी दोनों देता है हम move on कर जाते हैं सब move on कर जाते हैं हम अपनी लाइफ में तब भी move on कर जाते हैं जब हमें पता है कि कुछ लोग हमारी सिंदिगी से चले गए student यह कितना डरावना है लेकिन फिर भी शांती देता है teacher यह इसलिए डरावना लग रहा है क्योंकि जिसे हम जानते हैं हम उसमें सुकुन डूंते हैं हम उस relationship को जानते थे हम उस experience को जानते थे हम उन उतार चड़ाव को जानते थे और अचानक उस relationship के बिना हम अंजान मन जाते हैं हम ये भी नहीं जानते कि क्या हमें कोई और मिलेगा हम ये भी नहीं जानते कि हमें आगे क्या करना है, कैसे करना है सच ये है कि हम अपनी खुशी का जरिया खुद बनने की बजाए खुद को खुश रखने के लिए उस relationship पर निर्भा रहते हैं Student हम, ये सच बहुत कड़वा सच है Teacher मैं चाता हूँ कि तुम इस बारे में ग्याराई से सुझे तुम एक relationship में रहकर भी अकेले होते हो क्योंकि तुम्हारे लिए प्यार इस बात पर डिपेंड करता है कि कोई दूसरा तुम से आकर ये कहे कि वो तुम्हें प्यार करता है Student क्या इसलिए लोग खुद को समय देने की बजाए जल्दी से दूसरे relationship ढूनना चाहते है या उस इंसान को वापिस चाहते है Teacher सारे relationship जब खत्म होते है तो हमें ऐसा ही फील होता है जैसे हमने कुछ खो दिया है अलकि जब तुम उसे शुरुआती दोर से गुजरते हो तब तुम्हें ऐसास होता है कि जब तुम अपने आपके एक अच्छे दोस बन जाओगे तब तुम अपने आपको दूसरों से अलग बाओगे तुम्हें खुश रहने के लिए दूसरों के साथ की जरूरत नहीं तुम्हें खुश रहने के लिए relationship नहीं चाहिए बलकि एपनी खुशियां किसी और से share करने के लिए relationship चाहिए लेकिन मेरे breakup ने मुझे भी guilty फिल करवाय मैंने अपनी girlfriend से इसे लिए breakup किया क्योंकि ये बहुत ही toxic relationship था और मुझे सुकून चाहिए था हाला कि break up के बाद मुझे सिर्फ उसके साथ बिताए खुशी के पल याद वो emotional उतार चड़ाव नहीं Teacher एक खुश मिजज इंसान तुम्हें कभी अपने लिए दुखी फील नहीं कराएगा तुमने अपना सब कुछ इस इंसान को दे दिया है और उसने वो accept भी किया है कि हम सब के पास अपना best देने की boundary होती है Student क्या इसका मतलब यह है कि मुझे इस toxic relationship से बाहर निकलने के लिए guilty feel नहीं करना चाहिए भले ही relationship में प्यार भी था Teacher तुम खुद इस सवाल का जवाब जानते हो Student लेकिन मैं guilt और अकेलेपन को साथ में कैसे manage करूँ Teacher यही वो जगह है जहां journaling अपनी ताकर दिखाते है जहां तुम अपनी emotions को कागस पर उतारते हो जब तुमने उस इंसान की toxicity सबसे ज़्यादा feel की जब तुम्हें उसकी हुई चीजों से प्यार हुआ जब सब कुछ होते हुए भी तुमने अकेला महसूस किया जब सिर्फ उसके messages से तुम्हें सुकूर मिला एजर्नल तुम्हारे daily emotions और experiences का सामना करने में तुम्हारी मदद करेगा अच्छे और बुरे दूनो especially बुरे emotions के समय क्योंकि तुम्हें ये याद रखना है कि तुम्हें ब्रेक अप क्यों किया student तो मेरे emotions को नोट करना मेरे लिए एक reminder है था कि मैं reality में वापिस आ सकूँ है ना teacher बिलकुल ठीक क्योंकि अभी तुमारे मन में सिर्फ उसका साथ पाने की इच्छा है ये सब भूल चुका है कि उसके साथ रहने से तुम्हें क्या फील होता है student एक बार मैं इन emotions को भूल जाओं तो मैं क्या उसे miss नहीं करूँगा teacher देखो जब तुम अपने आपको फ्यार करने से नहीं रोपते हैं तो उसे miss करने में कोई बुरा है नहीं है ये हो सकता है कि तुम्हें एक इंसान के तौर पर उसे पसंद करो लेकिन तुम्हें उसके साथ relationship पसंद नहीं और इसलिए तुमने उससे दूरी बनाने का सूचा student इसका मतलब अगर ये emotions temporary हैं तो मुझे उन पर based कोई permanent decision नहीं लेना चाहिए एना teacher अब मैंने तुम्हें अच्छे से समझा दिया मैं अपनी boundaries कैसे तैक करूँ student मुझे अपनी boundaries तैक करने में सच में बहुत मुश्किल होती है हम सब एक boundaries चाहते हैं लेकिन फिर भी बहुत मुश्किल से ऐसे लोग मिलते हैं जो हमारी boundaries की इज़त करते हैं ऐसा क्यों होता है teacher इसके बहुत गहरे कारण है जिने हमें uncover करना है लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि हदें इतनी जरूरी क्यों है ये इसलिए जरूरी है क्योंकि दुनिया कैसे चलती है इसकी समझ हर किसी की अलग होती है जैसे तुम्हारे किसी दोस्त को जोर से हसना पसंद है अगर तुम्हें भी जोर से हसना पसंद है, तो यह अच्छी बात है, लेकिन अगर तुम्हें यह पसंद नहीं है, तो तुम्हें यह रूड लगेगा, यह ना गलत है और ना ही सही, यह बस हमारी पसंद है, और कुछ पसंद पर विचार नहीं हो सकता, मैं इन्हें ही boundaries कहता Student, क्या हम इने opinion का फर्ग भी कह सकते हैं? Teacher, ये opinion का फर्ग ही है इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये एक दूसरे इंसान के opinion पर effect किये बिना भी exist कर सकते हैं Student, ये कैसे मुम्किन है? जब हम अपनी boundaries टै करते हैं और उनकी इज़त करते हैं तो हम दूसरों को भी उनकी boundaries टै करने और उनकी इज़त करने के लिए होसला देते हैं Teacher, जैसे एक घर की boundary होती है हर घर में members का private space होता है जहां वो अपनी आदत बनाते हैं ऐसा करके हम दूसरों के घर को भी बिना किसी को disturb किये अपने physical boundaries बनाने के लिए allow करते हैं लेकिन वो दूनों एक दूसरे से मिलते हैं एक दूसरे से बाते करते हैं और उनकी हदे भी तै रहती है Student, मतलब boundaries दूसरों को भी space देती हैं Teacher, सहीखा इसलिए relationship में भी boundary बहुत ज़रूरी है लोग एक दूसरे को प्यार करते हैं लोगों के उनके perspective और priorities अलग-अलग होती है Student, हमें अपनी boundaries तै करना कैसे शुरू करना चाहिए Teacher, ये समझने से शुरू होता है कि कौन सी बात करने में तुम्हें मुश्किल हो रही है क्योंकि जब तुम उन लोगों के साथ अपनी हदें तै कर रहे होते हो जैने तुम प्यार करते हो चाहिए वो तुम्हारे दोस्त हो, तुम्हारे partner हो या तुम्हारे parents हो तो तुम लोगों से ये कह रहे होते हो कि ये वो जगाए जहां तुम्हारा दखल खत्म होता है अगर कल्चर की बात करें तो ये कुछ ऐसा है जो ज़ादातर सुनने को नहीं मिलता कुछ ऐसा जो अच्छा नहीं लगता और हम सब ने इसके नतीजे देखिए हमें इंपोर्टन्स नहीं देना क्योंकि हमने उनके अंका ही बात पहले से ही समझ लिए हमारी बाउंडरी इसको पार करने से वो वलत नहीं हो जाती क्योंकि वो जानते ही नहीं है कि ये एक्जेस्ट भी करती है स्टूडेंट हाँ, मुझे ऐसे कुछ किस से याद है जब लोगोंने मेरी boundary को पार किया और मैंने उनसे expect कर रहा था कि वो मेरी boundary की इज़त करेंगे Teacher हम अपने आपको हमारी सोच से जानते हैं दूसरी लोग हमें हमारे action से जानते हैं अगर हमारे action इस case में बाचिये दूसरों को यह नहीं बताएंगे कि हमें क्या चाहिए क्योंकि वो तुमें इतना प्यार करते हैं तो वो यह सब समझते हैं कि तुम उन्हें वो हर चीज़ बताओगे जो तुमें चाहिए Student लेकिन मैं अपनी भादों को लेकर इतना सखत नहीं हो सकता कुछ चीज़े मेरे लिए ज़रूरी हो सकती है लेकिन कुछ चीज़ों के लिए मैं अज़र्स कर सकता हूँ क्या ये पॉसिबल है कि कुछ जगा पर मैं बिल्कुल भी कॉंप्रमाइज नहीं करना चाहता और कुछ जगा पर थोड़ा बहुत अज़र्समेंट धीक है टीचर बिल्कुल इसी तरहें हदे काम करती है ये खुद से प्यार और किसी दूसरे इंसान से प्यार को बैलन्स रखती है क्या आप मुझे इसके कुछ एक्जांपल दे सकते हैं जैसे तुम्हें पॉलिटिक्स और रीजिन के बार में कोई बात नहीं करने इस बाउंडरी पर कोई विचार नहीं हो सकता है या पिर तुम ऐसे इंसान के पास नहीं रहना चाहते हो जो दूसरों की इज़त ना करे ये भी एक ऐसी बाउंडरी है जिस पर विचार नहीं कर सकते तुम इन हदों पर किसी भी रिलेशन्शिप में इस बाउंडरी है जिस पर विचार किया जा सकता है तुम्हें वक्त पर पहुंचना पसंद है लेकिन दूसरे इंसान वक्त पर नहीं पहुंचते तो उस रिलेशन्शिप को तोड़ने का ये कोई कारण नहीं होगा इसमें तो सेल्फ अवेनर्स की बहुत अच्छी समझ चाहिए यहीं हमें से ज्यादतर लोग लड़ खडाते हैं हमें से ज्यादतर लोगों को पता नहीं होता है कि उन्हें क्या चाहिए फिर भी हम इस उमीद में रहते हैं कि लोग उस चीज की इज़द करें कि हमें क्या चाहिए स्टूडेंट मैं समझ सकता हूं कि सब के बेस्ट देने के बाद भी रिलेशन्शिप इतने कॉम्प्लिकेटिट कैसे हो जाते है यह मुझे बिग बैंग थेरी के लीड कैरेक्टर की याद दिलाता है जहां वो एक रूममेट अग्रीमेंट बनाता है उसका रूममेट होने के लिए क्या क्या करना चाहिए और क्या नहीं यह कितना स्टूबिड और फ़नी लगता है न लेकिन सच में यह ऐसे अग्रीमेंट बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं वो उन रिलेशन्शिप्स के लिए काम करते हैं जिने हम जुनते हैं हमारी फैमली के लिए वो रिलेशन्शिप्स जो हम नहीं चुनते हैं बाउन्टरी के कॉंसेप्ट उनके लिए हमेशा एक मज़ा के तरह होते हैं मैं अगरी करता हूँ कि फैमली में हदे तै करना बिल्कुल भखवास लगता है, लेकिन कोशिश करना में क्या जाता है। अगरे काम नहीं करता और तुम्हें लगता है कि बाउन्टरी तै नहीं होने से तुम्हारा नुकसान हो रहा है, तो तुम्हें फानेंशली मजबूत होकर वहाँ से चले जाना चाहिए। कभी-कभी फैमिली से अलग होना ही आपके रिलेशन्शिप को बचाने का तरीका नहीं जाता है। स्टूर्ट, इसका मतलब बाउन्टरी कोई सेल्फिश डिमाड नहीं है? ठीच है, अगर अच्छे से समझी जाए तो ये हमारे सेल्फिश नहीं होने के कारण बन सकती है, है न? अब मैरे तुम्हें अच्छे से समझा दिया है। मैं एक टॉक्सिक फ्रेंड से कैसे डियल करूँ है? ठीचर, असल में कोई भी किसी कारण से टॉक्सिक नहीं बनता। ना चाहते हुए भी कुछ लोग हमारे लिए नुकसान दायक बन कर सब कुछ खत्म कर देते हैं। स्टूडेंट, ऐसा क्यों होता है? ठीचर, हम सब उन लोगों से अट्रैक्ट होते हैं जिनके पास सब नहीं होता जो हमारे पास होता है। सिर्फ फिजिकल चीज़े ही नहीं बलकि परसनालिटी में भी किसी नए इंसान से मिलने का एकसाइटमेंट, उनसे जान पहचान बढ़ाना, उनसे फ्रेंडशिप करना, ये सब उस इंसान की सचाई जानने में मुश्किल पैदा करते हैं। वक्त के साथ साथ उस इंसान की सचाई बाहर आने लगती है। वो एमोशन जो रिलेशन्शिप में पैदा होता है, वो इस बांड को टॉक्सिक मनाता है। स्टूडेंट, तो मैं इससे कैसे डील करूँ। टीचर, कोई भी फ्रेंशिप जो तुम्हें हाम करती है, चाहे एमोशनली, फिजिकली, मेंटली या फिर साइकलोजिकली, ये एक फीलिंग है जिससे तुम गुजरते हो। वो फीलिंग तुम्हें अपने अंदर झाकने और खुद को एक्स्प्लोर करने के लिए कहती है। क्या यही वो चीज है जो मुझे डिस्टर्ब कर रही है? मुझे क्या प्रोटेक्ट करना चाहिए? मेरे लिए ये इतने इंपॉर्टन्ट क्यों है? मेरे किस हिस्से की तरफ ये इशारा कर रहा है? रिलेशन्शिप में जो टॉक्सिसिटी हम फील करते हैं, वो हमारे लिए एक उपिश्यूनिटी की तरह है। जिससे हम समझें कि हमारा खुद से रिलेशन्शिप कैसा है। इस कॉन्वसेशन के बाद तुम्हारे मन में सवाल है। स्टुडेंट, किसी और की टॉक्सिसिटी मुझे खुद के बारे में क्या बता पाएगी? टीचर, डिफिकल्ट सिचुएशन हमें कभी टेस्ट नहीं करती, वो हमें रिवील करती है। जैसे तुम हैपिनिस के बारे में सोचो, माने तुम अपनी वैलियूस की वज़े से खुशो, अगर कोई तुम्हें उनकी हैपिनिस के लिए रिस्पॉंसिबल कहता है, तो इसका मतलब हुआ के तुम्हारी उनके साथ रिलेशन्शिप टॉक्सिक है। जब तुम खुद के बारे में इस बात को नहीं समझोगे, तुम्हें कभी रियलाइज नहीं होगा कि किसी का बिहेवियर कैसे रिलेशन्शिप को टॉक्सिक बना देता है। इसका मतलब लोग टॉक्सिक तब बनते हैं, जब उनकी नीट्स फूरी तरहें से पुल्फिल ना हूँ। क्या मैं सही कह रहा हूँ। टीचर, क्या ये सच नहीं है? कोई भी सुबह उटकर ये नहीं सोचता कि आज मैं किसी का दिन खराब करूँगा। स्टूडन्ट, क्या कोई और तरीका है जिससे हम इस नीट्स वाली प्राब्लम का सिलूशन निकाल पाएं। टीचर, एक बार तुम्हें पता चल जाए कि रिलेशन्शिप्स की टॉक्सिक होने की वज़े क्या है? तो तुम आसानी से कॉन्वेसेट करके उससे सॉल्व कर सकते हो। तुम बैठ के उनसे बात करो और उन्हें बताओ कि तुम्हें क्या फील हो रहा है। स्टूडन्ट, ये कॉन्वेसेशन कैसे होगा? टीचर, ये एक सचा कॉन्वेसेशन होगा जिसमें तुम और तुम्हारा फ्रेंड डिसकस करोगे अपनी प्राब्लम्स, ना तुम कंप्लेन करोगे, ना कोई सिलूशन दोगे, तुम बस सिंप्ली शेयर करोगे जो तुम फी और फिर तुम मूवाउन करने की सोचोगे, अगर तुम में से कोई एक चेंज ना होना चाहे तो, तो तुम थोड़ा टाइम देकर और बात कर सकते हैं, ये शायद ना होगा, लेकिन इसमें कोई न कोई सिलूशन तो मिली जाएगा, स्टूडन्ट, मेरा क्वेस्चिन और है जब भी हम कोई नई फ्रेंशिप स्टार्ट करते हैं, तब वो टॉक्सिक नहीं होती, टाइम बीतने के साथ ही हमें रियलाइज होता है कि प्रॉब्लम शुरू हो रही है, क्या क्यों रास्ता है, जिससे हम ये जान पाएं कि फ्रेंशिप टॉक्सिक होगी या नहीं, तीच जैसे आपने कहा था कि हम पहले बात करेंगे, और फिर अगर सिलूशन नहीं निकलता, तो मूव आउन, टीचर, अगर हम छोटी-छोटी बातों पर मूव आउन करें, तो ये भी हमें परिशान करतेगा, हमें experience से सीखना होगा, जैसे हमें पता होता है कि कौन हमें क्या धोक दे रहा है, लेकिन अब ignore करते हैं, हमें हमारी घलतियों से सीखना चाहिए, student, ये तो बहुत ज़्यादा काम है, teacher, ये काम तो तुम्हें करना ही पड़ेगा, और कौन कर सकता है तुम्हारे इलावा, student, अब एक बात और बताएए, अभी तक कि हमारे conversation में पता चला है कि problem सा मुझे पता चल जाएगा, तो उसके बाद मुझे क्या करना होगा, teacher, तो खुद को याद दिलाओ, कि तुम इस friendship में आए क्यों थे, शायद इसलिए क्योंकि तुम इसमें खुश थे, तो तुम अब हर वो काम करो, जिससे तुम्हें बापस इसमें खुशी मिले, इससे तु student, अब मैं हर चीज अच्छे तरह से समझ गया, कैसे friendship वापस सही करनी है, एक तरीका है move on, दूसरा है कि मैं खुद को सुधार हूँ, teacher, एक दम सही कहा, मैं patience कैसे develop करूँ, student, मुझे मैं patience की कमी है, मुझे सारी चीज़े अभी चाहिए, teacher, तुम किसी को जानते हो जो patient हो, student, student, मेरे parents बहुत शानत है, मेरे पिता घंटों तक WhatsApp नहीं चेक करते, और मेरी मा को कोई फरक नहीं पड़ता अगर product एक दो दिन लेट हुआ है, पर मुझे अगले 15 मिंट में वो चाहिए, मुझे लगता है कि वो बहुत ही peaceful life जी रहे हैं, वो इतने patient कैसे हैं, teacher, जब तुमार और सबजीयों के लिए भी लाइन में लगना पड़ता था, उन्हें interstate और international call करने से पहले book करने पड़ते थे, गाड़ी, scooter और घड़ी खरीदने के लिए भी महिनों सालों की waiting रहती थी, तो उन्हें पता है कि wait के से क्याते हैं, student, हम, तो patient सुन में पहले से ही था, पर क्या ये मेरी गलती है कि मैं ऐसे टाइम में पैदा हुआ जब सब कुछ इक click पर मिल जाता है, teacher, मैं तुम्हें समझ सकता हूँ, ये तुम्हारी गलती नहीं है, पर जो तुम्हारी गलती नहीं वो तुम्हारे जिम्मधारी भी है, तुम्हें patience पहले से भी नहीं था, पर इसका म पतलब यह नहीं कि तुम उसे सॉल्फ भी नहीं करोगे स्टूटेंट अच्छा तो मुझे पेशन्ट जबरदस्ती बनना पड़ेगा तीचर तुम ऐसे बोलोगे तो जबरदस्ती ही लगेगा तुम्हें चीजों का वेट करना सीखना होगा स्टूटेंट कैसे तीचर बेसिक नहीं चाहिए होगा अगर तुम्हें भूक लगी है तो अभी और मत करो साट मिरिट वेट करो और फिर खुद से पूछो क्या तुम्हें अभी भी भूक लगी है बहुत हाई चांसे दें कि तुम खाने को बस एंटरेंट की तरह देख रहे हो स्टूटेंट क्या किसी चीज चीज के आने का वेट करने से तुम अनकॉंशेसली चीजें जल्दी होने की इच्छा में मेंटली लड़ते हो जैसे जैसे तुम मसल बिल्ड करते हो वैसे वैसे तुम लोगों के साथ भी पेशेंट होने लगते हो और चीजें तब नहीं होती जब तुम चाहते हो Student, ये plan practical तो लगता है, पर क्या कोई और रास्ता नहीं? अगर दुनिया इस तरहें बनी है जो हमें हर चीज का reward तुरंट दे दिये, तो मैं क्यों flow के against जाऊंगा? Teacher, तुम flow के against नहीं जा रहे हो, तुम जिन्दगी को समझने के सही flow में जा रहे हो, जो कहता है कि जिन्दगी में अच्छी चीजने टाइम लेती हैं, अच्छे दोस धूरने में टाइम लगता है, meaningful relationships बनाने में भी टाइम लगता है, जॉब में successful होने में भी टाइम लगता है, जिन्दगी को compound interest की तरह सोचो, तुम इसमें जो भी consistently डालोगे, उन सब चीजों को बढ़ा देगी ये, student, पर ये काम करता कैसे है, मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि कुछ नहीं हो रहा है, तो मेरा दिमाग तुरंत rewards मांगता है, teacher, हमें ऐसे ही design किया है, हमें आसान चीज़े जाहिएं, जो हमारी सरूरत तुरंत पूरी करते, लेकिन एक बार हमें वो मिल जाएं, फिर भी हमें satisfied feel नहीं होता, फिर हम उसे और चाहते हैं, और ये cycle चलती रहती है, एंड में तुम्हें अपने दिमाग के basic instinct से लड़ना पड़ेगा, जो आराम चाहता है, उसे likes, comments, social media प इच्छा को मना किया है, जिसने बड़े pleasure का वेट किया है, और छोटे pleasure को छोड़के वो life में कुछ बड़ा हासल कर पाया है, student, तो इतने सारे successful लोग हसल कल्चर को बढ़ा चड़ा कर क्यों बताते हैं, हमेशा काम करते रहो, हमेशा लड़ते रहो, हमेशा सोचते रहो, हमे तुम्हें पता है कि क्या होना चाहिए, तो उसे सही तरीके से करो, उसमें impatient रहो, लेकिन वो क्या result देगा, उसमें impatient मतो, क्योंकि हो सकता है कि वो beach फूल बनने में time ले, student, अच्छा, अब समझा, हो सकता है, continuous मेहनत का result आने में कैसा लग जाए, impatience मेहनत के लिए रखो, results के लिए नहीं, teacher, हाँ, बिल्कुल, मैं एक sleep routine कैसे बनाओ, student, sleep को इतनी importance क्यों दी जाती है, मैं जवान हूँ, मुझे सिंदिकी खुल के जीनी है, कभी-कभी सोना भी नहीं है, teacher, अपने बच्चमन में एक बार वापिस देखो, जब तुम बहुत छोटे थे, तब तुम्हार सोने का time, खाने का time, खेलने का time fix था, जैसे ही बड़े हुए, तुम्हारा school का time, घर पे self study का time, खेलने का time, सोने का time fix था, तुम्हें क्या लगता है, वो routines तुम्हारे लिए क्यों थे, student, मुझे वो routines कभी पसंद नहीं है, teacher, मैं समझता हूँ, लेकिन उन routines ने तुम्हारे लिए क्या किया, student, वो ध्यान रखते हैं कि मैं सारी चीज़ें करूं, खेलना, खाना, सोना और पढ़ाई, teacher, यही routine की ताकत है, तुम भले ही उसे बिलकुल पसंद नहीं करते, पर जो results वो देते हैं, वो तुम्हें पसंद है, यही सब एक अच्छे sleep routine से होता है, कोई भी routine follow नहीं करना चाहता, लेकिन उसके results सबको पसंद आते हैं, दुनिया जवान है, दुनिया सुनहरी है, यह cool दुनिया सोती भी नहीं, इसके अलावा, biologically हमें नीन चाहिए, नीन, जो हमारे दिमाग और शरीर को सही तरीके से ठीक करे, student, पर क्या हमें spontanity के लिए जगा नहीं बनानी चाहिए, teacher, मैं agree होता हूँ, बस meaningful रहो और randomness और spontanity में confused मत हो, spontanity हमें creativity की तरफ ले जाती है, जिसके लिए हमें जगा बनानी चाहिए, पर एक schedule ना होना, particularly एक sleep schedule, तो ये काम के नाम पर हुद को धोका देना होता है, student, यह अलग कैसे है, और क्या हम spontanity को schedule कर सकते ह सोचो कि तुम अपना सारा काम करके रोज एक पार्क में जाते हो, बिना अपने फोन के आराम करने, यह तुम्हारा रूटीन है, तुम 100% sure हो कि तुम एक ही चीज के बारे में रोज नहीं सोचो के, वो random होगी, ऐसे हम spontanity को schedule करते हैं, एक रूटीन बना के, लेकिन जब स्लीप रूटीन से ये ठीक हो जाएगा, ठीचर, एक अच्छा स्लीप रूटीन तो foundation है, उन चीजों का जो तुम बाकी पूरे दिन में करते हो, एक अच्छा स्लीप रूटीन शुरू होता है, टाइम पर सोने से, हफते के हर दिन, तुम अपना दिन प्लान करो, तुम अप आपको आराम करने की जरूरत है, स्टूडेंट, हाँ, ये तो सही बात है, अच्छा, अगर मैं कुछ दिन लेट हो जाऊं काम के कारण तो, ठीचर, ऐसे दिन बहुत कम होने चाहिए, वरना वो ही तुम्हारा दिन इस्तमाल कर लेंगे, स्टूडेंट, हम, ये तो सच है, तुम सोने जाने से पहले 30 से 60 मिनिट क्या करते हो, स्टूडेंट, मैं अक्सर सोने से पहले एक घंटे में यूट्यूब पर रील्स या फिर नेट्फलिक्स देखता हूं, ये अराम करने में हेल्प करते हैं, ठीचर, और ये बताते हैं कि तुम्हारी स्लीप साइकल कुछ स्टूडेंट, सौरी, ठीचर, तुम्हें होना भी चाहिए, फुद से, जब तुम कुछ ऐसा देखते हो, जो तुम्हारे सेंस को स्टिम्यूलेट करता है, जब तुम्हारी बॉड़ी को कोई सिग्नल नहीं मिलता रिलाक्स करने का, बलकि तुम उसे एमोशन्स देते हो, ज सूने से कम से कम साथ मिनिट पहले कोई भी स्क्रीन से कांटाक्ट ना रखो, अपनी बॉड़ी को शांत करो, अक्टिवेट नहीं, स्टूडेंट, अगर सूने जाने से पहले मैं फोन नहीं इस्तिमाल करूँ, तो फिर क्या करूँ, ठीचर, कुछ भी, जिससे तुम्हारे स अक्टिव ना हो, किताब पढ़ना एक बहुत अचा रास्ता है, पर सही किताब, थ्रिलर नहीं, कहानियों वाली भी नहीं, और नहीं बहुत बड़ी फिलोसिफिय, इसके बजाए खविताएं, सिंपल कहानियां या जर्नलिंग, या सॉफ्ट म्यूजिक जो तुम्हें आरा इसा करने से हमारा दिमाग और शरीर इंबैलनस्ट हो जाता है, हम फिर सेल्फ इंफ्लिक्टड अर्जिंसी में ही रहते हैं, धीरे धीरे उठो, जैसे उठके एक गलास पानी पीना, या कोई मंत्र पढ़ना, या फिर सिर्फ सुभई की हवा खाना, अच्छा, तो रात को अच्छे से सुने के लिए हमारा दिन भी अच्छे से शुरू होना चाहिए, ठीचर, पूरा दिन कैसा जाएगा, उसके लिए दिन की शुरुआत कैसी है, वो ज़रूरी है, स्टूदेंट, मुझे पता है, आप जो कह रहे हैं, वो सही है, लेकिन जब पता है, स्टूदेंट, क्या ऐसा हो सकता है, कि वो दोस्त हामफुल हो, क्या वो मुझे मेरे लिए ही बुरा फील करवा सकते हैं, ठीचर, अब तुम खुद इतने समझदार हो, कि सवाल का जवाब तुम खुद दे सकते हो, हम्, स्टूदेंट, एक और चीज़, मुझे टा अलाम लगाया, ठीचर, और कुछ दिन तो वो काम किया, पर कुछ दिन बाद तुम वापिस आठ बजे उटने लगे, स्टूदेंट, क्या ये इतना ओव्यस था, ठीचर, ये ओव्यस है, क्योंकि सब यही गलती करते हैं, सब लोग एकदम से रूटीन बदलते हैं, हमारी ब बड़ी दस मिनिट का फर्क नहीं नोटिस कर पाएगी, स्टूदेंट, फर ये तो पहला स्टेप है, टीचर, ये तीन हफ्तों तक करो, फिर तुमारी बड़ी को आदत पढ़ जाएगी, एक बार आदत बन गई, फिर एलाम साथ-चालिस पे सेट कर दो, तीन हफ्ते, इसको अडॉप्ट कर लेंगी, स्टूदेंट, क्या ये सच में काम करता है, टीचर, मेरे लिए काम किया, साथ बजे से अब मैं चार बजे उठता हूँ, स्टूदेंट, और आपको कई साल लग गया हूँग यहां तक पहुँचने में, और आपको फर्क नहीं पड़ा, क्य स्टूदेंट, मैंने बहुत कोशिश की एक अच्छी आदत बनाने की, जैसे जिम जाना, सही खाना-खाना, मेरे पैरंस को कॉल करना, पर फिर भी पेलो गया, क्या कोई सीक्रिट है अच्छी आदत बनाने का, टीचर, हाँ एक सीक्रिट है अच्छी आदत बनाने का, पर उस इसी चीज होती हैं जो जब तुम बार-बार करते हो तो तुम्हारा दिमाग उसे autopilot पर करने लगता है स्टूटेंट तो हमें खुद को उस लेवल पर लाना पड़ेगा जहां हमें जो भी काम करने के इच्छा करे वो एक आदत बन जाए थाकि वो हमारे दिमाग के लिए करना असान हो है न तुमने सही का आदत बनाने का एक तरीका है कि तुम उसे धीरे धीरे आदत बनाओ और त करें आठ बजे तो तुम वो कैसे बना पाओगे स्टूटेंट मैं रोज सुबह पांच बजे का अलाम लगाऊंगा तीचर वो कितनी बार हेल्प करता है स्टूटेंट दो दिन तक हेल्प करता है धीसरे दिन में वापिस सवार्ट पे आ जाता हूं तीचर ऐसा इसलिए होत करेगी मेरे उठने की टाइम में इतना बड़ा चेंज है तीचर तभी तो तुम अपने दिमाग और बॉड़ी को ट्रैक करते हो ताकि वो छोटी-छोटी चेंजिस करें ताकि उसे कम से कम एनजी यूज करनी पड़े आदत जो बड़े रिजल्ट देती है उसकी शुरुआ चोटी ही होती है क्योंकि वो प्लेजर का रिजल्ट होती है प्रेशर का नहीं स्टूडेंट वो कैसे करते हैं तीचर अगर तुम अभी आट बजे उठते हो तो अपने अगले दिन का अलाम साथ-पचास का लगाओ हमारी बॉड़ी इतना छोटा चेंज देखी नहीं पाए धीरे-धीरे समय के साथ तुम खुद नहीं आदत को अडॉप्ट कर लोगे और एक दिन अपना गोल अचीव कर लोगे वो भी बहुत कम मुश्किल के साथ है स्टूडेंट इस लॉजिक से मुझे पांच बज़े उठने के लिए पूरा एक साल लग जाएगा तीचर तुमन मुझे बहुत बड़े चेंजेज भी नहीं करने हैं तीचर इंटेंसिटी से जाथा कंसिस्टेंसी ज़रूरी है स्टूडेंट पर आज ही कुछ बड़ा शुरू कर दूं तो उसमें क्या गलत है तीचर हमारे पास एनेजी नहीं होगी उसको अगले दिन वापिस करने की उसमें कंफड़ेबल फील करेंगे क्योंकि याद रखना तुम्हारा दिमाग तुम्हें सारे बहाने देगा एनेजी बचाने के लिए स्टूटेंट मान लीजे मैंने ये पूरा कर लिया तो क्या ये काफी है और मैं आगे बढ़ने का मोटिवेशन कहां से लाऊं मले वो जोटे स्टेप्स में हो तो क्या मेरे दिमाग को पता नहीं चलेगा अगर दिमाग इतना स्मार्ट है तो उसे पता चलेगा इसलिए तुम उसे मोटिवेट करने के लिए एक एलिमेंट जो है सेंस अफ प्रॉग्रेस इसे ऐसे देखो तुम्हें एक अच्छी आदत बनाने में दिक्कत क्यों हो रही है कुछ पाने के लिए ही हो रही है जैसे त करना चाहता हूं मेरी क्लास सोबेट 6 वजे होती है तो मुझे जल्दी उठना पड़ेगा क्लास रठेंड करने के लिए ठीचर बहुत अच्छे तुम्हारा कोई गोल है हम सब का होता है बिना किसी गोल के कोई आदत नहीं बनती तुम्हारा काम है कि तुम अपने गोल की त से जाधा और अच्छा तुम सीख चुके होगे स्टूडेंट भरादत गोल्स को नहीं रिप्लेस कर सकती तीचर मैं कहूंगा कि उन्हें करना चाहिए स्टूडेंट पर क्या गोल्स समय मोटिवेट करने के लिए ज़रूरी नहीं तीचर मुझे लगता है गोल्स तुम्हें भी लगता है पर क्या बता कि तुम उस टाइम अपना बैसना दे पायों यह दोनों एक्स्रीम इमोशन्स का हमें पता नहीं चलता मुझे लगता है कि अक्सर हम अपने सपनों को ही अपना गोल बना लेते हैं मैं तो फिर भी आड़क का फैन सही चीज कंसिस्टेंटली से करो हर बार थोड़ा बहतर होते रहो जब तुम्हारा मन ना हो करने का तब भी उसे करो और देखना तुम एक दिन वहाँ पहुँचोगे जहां तुमने कभी सोचा भी नहीं था स्टूडेंट यह कितना गोल है यह मैंने देखा है कि जब मैं कोई गोल सेट नहीं करता भले वो पढ़ने में हूँ या हर राज जर्निलिंग करने में मैं उन चीजों में और अच्छा होता जाता हूँ जिसमें मेरा कोई एंड गोल नहीं होता मैंने पिछले एक साल में इतनी सारी बुक पढ़ ली जितनी मैंने सोचे भी नहीं थी और इतने वर्ट्स लिख लिए जितने किसी नॉर्मल बुक में भी नहीं होते टीचर मैं सप्राइज नहीं हूँ स्टूडेंट और अगर हम ऐसे इंवाइन्मेंट में रहते हूँ जहां वापस वही पुराने मोड में जाने की इच्छा बढ़ती हो मैं उसे दूर करने का मोटिवेशन कहां से लाँ टीचर सबसे जादा मोटिवेटिट इंसान वो है जिसको ये सारी नेगटिव चीज़ें कुछ करने से नहीं रोक सकते सोचो तुम्हें फिट हो ना पर तुम सुबह उठके खुच से कहते हो कि नहीं मुझे नीचे जाना पड़ेगा फिर जिम जाना पड़ेगा मुझे शर्म आती है और अगले हफते बाहर भी जाना है तो अगले हफते आने के बाद शुरू करूंगा और कल राट ठीक से सो भी नहीं पाया तो अभी जो है सो जाता हूं इस साब बहान है, क्या पता तुमने घर पे ही वेट मांग लिया तो, क्या पता तुमने ऑनलाइन क्लासेश के लिए रेजिस्टर कर दिया तो, क्या पता तुमने बहाने हटाने की कोशिश की तो, खुद को एक अच्छी आदत डालने के लिए मोटिवेट करने के बजाए उसको खुद के लिए आसान बनाओ सिगरेट छोडने के लिए घर से सारे सिगरेट निकाल दो अगर तुम्हें चीनी कम करनी है तो कोडरिंज छोड़ दो अगर तुम्हें फालतू नहीं खाना है तो खाना बंद कर दो सारे distractions को हटा दो जो भी तुम्हारे और तुम्हारी आदत के बीचार है स्टूडेंट अच्छा अच्छी आदत का एक और फायदा है कि मैं अपनी उमीद से जादा कर सकता हूँ और ये सब distractions हटाने से शुरू होता है क्यूंकि मैं कर सकता हूँ teacher हाँ, बिलकुल मैं और self-aware कैसे हूँ student आपको आपके thoughts की इतनी clarity कैसे है मैं आपके जैसा बनना चाहूँगा teacher thank you self-awareness का मतलब है उन चीज़ों का ध्यान रखना जो तुम कर रहे हैं नहीं जब तक तुम्हें पता नहीं जिलेगा कि तुम कोई चीज़ क्यों कर रहे हो तब तक तुम उसे बदल नहीं पाओगे student ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है पर इसको life में apply कैसे करे teacher मैं अपने failure के बारे में सोचता हूँ हर कोई दुनिया में fail होता है हर कोई successful नहीं होता ऐसा क्यों बूलते हैं कि failure ही success करास्ता है क्योंकि जो successful हुआ है वो fail होने के बाद ही हुआ है जल्दी आगे बढ़ने के बजाए रुक के बहुत सारे सवाल करो जो मैं सोच रहा था वो सही था पर वो सही नहीं है जो मैंने सोचा था वो गलत था पर वो गलत नहीं था यह मुझे क्या सिखा रहा है इन सवालों के जवाब के बाद मैं कल क्या बदलूँगा student पर मैं अभी भी सोच रहा हूँ कि ये काम कैसे करता है teacher ये ऐसे ही काम करता है इसलिए शायद हम रुकते पर हम सब को reflect करना और pause करना बिलकुल पसंद नहीं हम डरते हैं कि कहीं हमें कुछ और ना मिल जाए जब हम सोचने बैठे जिन्दगी का यही सच है जब भी तुम्हें लगे कि तुम अटक गए हो वदत की जरूरत है तुम कहीं भटक गए हो तो खुद के साथ बैठो meditate करो और सोचो कि अब किस चीज़ की जरूरत है आगे बढ़ने के लिए जवाब मिलेगा और वो जवाब वो नहीं होगा जो तुम्हें पसंद आएगा पर वो वो जवाब होगा जिसकी तुम्हें जरूरत है student तु ज़्यादा तर लोग जानने से ज़्यादा अवॉइट करना पसंद कर दे क्या ये सही तरीका है teacher हाँ अफसोस ये सच है जवाब ढूनने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी उसे commitment चाहिए होता है उससे तुम्हारे जीने का तरीका भी बदलना पड़ सकता है तभी comfortable होगा student क्या आप सिर्फ यही तरीका है self-aware बनने का teacher तुम्हें क्या लगता है student मुझे नहीं पता teacher तो ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो मुझे यही कहते हैं कि मैं confused हूँ मुझे क्या करना है student और आप उन्हें भी यही comfortable जवाब दे देते हैं है न teacher सबसे आखरी चीज जो एक teacher कर सकता है वो है कि मैं सारे जवाब तुम्हारे सामने लाकर रहता हूँ मैं उनसे पूछता हूँ जब तुम्हें पता है कि तुम्हें क्या करना है तो तुम्हें वो करने से क्या चीज रोक रही है student जब सब को पता है कि उन्हें क्या करना चाहिए तो वो करते क्यों नहीं teacher fail होने का डर दूसरों से compare होने का डर reject होने का डर ना पता होने का डर सिक्सेस का डर? ये डर ही उन्हें रोकता है. खुद से ये पूछने से कि मुझे डर का सामना करने के लिए क्या चीज रोक रही है. स्टूडेंट और अगर अंत में वो खुद से पूछ लेते हैं तो क्या वो डर का सामना करते है? तीचर मुझे ऐसे ही खुद से ये सवाल पूछते हैं वो अपना पहला कदम रखते हैं अब एनस की तरफ फिर ये एक सफर बन जाता है जैसे फिट होना एक सफर होता है तुम्हें रोज मेहनत करने पड़ती है खुद को फिट बनाना एक सफर है कोई मनजिल नहीं कैसा कैसे हो सकता है कि जब उन्हें पता है कैसे बाहर आना है फिर भी वो उसी जगह अटके रहते हैं तीचर अब आता है एक संच वो उनका आराम है क्योंकि वो उन्हें शिकार्च करने देता है उन्हें सोचने देता है कि सारी खलती दूसरों की है उन्हें सोचने देता है कि दुनिया को उन्हें कुछ देना है जो खुद ही relationship में नहीं है वो सोचता है जो relationship में है उन्हें उसे कुछ देना जो एक company में काम कर रहा है वो सोचता है company को उसे कुछ देना बागे सब सिर्फ यही सोचते हैं कि अगर किसी और ने सही से बरताव किया होता, किसी और ने ढंग से काम कर लिया होता, तो उनकी जिंदगी और अच्छी होती. Student, तु कोई कैसा है इस चीज का ध्यान रखे और सेल्फ अवेर बने? Teacher, जो कोई तयार होगा सेल्फ अवेरनेस के सफर के लिए, तो उसे खुद समझ में आ जाएगा, इसके जरूरत, और वो अपने आप आएगी, तुम किसी को भी फोर्स नहीं कर सकते सेल्फ अवेर बनने के लिए. Student, यह तो मदद करने जैसा है, आप उसकी मदद नहीं कर सकते, जिसको मदद नहीं चाहिए. Teacher, तब भी अगर तुम्हें पता हो के तुम मदद कर सकते हो, और तब भी जब उन्हें पता हो के तुम मदद कर सकते हो. Student, मुझे लगता है यह सफर जल से जल शुरू कर देना चाहिए. कुछ टाइम बाद यह आदद बन जाएगी, और कुछ टाइम बाद सच का सामना करना तुम्हारी आदद बन जाती है, नहीं? Teacher, हाँ, बिल्कुल. मैं खुद के बलबूते पर कैसे जी सकता हूँ? Student, खुद के बलबूते पर जीना अच्छा भी लगता है और बुरा भी, आपको नहीं लगता? अच्छा है इसलिए क्योंकि आपको पहली बार आजादी मिलती है, और बुरा इसलिए क्योंकि कभी-कभी आप उसका घलत इस्तमाल भी करते हो, तो मैं सोच रहा था कि कोई बीच का रास्ता है क्या? तीचर, जब तुम खुद के बल्बूते पर चीने लगते हो, तब तुम जिन्दकी के तीन आस्पेक्ट, एक्स्पिरिंसिस करते हो, पैसा, हेल्थ और रिलेशन्शिप, पहले पैसे से स्टार्ट करते हो, जब तुम घर पर थे, तब तुम कभी छोटी चीज़ों के बारे के लिए, रौकरी के लिए, तब तुम्हारे पास कोई चॉइस नहीं होती, बल्कि तुम्हें ही सारे डिसिजन पहले दिन से लेने होते हैं, स्टूडेंट, मझे तो ये भी नहीं पता है कि शुरू कहां से करूं, तीचर, बजट बना के, तुम्हारे पैसों का बजट बना आते हैं, वो वो सारी चीज़ें जिनकी तुम्हें जरूरत पड़ेगी, और क्या तुम्हें करना है, वो तुम्हारी इच्छा है, जिसमें तुम्हारे कपड़े, पार्टी, विकेशन और तुम्हारा फोन आता है, वो सेर्विसेस, जिसकी तुम्हें इच्छा है, ताकि त स्टूडेंट यह तो बहुत हेल्फुल है और मुझे कितना खर्च करना चाहिए हर कैटेगरी में टीचर एक अच्छा तरीका है 50-30-20 रूर फिफ्टी परसंट तुम्हारे इंकम तुम्हारी ज़रूत को जाने चाहिए उससे जाधा ने इसमें बचाने की कोशिश करो 30 परसं कम से कम तुम्हारे इंवेस्टमेंट में जाना चाहिए जैसे ही तुम्हारी सैलरी तुम्हारे पास आए कम से कम 20 परसंट दूसरे अकाउंट में शिफ्ट कर दो और उसे इंवेस्ट करते जाओ और बाकी 30 परसंट तुम्हारी ज़रूरतों और तुम्हारी इच्छाओं मे नहीं ले सकते पर तीन महिने में अगर तुम अपनी इंकम का 30% सेव करते हो या छे महिने में अगर तुम उसका आधा सेव कर लेते हो तो हो सकता है ले लो स्टूदेंट इसमें बहुत डिसिप्लिन लगेगा तीचर सारी अच्छी चीजों में लगता है प्लान करना असान होता है एक्जेक्यूशन के लिए डिसिप्लिन चाहिए होता है स्टूदेंट अब आप धीरे धीरे दूसरे पार्ट की तरफ जा रहे हो तीचर हां है एल्थ सबसे बड़ी दिक्कत खुद के बलबूते पर रहने में हेल्थ की रहती है जब हम घर पर होते हैं तब हमें लगता है कि हमारे पेरेंस हमको क्यों रोक रहे हैं बार का खाना ख आता हूं जब मैं अपने घर से दूर रहता हूं और जो चीज़ आप कह रहे हो कि अनहेल्दी है मुझे नहीं रखता ठीचर बुरी हेल्थ का सच ही है कि तुम्हें उसका रिजल्ट अभी नहीं देखेगा वो तुम्हें अपने 30 की उम्र में शुरू होता नजर आएगा औ अगर तुम उसको मज़े लेने के लिए खा रहे हो तूँ स्टूडेंट मुझे इस पर थोड़ा और सोचना पड़ेगा तीचर तो तुम सोचो हम आगे बढ़ते हैं तीसरा अस्पेक्ट तुम्हारी रिस्पॉंसिबिल्टी है जब तुम खुद के बलबूदे पर रहने लगते हो वो रिलेशन्शिप है तुम्हारी स्याधतर रिलेशन्शिप जब घर पर रहते थे तब से थी तुम्हारी रिष्टेदार और वो जनको तुम्हारे घरवाली जानते थे तुम्हारे दोस्त तुम्हें कभी छूट नहीं मिली तुम्हारी रिलेशन्शिप में पर तुम लोगों के बारे में बात करने लगोंगे आइडियास के बारे में नहीं स्टूडेंट मैं ये खलतियां कैसे अवॉइड करूँ टीचर तुम शुरू करो पर वापस रिलेशन्शिप में जाने के लिए इसकी बजाए रुको और सोचो कि तुम उस रिलेशन्शिप में आई ही क्यों ये ऐसी क्या जरूरत पूरी कर रही थी ये सोचने के लिए तुम्हें खुद के साथ वक्त पिताना होगा जो तुम्हें धीरे धीरे एक रिलेशन्शिप में अच्छे डिसेशन्स बनाने में हेल्प करेगा लोग अच्छे या बुरे नहीं होते कुछ लोग क तुम्हें खुद के बलबूते पर जी रहोगे तुम्हें दूसरी रिलेशन्शिप बनाओगे लेकिन उसमें तुम ही सारे डेसिजिजन्स लोगे आखी सब तु सिर्फ देखेंगे और उन्हें नहीं पता होगा कि तुम किस समय से गुज़र रहें जब तक तुम खुद के लिए खुद ही हूँ मुझे लगता है कि खुद के बलबूदे पर रहने से चीजों को खोने का डर बनता है अगर मैं बाहर जाके वो खाने की फोटो इंस्टाग्राम पर नहीं डालूँगा तो अगर मेरे पास पैसे नहीं हुए घूमने के लिए तो मैं अपने दोस्तों को क्या बुलूँगा और कई मैं पार्टी खराब ना कर दूँगा अगर मैं अपनी खेल्थ का ध्यान रखते हुए कुछ बाहर नहीं खाऊं तो इस सारे सवाल मुझे सताते रहते हैं तीचर, अकेला रहना तुम्हें इन सवालों का जबाब सिखातेगा माने तुम अपने दोस्तों के साथ बाहर जाते हो खाने पर तुम बाहर जाने से पहले ही कुछ खा चुके हो कि तुमारा पेट भरा हुआ है तो तुम बाहर जाके भी कम ही खाऊगे और धीरे धीरे लोगों को पता चल जाएगा कि तुम कम ही खाते हो और अगर तुम्हें घूमने के लिए बुलाय जाता है पर तुम अपने बज़ट का ध्यान रखते हो तो तुम दो-तिन दिन जाओगे घूमने ना कि पूरी छुटिया आखर में जाओ ताकि कोई और तुम्हें रोपने के लिए ना फोर्ट कर सके इन सवालों का कोई सीधा जवाब नेगी हम सब धीरे धीरे ही सीख रहे हैं और तुम भी सीख जाओगे स्टूडेंट वह बढ़ा होना काफी डरावना है मैं अभी भी अपना बच्पन मिस कर रहा हूँ मेरा घर कर रहा है मेरे घरवालों की ढाट लेकिन मुझे पता है जिन्दगी चलती रहेगी कही न कही इन चीजों को सभालते सभालते मैं खुद से प्यार करना सीख जाऊंगा तीचर हाँ, बिल्कुल मैं अपना घुस्सा कैसे समालू स्टूडन्ट कई बार चोटी चोटी चीज़े मुझे घुस्सा दिला देती है और शान्त होने के बाद जब मैं उसके बारे में सोचता हूँ तो मुझे और घुस्सा आता है क्या कोई तरीका है जिससे मैं अपने घुस्टे को समाल सकूँ ठीचर हमारे सारे emotions का कोई कारण होता है घुस्टा ही ले लो यह तब आता है जब तुम्हारी कोई बेहद जरूरी चीज तुम्हें नहीं मिले या फिर तब जब कोई तुमसे जूट बोले और जब तुम उस पर फिर सोचते हो तब तुम्हें तुम पागल लगते हैं जिसने उसका जूट माना और पागल लगना तुम कभी नहीं चाहते हैं वो feeling तुम्हें घुस्टा दिलाती है जूट नहीं student पर लोगों को तब भी गुस्सा आता है जब कोई उनकी गाड़ी को टकर मार देता है और जब दो अंजान लोग सिर्फ एक सीट के लिए लड़ने लगते हैं और दो वरकर्स अपने मैनेजर से गुस्सा हो जाते हैं कहीं चीज़ों का कोई रास्ता नहीं है मुझे नहीं लगता teacher कार का मालिक उससे गुस्सा है जिसने उसकी काड़ी को टकर मारी क्योंकि बच्पन में उसको भी डाटा जाता था अगर वो छोटी सी कोई चीज तोड़ देता था वो incident उसको अपने बच्पन में ले जाता है जहां उससे कहा जाता था कि कुछ भी टूटा तो बुरा होगा दो अंजान लोग एक सीट के लिए लड़ते हैं क्योंकि वो इतने समय से बहुत मेहनत करते आ रहे हैं और उने लगता है कि उनको जन्दिगी में कुछ तो मिलना चाहिए पर नहीं मिल रहा है आसानी से तो नहीं मैनेजर पर घुस्टा आना क्योंकि वो स्ट्रिक्ट है और वो चाहता है कि उसके वरकर्स डिस्सिप्लिन से काम करें क्योंकि उनके लिए बच्पन में डिस्सिप्लिन मतलब आजादी नहीं रूल को फॉलो करना और सोच को तबाना था घुस्टे का काम होता है हमें वो जरूरत बताना जो उल्जी हुई है जिस वक्त हमें वो पता चल जाती है तब घुस्टे का काम पूरा हो जाता है अच्छा तो उल्जी हुई चीजें ही घुस्टा होती है हमिशा तुमें घुस्टा ही तबाता है जब कोई चीज तूमसे चुड़ी होती है हम लिए इसे हटाएं कैसे तीचर तीन स्टेप ये समझो के तुम गुस्टा होने वाले हो गुस्टा एक स्ट्रॉंग एमोशन है हम सब को पता है कैसा लगता है हम सब उसको आने से पहले ही महसूस कर सकते हैं दूसरा दस तक गिनो और लंबी सांसे लो हाँ सुनने में मज़ाख लगता है पर ये काम करता है शांत रहो उस समय रियाक्ट ना करके हम उसी समय आधी लड़ाई जीत जाती है जब तुम्हें पता चल जाए कि तुम गुस्टा होने वाले हो अब तुम एक दर्शक बन चुक्यों तो उससे जाने दो और हमारी मेडिटेशन वाली बात याद रखो जब तुम सड़क के किनारे से गाडियों को जाता देखते हो गुस्टा भी एक ऐसी ही गाड़ी है जब तुम उसे देखते हो तुम देखते हो अंदर क्या है तुम देखते हो उसका रंग क्या है उसकी स्पीड कितनी है पर तुम उसे रोकते नहीं हो या फिर उसके अंदर नहीं चले जाते है बस तुम उसे देखते हो कि वो जा रही ह Student आपको पता है न, मैं हम जैसा नहीं हूँ Teacher इकरने के लिए तुम्हें किसी के जैसा बनने की जरूवत नहीं है यह अपने आप आ जाएगा यह प्रैक्टिस से आएगा तुम्हारे दिन में कई ऐसे मौकी आएंगे जब तुम्हें घुस्सा आएगा और तुम घुस्सा नहीं करोगे अब्सर्व करना शुरू करो शूटे इंसिडंस से शुरू करो उसमें घुस्सा ना करना तुम्हें आसान लगेगा Student मालो मैंने एक कर लिया ऐसे तुम्हें घुस्सा होता रहूँगा पर कभी दिखाऊंगा ने ये मेरी दिक्कत को कैसे सुलजा रहा है कि मुझे बहुत घुस्सा आता है Teacher ये हमें तीसरे स्टेप पर ले जाता है अपने घुस्से को समझना जरूरते पूरी ना हुई तो जरूरत को खोलो Student कैसे Teacher वो खुद के उपर है किसी के लिए हो सकता है जर्नल लिखना कुछ के लिए बातें करके कुछ के लिए थेरपी Student मुझे फिर से याद दिलाओ कि हमें क्यों करना है मैं कैसे उस जरूरत को ढूनू जो मुझे मदद करेगी मेरे घुस्से में Teacher शुरू से शुरू करते हर इमोशन अपना काम करता है घुस्से का काम है तुम्हें साबधान करना और तुम्हें बचाना जब तुम्हें पता है कि तुम्हारी कोई जरूरत पूरी नहीं हुई है तो तुम्हें घुस्सा आने लगता है ताकि तुम्हें पता चले कि वो जरूरत सुलजी नहीं है कुछ करो इसके बारे में घुस्सा तुम पे चिलनाता है क्या तुम्हें वो जरूरत याद नहीं और जैसे ही तुम्हें पता चलता है कि वो जरूरत क्या है तब घुस्सा चला जाता है अच्छा, तुम्हें याद है, बहुत अच्छा, मेरा काम हो गया, मैं चलता हूँ, और घुसा चला जाएगा स्टूदेंट, अरे नहीं, ऐसे थोड़ी होता है तीचर, हाँ मैं मानता हूँ, ये मानना थोड़ा मुश्किल है, पर इसका एक ही रास्ता है स्टूदेंट, ये तो मुझे मेट्रिक्स मूवी की याद दिलाता है, कोई नहीं बता सकता कि मेट्रिक्स क्या है, तुम्हें खुद ही उसे ढूड़ना पड़ेगा, यही करना है न, यही है तीन स्टेप्स गुस्दा समालने के लिए, टीचर, हाँ, बिलकुल मैं खुद को वापस कैसे खड़ा करो, स्टूदेंट, बच्पन में बहुत आसान था, गिर के वापस खड़ा होना, और बड़े होने के बाद, मुझे इसमें दिक्कत आने लगी, टीचर, पर अब तक तुम्हें इसकी आदत हो जानी चाहिए थी, या नहीं, हाँ, स्टूदेंट, हाँ, शायर यह सोचके के जिन्दगी वक्त के साथ और मुश्किल होती जाएगी, और तुम खुद को वापस खड़ा नहीं कर पाऊगे, तीचर, यही वज़े है, जिस वज़े से तुम अपने बच्पन की तरह नहीं फील करने हो, सबसे बड़ा रीजन फे स्टूदेंट, यह बुरा है पर सच है, पर इसे ठीक कैसे करूँ, टीचर, तुम्हें इसे ठीक नहीं करना है, बस तुम्हें खुद को याद दिलाना है कि पेल होना सिर्फ एक पार्ट है, जिन्दगी का आखरी रिजल्ट नहीं है, स्टूदेंट, मैं समझता हूँ कि जि क्योंकि हम वापिस जीतने का सोचते ही नहीं है, पर जीतने की अच्छी चीज ये भी है कि वो जीतना सिर्फ एक फीलिंग है, प्रोग्रेस की, स्टूदेंट, थोड़ा और समझाईए, ठीचर, बिलकुल, माने तुम बैड्मिंटन का गेम खेल रहे हो, और स्कोर है 1-7, त तुम अंत में मैच हार जाते हो, और उपर स्कोर होता है 8-10, फिर वही दो स्ताकर स्कोर पूछता है, इस बार कुछ अलगी गर्ब से कहते हो, मैं हारा 8-10 से, अब यहां क्या हुआ, तुम हारे, फिर भी तुम खुद के बारे में अच्छा मैसूस कर, फिर भी तुम ऐसे ही क्योंकि तुम्हें लगा कि तुम जीत सकते हूँ, अगर तुम खेल दे रहो, तुम इसका मतलब यह है कि हमें हर बार जीतना ज़रूरी नहीं, अच्छा फिल करने के लिए, टीचर, बिलकुल, जीतना जिन्देगी का परपस नहीं, अच्छे से जीना है, और तुम्हारी प जातातर हम खुद वापस नहीं खड़े हो पाते, क्योंकि प्रॉग्रेस की कमी होती है, है न? टीचर, हम एक ही प्रॉग्रेस जाते हैं, जो है, एक्जैम पास कर लेना, कोई अवार्ट जीत लेना, और किसी बैंक बैलेंस तक पहुँचना, हम कई बार अपने को ही प्रॉग्रेस मान लेते हैं, पर असली प्रॉग्रेस सफर बताता है, सारी चीजंदे याद रखना प्रॉग्रेस है, जब तुमें एक इक्जैम पास करते हो, सारा काम समय पर करना, और जो फीडबैक आए, उस पर काम करना प्रॉग्रेस है, जिस वजए से तुम्हें अवार्ड मिलता है। इंवेस्ट करना, तुम्हारे पैसे को बढ़ते देखना प्राग्रेस है। स्टूडेंट गैस अब जैसे आप बता रहे हो, मुझे समझा रहा है कि मैं जब भी फेल होता था, मैं दूसरों पर निर्भर हो जाता था कि वो आके मुझे उठाएंगे, शायद मेरे घरवाले या दोस्त, और कई बार मेरा लख मुझे बस लगता था कि कोई मुझे इससे बाहर निकाले पर आपके बताने के बाद मुझे समझा आया कि खुद को उठाने की ताकत तो मुझे में खुद है और मुझे लग रहा है कि मैं फ्राग्रस कर रहा हूँ, तो मुझे विनर की तरह लगेगा, भले ही मैं जीतूं या नहीं, हाँ तीचर, हाँ, बिलकुल मैं खुद का बेस्ट फ्रेंड कैसे बन सकता हूँ स्टूडेंट, हाजकल बहुत असान है यह कहना, कि खुद से प्यार करो, खुद का बेस्ट फ्रेंड बनो, पर क्या यह मुम्किन है तीचर, बेस्ट फ्रेंड क्या होता है स्टूडेंट, हो जो हमेशा आपके लिए खड़ा हो, हमें बहुत अच्छे से जानता हो, जिसको हमारी ताकत का पता हो, ताकि वो हमें उसकी तरफ बढ़ाए, वो जिसे हमारी कमजोरी भी पता हो, ताकि वो हमें उससे बचाए, और सबसे ज़रूरी, जो हमें जजज ना क सिर्फ एक इंसान आपको अपना बेस्ट बनाने से रोक सकता है वो इंसान है जो आपको आईने में नजर आता है यह कुछ चीजें हैं जो तुम्हारी मदद कर सकती है पहला खुद को वैसे ही ट्रीट करो जैसा तुम अपने बेस्ट फ्रेंड को करो अपने ख्यालों में खो जाने से पहले खुद से पूछो कि क्या मैं अपने बेस्ट फ्रेंड को यह बोलूँगा स्टूडेंट मतलब टीचर सोचो तुम्हारा दोस्त एकदम से गिर जाता है तुम उसे हाथ देते हो और उसे खड़ा करते हो क्या तुम उसके खड़े होते ही उसे कहोगे कि तुम इतने बेवकूफ हो कि तुम हमेशा खुद का मजाग बनाते रहते हो देखो लोग हसना है तुम्हारे उपर स्टूडेंट यह कहना तो बहुत गलत होगा तीचर और फिर भी हम यह चीज़ें खुद से कहते हैं जब हम गिरते हैं और खुद रुटते हैं तब हम ऐसा क्यों सोचते हैं स्टूडेंट क्योंकि अगर नहीं सोचूंगा तो कोई और सोचेगा तीचर क्या उल्टा नहीं होना चाहिए तुम कुछ भी करो कोई ना कोई तुम्हें बुरा देखे गाई तुम उनसे पहले वो खुद क्यों करोगे खुद को खुद बुरा मत देखो क्योंक भीचा करदी है यहारे कि पी यह और अक्र उने कोई पोच पूचिना थो तो तुम उन्सेरे अगर प्यार चाहिए दो राइने के सामने खड़े होकर यह सारी चीज हैं ख़ुद को दो जैसे खुद कोही स्माइल देना रूस खुद की आंखों में देखना बस एक स्माइल को देखना तुम्हारे अंदर से कुछ ना कुछ तो वापिस स्माइल देगा स्टूडेंट जब आपने का मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे किसे ने मुझे गले लगा लिया मुझे अच्छा लगा कि तुम्हें ऐसा महसूस हुआ अगला है कि तुम खुद पहस सको इसको ऐसे सोचो और दुनिया को तुम्हारी गलती पहले ही पता होगी तो उनके पास कुछ बचेगा ही नहीं तुम्हें परिशान करने के लिए पर मैं ऐसा क्यों करना चाहूंगा कहीं मेरी कमजोरियां दिखाना तो नहीं हुआ तीचर तुम्हें क्या लगता है कि क्या चीज तुम्हें जिंदगी में जिता सकती है ताकत बनाना या अपनी कमजोरियां छिपाना यह से आपने सवाल पूछा, इसका जवाब तो साफ है तीचर, तुम्हारी ताकत हमेशा तुम्हें अडवांटेज देगी जितना तुम्हारी वीक्निस तुमसे चीन सकती है, उससे ज़्यादा अपनी कमजोरियां पता होना और उन्हें एक्सपेक्ट करना, तुम्हें खुद की इज़्जत करना सिखाएगा और तुम्हें पता है, खुद की इज़्जत करने से पहले क्या होता है स्टूडेंट, दुनिया भी तुम्हारी इज़्जत करती है दुनिया क्या सोचती है हमारे बारे में यह उस पर डिपंड करता है कि हम क्या सोचते है हमारे बारे में यही सच है यह तो भाफल तरीका है किसी भी relationship को देखने का अगला है खुद के साथ समय बिताना लोग और चीजों की तरफ भाग के खुद से दूर मत होना बलकि कुछ भी करके खुद के साथ समय बिताना और हाँ कुछ मत करो बस सोचो student क्या यही meditation है teacher तुम इसे जो चाहे बुला लो यह meditation भी हो सकता है और journal भी हो सकता है यह सिर्फ खुद को सोने से पहले देखना भी हो सकता है जिस इंसान के साथ समय बिताना सबसे मुश्किल होता है वो हम खुद ही होते हैं अगर तुम खुद के साथ comfortable हो जाते हो तो तुम accept करने लगते हो जो तुम student मुझे लगता है कि खुद के साथ समय बिताना अच्छा होगा मुझे लगा नहीं था कि यह मुझे खुद के साथ एक अच्छी relationship में ले आएगा teacher अब हम last stand पे आ चुके हैं जो है तुम्हें खुश रखना किसी और की जिम्मेदारी दे तुम अपनी खुशी के खुद जिम्मेदार हो इसका मतलब है कि खुद के साथ तो खुशियां बाटो स्टूदेंट हाँ साही समझा आप जैसे कह रहे हो मुझे वो सब अपने relationship में नजर आ रहे कि मैंने दूसरों को दोश दिया जब मैं उदास था और अब मुझे उस बारे में अच्छा नहीं लग रहा है तो जहाओ से ठीक करो तुम्हें खुश रखना किसी की जाब नहीं अगर तुम ये खुद नहीं कर सकते तो कोई करके ठक जाएगा स्टूदेंट क्या इसलिए इतने सालों से लोग मुझे से दूर जाते रहे तीचर बहुत मुश्किल होता है उन्हें प्यार करना जो हमें प्यार नहीं करते क्योंकि वो ये कभे नहीं मानते कि उन्हें कोई प्यार करता है इसलिए लोग टॉक्सिक रिलेशन्शिप में आ जाते उन्हें लगता है कि उनके लिए यही है और ऐसा नहीं है हम दूसरों से प्यार की उम्मीद करते हैं पर जब हमें वो नहीं मिलता है तो हम उदास हो जाते हैं जिस दिन हमने खुद से प्यार करना शुरू कर दिया उस दिन हमें किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी स्टुडेंट ये बिलकुल सही बात है मेरी पूरी जिन्दगी अब सही लगने लगी है इन बातों ने मुझे अब सब समझा दिया जो भी मैं डिजर्ब करता हूँ मैं अकेला ही हूँ खुद के लिए सारी गलतिया मेरी ही है मैं खुद को दोश नहीं दूँगा क्योंकि मैं अपने बेस्ट फ्रेंड को थोड़ी न दोश दिता मैं खुद को खुद ही उठाऊँगा क्या तुम इस जर्णी में मेरी मदद करोगे तीचर तुम्हें किसी की ज़रूरत नही रूची और मैं एक बस में मिले थे ये एक सच्ची कानी है मैं वही गीक बच्चा था जो फिजिक्स को बहुत पसंद करता था और अपनी राइफ में क्या करना है उसका मुझे क्लियर आइडिया था मैं वो लड़का था जिसके पास अपनी जिंदगी का पूरा प्लान था और वो वो एक कूल बच्ची थी वो हमेशा हस्ती खेलती रहती थी ऐसा इंसान जिससे मेरी हमेशा बहस होती थी जिसका कोई गोल नहीं था जिसका खुद की जिंदगी के उपर कंट्रोल नहीं था बिल्कुल मुझसे आपसेट कॉलिज के बाद उसने आट साल तक काम किया और फिर ट्रावल करने के लिए अपनी जॉब छोड़ थी फिर तीन साल के लिए वो फुल टाइम माँ बन कर रही फिर उसने एक क्रियेटिव आउटफिट को प्रिजेंट करने के लिए एक सेल्स एजिन जैसा काम किया फिर उसने और गैनिक फार्म के लिए काम किया तब जाकर मैंने एक दिन उससे पूछा कि क्या वो मेरी मैनेजर बनेगी और उसने हाँ क्या दिया तो आज वो मेरी मैनेजर है वही बेना किसी प्लान और गोल वाली इंसान आज मेरी मैनेजर है मैं एक चीज को लेकर गलत था वो अपनी जिन्दगी में खोई हुई नहीं थी उसने कभी अपनी जिन्दगी का कंट्रोल नहीं खोया था यही उसकी जिन्दगी थी हम 20 साल से जादा से साथ में उसे जिन्दगी में सिर्फ खुशियां चाहिए थी बस जब हमारे पास ज़्यादा पैसा नहीं था जब हमारे पास ज़्यादा पैसा था जब चीज़ें बहुत मुश्किल चल रही थी या पर जब चीज़ें बहुत अच्छी चल रही थी वो हमेशा हर सिचुएशन में खुश रहती थी मेरे साब से वो सबसे खुश इंसान है बाप्स और मैं एक साथ बिजन स्कूल गए थे वो पहली लॉयर थी जिसने मैं मिला था लेकिन उसमें कुछ अलगी बात थी वो गोवा से थी आपको सुनने में एजीब लगेगा लेकिन मैंने कभी गोवा से आते हुए लोगों को इमाजिन नहीं किया था मुझे वो सिर्फ ऐसी लगते थी जहां पर लोग खुमने के लिए जाते लेकिन यहां पर यह वहीं के रहने वाली है हमारी MBA के बाद वो अपनी जॉब के लिए दुबई चले गए उसने वहाँ पर बहुत महनत किया और काफी सारा पैसा बना है लेकिन उसे हमेशा घर की याद आते थी इसलिए उसने वापिस आने का डिसाइड किया उसने एक जॉब कर ली वहाँ पर बहुत अच्छा काम किया फिर उसने एक दिन सारी चीज़ें छोड़कर डिवल्पमेंट सेक्टर में उसने का डिसाइड किया एक बहुत ही अच्छी सैलरी वाली जॉब छोड़कर वो दिल्ली शिप्ट हुई वो जितना कमा सकती थी उससे सिर्फ 120 थी कमा रही थी मैंने यही सोचा कि यह चीज़ उसे परेशान करेगी लेकिन ऐसा नहीं था वो अपनी जर्नी के साथ बहुत कमफिटबल थी उसे शुरुआत में थोड़ा टाइम लगा क्योंकि उसने स्क्रैच से शुरू किया था लेकिन धीरे धीरे वो फिर से टॉप पे आ गई लेकिन उसे फिर से घर की आदा रही थी इसलिए उसने फिर से अपनी जर्ब छोड़ दी और वापिस गुआ चली गी आज वो अपने घर पर ही रहती है वो अपने हिसाब से काम करती है अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ वक्त बिताती है और कॉर्परेट की राट रेस से दूए मेरे साब से वो अपनी लाइफ में बहुत कमफ़टिबल है और उसे अपना घर मिल गया है वो ऐसी इंसान है जो खुद के साथ पीस में है मुझे गुरू ग्राम बिजनस स्कूल के प्रोफेसर ने बाली से मिलवाया था वो अपना एक स्टार्ट अप चला रहा था और वो बहुत मेहनत कर रहा था उसे लड़ना, खुद को चैलेंज करना और मेहनत करना बहुत पसंद था उसे देखकर यही लगता था कि वो जो चाहे वो हासिल कर सकता है और यही चीज मुझे बार में जाकर पता चली कि यह चीज सच थी स्टार्ट अप अच्छा नहीं चला इस वज़े से उसने दूसरे स्टार्ट अप को जोईन कर लिया और इस तरीके से वो बिजनस एक्सपीरियन्स लेने लेगा उसने फिर इंडियन स्कूल अप बिजनस में अपलाई करने का डिसिजन लिया और उसका अड्मिशन भी हो गया आइसबी के बाद उसने फिर से स्टार्ट अप शुरू करने का सोचा और उसने शुरू कर दिया वो मार्की इंवेस्टर से फंड रेस करना चाहता था और उसने कर भी लिए उसके स्टार्ट अप का बुरे से बुरा वक्ता है लेकिन वो सर्वाइब कर गया उसे ऐसा लगा कि उसे अपने इंवेस्टर्स को खरीद कर स्टार्ट अप को खुद के हिसाफ से चलाना चाहिए उसने अजब ही कर दिया उसे समझा गया कि उसे अपने स्टार्ट अप को जल्दी ही प्रॉफिटेबल बनाना पड़ेगा और फिर उसने अपने स्टार्ट अप को प्रॉफिटेबल भी बना दिया वो जो भी सूचता वो हासिल कर लेता वो सबसे अच्छा हसलर था जिसे मैं जानता था सिंगला एक स्टार्टप इवेंट में प्रेजिंट कर रहा था जब मैं उससे पहली बार मिला था खुद के जबामों के साथ वो बहुत ही इंपेशन लग रहा था क्योंकि उसे सारी चीज़ें अच्छे से पता थी उसे हर एक चीज़ का ग्यान था ऐसा वाना जाता है कि लॉयर्स अंट्रोप्रेनियर नहीं बनने और एक लंदन की बड़ी लॉफ फर्म की जॉब छोड़कर तो बिल्कुल भी नहीं बाली, सिंगला और मैं काफी अच्छे दोस बन गए उसने अपना स्टार्टप पाई वोट कर दिया फिर उसने बड़े इंवेस्टर से फंड्स रेज किया और आखिर में अपनी कंपनी को अमेज़ान को बेच दिया अगर आप देखें तो अमेज़ान दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है उसने इंदिया के एक स्टार्टप को खरीदा जिसे एक लॉयर ने शुरू किया था यह बहुत बड़ी बात है आज सिंगला एक मूवी बना रहा है क्योंकि उसे आप वो चीज पसंद है और वो इस चीज को समझ चुका है ऐसे जैसे वो काफी सालों से इसमें हो किसे पता कि वो आगी जाकर क्या करने माला है मैं चिश्टी से जब मिला है तब वो एक IBS में स्टूडन थी उसी के साथ वालों की तरह है वो भी एक Product Manager बनना चाहती थी लेकिन इसमें कुछ प्राब्लम थी वो एक Engineer नहीं थी उसके पहले वाला Work Experience एक Project Management Profile के लिए बराबर नहीं था आखिर में उसे एक Startup में Product Manager की जौब मिल गई अब वो वहाँ पर Smart Engineers लोगों के बीच में थी जो ऐसी Language में बात करते थे जिसे समझना काफी मुश्किल था इसी लिए उसने वो किया जो वो करने में Best थे वो वापस Basics पर गए उसने Book पढ़ना शुरू किया और बहुत महनत की अपनी Journey में उसने एक Deep Tech Company को जोईन किया उसके सिंदगी में एक भी आसान दिन नहीं था लेकिन उसके पास Solution था और वो ये था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा महनत करे उसे समझा गया कि उसे अब बड़े लेवल पर जाना हो इसी लिए उसने USA की University में Master's के लिए अपलाई कर दिया फिर उसे Berkeley में एडमिशन मिल गया वहाँ पर उसके उपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था और जब भी वो चीजों में फंस जाती तो वो वापस वही चीज करती जो वो हमेशा करती थी महनत उस दो साल की जर्नी में उसने अपनी नोटबुक में लिख दिया था कि एक दिन मैं Google में Product Manager बनूगी थाज वो Google San Francisco में Product Manager है वो सबसे मैनती लड़की है जिसे मैं जानता हूँ ये पाँच लोग मेरे बहुत अच्छे दोस्त है ये सब एक दूसरे से काफी अलग है सब मुझे कुछ ना कुछ सिखाते हैं और मुझे इंस्पायर करते हैं मैंने Book की एंड में ये स्टोरी इसी लिए शेयर की ताकि मैं बता सकूं कि हम सबकी जिंदगी के रास्ते अलग हैं हम सब लोग अलग हैं अलाकि हमारी success की definition इस दुनिया के हिसाब से हम बना लेते हैं और ज्यादत कर ये success की definition सेम ही होती है जिसमें पैसा, status, designation होता है और इस success के पीछे भागते हुए हम भूल जाते हैं कि एक ही मन्जल पर जाने के एक कई रास्ते हैं और हम सब के रास्ते अलगें पुरुची ने हैपिनस को चुना, बपस ने घर को चुना, भाली ने हसल को चुना, सिंगला और बहुत कुछ करना चाहता था और चिस्ती ने हार्ट वर्क को चुना। ये सब लोग अलगें। लेकिन इन सब में एक चीज कॉमन है। उन सब को बताये के उनके लिए क्या पीचर से क्या सीखें। जाओ, get a picture done मेरे दोस्त। मैं आपके लिए बहुत excited हूँ। अंकुर वारिकूर।